क्या शंकर सिंह वाघेला एक बार फिर से कांग्रेस पार्टी में शामिल होने जा रहे हैं? नरेंद्र Modi जाने जाते हैं अपने राजनीतिक प्रतिद्वंदियों की पॉलिटिक्स को खत्म करने के लिए, लेकिन दो राजनीतिक प्रतिद्वंदी नरेंद्र Modi के ऐसे रहे जिनके प्रति उनका रुख नरम रहा, एक केशुभाई पटेल और दूसरे शंकर सिंह वाघेला। शंकर सिंह वाघेला की नरेंद्र Modi से पहली बार मुलाकात कब हुई?
ये आरएसएस प्रचारक सादगी, कहनी करनी, कथनी करनी, आसमान जमीन का फर्क।
आप और नरेंद्र भाई कुछ आपस में कान में बात कर रहे हो और बड़ा जोर का ठहाका लगा, क्या बात हुई थी?
नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। ये प्राइवेट, अगर पब्लिकली कहनी होती तो पब्लिकली कहते ना, और कान में कहीं इसका मतलब कि इसको कान में ही रखना है।
हमसे Gujarat के दर्शकों ने कहा शंकर सिंह वाघेला से ज़रूर पूछिएगा, आज तक कोई भी आरएसएस की इतनी बड़ी, बीजेपी की इतनी बड़ी बैकग्राउंड के साथ कांग्रेस में इतना ऊपर नहीं पहुंचा है जैसे शंकर सिंह वाघेला पहुंचे। कैसे उन्होंने मैनेज किया? क्या दिल्ली में जाके घुट्टी पिलाते थे?
देखिए वही वही तकलीफ है ना, मैं जो है ना, मैं मैंने के खिलाफ हूँ।
बापू ने 2017 में अपने बेटे को बीजेपी से नहीं लड़ने दिया, जबकि अमित Shah का यही आश्वासन था राज्यसभा चुनाव और कांग्रेस छोड़ने के बाद।
देखिए इतना अच्छा है कि ओबीडियंट पुत्र है।
Shankarsinh Vaghela election commission of India पर एक गंभीर आरोप लगा रहे हैं।
इलेक्शन कमीशन रात को खोला जाता है क्या बीजेपी की बिना परवानगी?
आपकी बात मुलाकात हुई खूब उनसे, मोरारजी भाई से?
किससे? मोरारजी के पास मैं जब मिला दिवाली के दिनों में प्रधानमंत्री के हिसाब से, पीला अपने ग्लास में से निकाल कर मेरे को दिया, तो मेरे को ये याद आया कि शायद ये तो नहीं दिया हम।
दूध है कि पेशाब है?
<laughs> तो फिर, फिर दूध ही था,
नहीं तो आपने प्रधानमंत्री से पूछा कि ये पीने के लिए आपने दूध दिया कि पेशाब?
नहीं पूछा, नहीं इन्होंने पहले पिया फिर हमने पिया कि ये पेशाब नहीं होगा, हुआ तो हमारे सामने नहीं पीते कम से कम। मैं क्षत्रिय हूँ, मेरा वोट शंकर सिंह वाघेला को जाएगा, बोलिए। और नशे में थे, गिलास था हाथ में।
पर यहाँ तो शराबबंदी है ना Gujarat में।
देखो एमएलए पीते थे, मैं बताता हूँ ऑन रिकॉर्ड। लोकसभा में इनर लॉबी में आडवाणी जी आए मेरे पास, बोला मैं एक यात्रा करना चाहता हूँ, किसी को बताना मत, सोमनाथ से अयोध्या तक का।
Gujarat की यात्रा में तो नरेंद्र Modi थे प्रमुख, उनकी तस्वीरें दिखती हैं रथ पर साथ में।
नहीं थे। गलत बात है, गलत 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 गलत, झूठ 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 झूठ। इंचार्ज था प्रमोद महाजन, इनको तय करना कहाँ जाना, कैसे जाना, क्या करना। और इनका ड्राइवर मुसलमान था, अयोध्या यात्रा वाला प्रमोद महाजन की ट्रक चलाता था, वो मुसलमान था। बाद में गया देखने के लिए, लेकिन पहले नहीं गया मैं।
सरकारी गेस्ट हाउस कमरा नंबर 1170, कमरे के भीतर शंकर सिंह वाघेला और अटल बिहारी वाजपेयी।
कहाँ कहाँ?
क्या बात हुई थी अहमदाबाद में?
नहीं नहीं, ये एक गलत इंफॉर्मेशन आपके पास।
सही बता दीजिए, आप रोए थे कमरे में?
नहीं, कुछ पता नहीं कौन इनको।
शंकर सिंह वाघेला ने तीन शर्तें रखी।
हाँ,
केशु भाई पटेल को मुख्यमंत्री के पद से हटाइए, Narendra Modi को Gujarat से हटाइए और मंत्रिमंडल में मेरे लोगों को शामिल करिए।
हाँ बिल्कुल।
क्या बोले उसमें सीताराम केसरी कांग्रेस अध्यक्ष?
वाघेला हो फागेला हो, ऐसा कुछ। तो मैंने बोला केसरी हो ठेसरी हो, <laughs> ऐसा पूरा हो गया।
कई पॉलिटिकल कमेंटेटर कहते हैं कि अगर शंकर सिंह वाघेला तब कांग्रेस के साथ बने रहते तो जो एक मोमेंटम बिल्ड हुआ था 2017 में बीजेपी की स्टेट गवर्नमेंट के खिलाफ, वो शायद अपने मकाम तक पहुंच जाता।
सही बात, मैं इसमें सहमत हूँ। ये ऑन रिकॉर्ड है। सीबीआई वालों ने कहा कि हमारे पास, आपके पास से कुछ नहीं निकला, ये फाइल कभी बंद नहीं होती है, परमानेंट बंद करवाने तो आप दिल्ली बात करें, बोला मर जाएंगे फिर नहीं कहेंगे बात।
आपकी अमित Shah से बात नहीं हुई?
नहीं
रामनाथ कोविंद के पक्ष में वोट डाला था आपने राष्ट्रपति के चुनाव में?
नहीं
आपके बयान छपे,
नहीं बयान क्या सब। क्यों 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 सरकार नहीं बनने दी कांग्रेस की इतने साल तक? बारह में बन सकती थी, सत्रह में बन सकती थी।
क्यों नहीं बनी? दिल्ली में बैठ के सब हम लोग politics के किसके बीच मैच फिक्सिंग थी, नाम लीजिए।
That is the match fixing, that is match fixing.
पुलवामा में आप क्या कह रहे हैं? पुलवामा में तो आतंकवादी हमला हुआ था, अक्षरधाम में आतंकी हम।
और आतंकवादी कहाँ का आतंकवादी? ये जो स्ट्राइक, सर्जिकल स्ट्राइक आईएसआई की परमिशन लेकर करवाई गई। कौन मरे, कहाँ मरे? ये जनरल बिपिन रावत क्यों मारा गया हेलीकॉप्टर में? बिल्कुल बिल्कुल एकदम प्रोटेक्शन वाला हेलीकॉप्टर, कभी नहीं टूटता। गिरे या तोप लगाओ तो भी क्यों क्यों टूटा?
देश के पूर्व मुख्यमंत्री ये कह रहे हैं कि सीडीएस की मृत्यु के पीछे साजिश है,
कांग्रेस में मैं जाऊं ना जाऊं, for me is no problem, it's not issue.
तो जा रहे हैं
नहीं, it's not issue at all.
या वेट कर रहे हैं कि अरविंद Kejriwal फिर से आपको फोन करें? Jamghat वापस आ गया है, Lallantop का वो मंच जहां सत्ता के दावेदारों से सवाल पूछे जाते हैं। Jamghat का ये सेशन समर्पित है Gujarat को, जहां विधानसभा के चुनाव आसन्न हैं और इस एपिसोड में हमारे मेहमान हैं प्रजाशक्ति डेमोक्रेटिक पार्टी के मुखिया, Gujarat के पूर्व मुख्यमंत्री और जिन्हें Gujarat की सियासत का दशकों का अनुभव है। कितने दशक का? कम से कम पाँच दशक का सियासी अनुभव है ऐसे शंकर सिंह वाघेला, जिन्हें प्यार से उनके समर्थक बापू कहा करते हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका Jamghat में।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
बापू, बहुत सारे सिरे हैं आपसे बात करने के और बहुत तसल्ली से बात करेंगे। मुझे प्रजा सोशलिस्ट पार्टी और स्वतंत्र पार्टी के दिनों की बात भी जाननी है और ये भी जानना है कि अहमद पटेल से आप नाराज़ क्यों हो गए 2017 के राज्यसभा चुनाव के वक्त।
मुझे ये भी जानना है कि क्या पुत्र मोह में वापस आप अपनी नई नवेली पार्टी को ख़त्म करके कांग्रेस में जान रहे, जा रहे हैं? और ये भी जानना है कि आपका झगड़ा केशु बापा से था या नरेंद्र Modi से था। मुझे ये भी जानना है कि 1971 के दौर के बाद जब जॉर्ज फर्नांडिस के ऊपर इल्ज़ाम लगता है बड़ोदरा डायनामाइट केस का, तो उसके एक आरोपी बुलेट पे आपके पीछे बैठे हुए थे, उसकी क्या कहानी है? मुझे ये भी जानना है कि लोगों ने कहा कि बापू को बड़ा अफसोस है कि वो सतहत्तर में चुनाव लड़के दिल्ली निकल लिए, केशु बापा ने ठीक दांव चला, यहीं रहे और बाबू भाई की सरकार में मंत्री भी बन गए। मुझे आपसे ये भी जानना है कि हजूरिया और खजूरिया की लड़ाई में वाकई किसी की मंच पर धोती खुली थी, वाकई अटल बिहारी वाजपेयी रोए थे, वाकई उन्होंने आपसे कहा था कि जिस दफ्तर में तुमने झाड़ू लगाई, जिसको तुमने बनाया, उसको कैसे छोड़ के जा सकते हो। मुझे ये भी जानना है कि कांकरिया की रैली में ऐसा आपने क्या बोल दिया था कि सी डी पटेल को बुरा लग गया था और सीताराम केसरी के सब आश्वासन धरे रह गए थे, और जिस दिन आप दिल्ली में एक साल का अपने मुख्यमंत्री का जश्न मना रहे थे, उसी समय आप मंच से उतरे और कान में फुसफुसा दिया गया, बापू आपके नीचे से कालीन खींच ली गई है। मुझे ये भी जानना है कि जो अहमद भाई आपको कांग्रेस में लेकर गए थे, उन्हीं अहमद भाई को आपके खिलाफ 2009 में क्यों बताया गया? वो कौन सा एनकाउंटर था आपके दौर का जो 2009 की सीट में आपके लिए मुसीबत बन गया? तो बहुत विस्तृत आपका सार्वजनिक जीवन है, तसल्ली से उस पर सवाल होंगे।
आपको राइट है, जो भी आपको जानना होगा वो पूरे होश हवास से, सत्य और सत्य, सत्य के अलावा कुछ नहीं होगा, विद फुल इंफॉर्मेशन मैं बताऊंगा आपको।
अच्छा, सबसे पहले तो वो सवाल जो पिछले 24 घंटे से Gujarat में पूछा जा रहा है, क्या Shankarsinh Vaghela एक बार फिर से कांग्रेस पार्टी में शामिल होने जा रहे हैं?
जी। देखिए, ये मैंने मीडिया के माध्यम से जाना कि मैं मतलब आज जो 12 तारीख है तो मैं खड़गे साहब आने वाले हैं और मैं कांग्रेस में ज्वाइन होने वाला हूँ। मेरे को किसी ने नहीं बताया, न मैंने किसी को बताया कि ऐसा कुछ हो रहा है। मतलब ये मीडिया क्रिएशन का जो इतिहास होता है, ये इतिहास दो दिन का सिर्फ क्रिएशन, फिर सिर्फ क्रिएशन, कल्पना के अलावा कुछ नहीं, ऑथेंटिसिटी बिल्कुल नहीं है। ऐसे ही बस बात का बवंडर जो बोलते हैं यही चीज़ है। कोई हमसे तो पूछे कम से कम कि ये सही है क्या, जैसे आपने पूछा, वही जैसे आपने पूछा, <clears throat> मैंने कहा ऐसा कुछ है ही नहीं, ये होता तो मैं यहाँ नहीं होता, वही होता।
मैं आपसे पूछ रहा हूं, बताइए।
मतलब ये सिर्फ मीडिया का क्रिएशन रहा कम भाग्य से।
आपके बेटे तो चले गए हैं महेंद्र सिंह।
हाँ, ये जो था पॉलिटिकल मामला जो अभी आपने बताया कांग्रेस का आजकल वाला मामला, तो महेंद्र भाई के पीछे बीजेपी आप वाले थे कि आप हमारे कैंडिडेट बनिए, जहाँ भी बनना हो वहाँ।
जब मेरे पास बात आई तो मैंने कहा कि भाई अगर आप बीजेपी के कैंडिडेट बनेंगे तो फिर मैं कांग्रेस का प्रचार या एंटी बीजेपी प्रोपेगेंडा नहीं कर पाऊंगा। अगर करना भी चाहूँगा तो लोग मानेंगे नहीं, मैं आपका तो प्रचार नहीं करूँगा एज अ बीजेपी कैंडिडेट आप जहाँ भी होंगे, क्योंकि I am hundred percent anti BJP हूँ। इसलिए आप, मैं कांग्रेस को मैंने कहा कि अगर आपको ऐसा है कि कहीं उपयोग हमारा करना है तो महेंद्र सिंह को आप कहीं ना कहीं कांग्रेस में आप चाहे तो टिकट दीजिए, न दीजिए तो कांग्रेस ज्वाइन करवाइए।
बायड की सीट से?
वो पता नहीं, वो जो भी जहाँ भी, मतलब कोई कंडीशनली बात नहीं है, जो भी कांग्रेस चाहे कि इनको कैंडिडेट बनाने हैं तो वो बनेंगे, जहाँ भी बनेंगे।
पिता का मन क्या है?
नहीं नहीं, कहीं ऐसा है इसमें कोई पुत्र छोटे नहीं है, दो बार असेंबली में रहे और ना सीजन पॉलिटिशियन है, कोई बड़ी बात नहीं है कहाँ कॉन्टेस्ट करना, करना नहीं करना, let party to decide, no problem इसमें। जी।
अहमदाबाद और गांधीनगर के पॉलिटिकल सर्कल में ये बात कही जाती है कि बापू ने 2017 में अपने बेटे को बीजेपी से नहीं लड़ने दिया, जबकि अमित Shah का यही आश्वासन था राज्यसभा चुनाव और कांग्रेस छोड़ने के बाद। कितनी सत्यता है? लोगों ने यह भी कहा कि पिता पुत्र में इसकी वजह से कुछ बरस तक अनबन भी रही, आप उनकी राजनीतिक राह में रोड़ा बन गए 2017 में।
देखिए, इतना अच्छा है कि ओबीडियंट पुत्र है, भगवान की मेहरबानी है, हमारे जो परिवार है ना इसमें हमारी बात कभी कोई नहीं टालता, गलती से भी नहीं टालता, जानबूझकर अनजान में भी नहीं टालते। अगर कुछ होगा तो दो बार पूछेंगे क्या ये हम करें। तो सत्रह में महेंद्र सिंह को इलेक्शन कंटेस्ट नहीं करना है। और ये जो टीम थी पूरी, बाहर ये इंप्रेशन है कि भाई हमने बलवंत सिंह भाई को राज्यसभा के कैंडिडेट बनाया, गलत इंप्रेशन है। बाहर ये इंप्रेशन है कि सब एमएलए को हमने कहा कि आप कांग्रेस छोड़िए और बीजेपी में जाइए, एक को भी नहीं कहा, एक को भी नहीं कहा। हमने जो हमारे थे सी के राहुल जी और अमूल के चेयरमैन थे राम सिंह भाई, वो बीजेपी में जाने वाले थे, मैंने रोके इनको मत जाइए। अहमद भाई को मैंने कहा कि इनको रोकिए, तो बोला जाने दीजिए। मतलब जो कंसर्न पार्टी थी, कांग्रेस के मालिक थे अहमद भाई, नेचुरली मालिक थे उस समय, Gujarat का तो सवाल पैदा नहीं होता, वो मालिक है ही। तब इन्होंने कहा कि जाने दीजिए। और ये महेंद्र सिंह जब गए दिल्ली तो इन्होंने मिला कि चाचा लोग जाते हैं, जाने दीजिए। फिर इन सब ने मिलकर जो भी हुआ तो दो नहीं दस बारह हो गए। राघव जी और जो हकूबा थे वो तो छः महीने पहले कहते थे कि हमको बीजेपी में जाना है, कांग्रेस छोड़ देंगे, उनको भी रोके नहीं गए। अगर ये हिस्ट्री है, छः महीने पहले वो कहते थे कि हमको भागना है, नहीं रहेंगे बीजेपी में, हमने मतलब कांग्रेस में हमने कहा कि इनको रोको, रोकने की कोशिश नहीं की गई। मतलब जानबूझ पर कांग्रेस में से एमएलए बीजेपी में चले जाए, ऐसा षड्यंत्र समझिए, या जो भी हाईकमांड की इच्छा हो कि चाहो जाना है जाओ, कोई बात नहीं। ह्यूमन टच की जो कमी रही और ह्यूमन टच की कमी के हिसाब से लोग गए तो जाने दिए इनको, और महेंद्र सिंह भी इसमें शामिल हुए, अपनी जो सर्कल होगा आपस में, इसमें दस बारह लोग इकट्ठे हुए। हमने एक भी एमएलए को नहीं कहा कि आप अब कांग्रेस छोड़िए बीजेपी में जाइए, सब जिंदे हैं, अहमद भाई नहीं है हमारे बीच में कम भाग्य से, लेकिन जो है इनको पता है कि हमने किसी को नहीं कहा कि आप बीजेपी में जाओ, एक को भी। और बलवंत सिंह भाई को कहा कि आप बीजेपी में जाते हैं तो पहले दूसरे कैंडिडेट बनिए।
अहमद भाई के खिलाफ नहीं आपको कैंडिडेट नहीं बनना चाहिए, आप नहीं, मेरे को अगर कोई कहे तो भी मैं नहीं बनूंगा, इतना आप रिस्पेक्टेड अहमद भाई है, आपको ये नहीं करना चाहिए। मैं नहीं करता, आप कैसे करते हैं? उन्हें कोई नहीं, मेरे को करना है तो करिए, आप करना है तो। और ये जो मामला रहा मैच फिक्सिंग वाला, राज्यसभा में अहमद भाई जीते, <clears throat> वो बीजेपी ने जीता है, ये ऑन रिकॉर्ड मैं कहता हूँ विद प्रूफ।
बताइए।
अच्छा, ये जो है ब-, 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 राजीव टोपनो नाम सुना होगा आपने, वो अहमद भाई ले गए थे इनको पीएमओ में मनमोहन सिंह जी के समय।
हम्म।
He was collector before Godhra, sorry Bharuch और वडोदरा कलेक्टर भी रहे वो। इनको पीएमओ यूपीए टू में ले गए।
हम्म।
आपको पता है पॉलिटिक्स में कोई चेयरमैन होगा तो भी अपना स्टाफ सेम पार्टी का होगा तो भी बदल देगा, अपने पार्टी का होगा तो भी वो प्यून भी नहीं रखेगा, अपना रखेगा आदमी।
हम्म।
तो क्या पीएमओ यूपीए से अगर एनडीए बनता है, वही पीएमओ वाला मेन ऑफिसर जिसका नाम है राजीव टोपनो, वो पीएस पीएम के पीएस कैसे बने? पीएस नेक्स्ट टू पीएम कैसे बने? कोई तो मेरे को बताए कौन सा मैच फिक्सिंग रहा इसमें। और ये जो हुआ तो इलेक्शन कमीशन रात को, जो रिटायर अधिकारी थे Gujarat के चीफ सेक्रेटरी ज्योति ज्योति ऐसा नाम था इनका, इलेक्शन कमीशन रात को खोला जाता है क्या बीजेपी की बिना परवानगी? रात को खोला गया इलेक्शन कमीशन, और वो भी बीजेपी के कैंडिडेट के खिलाफ निर्णय होता है कि नहीं नहीं ये बीजेपी वाले गलत लोग हैं।
तो बापू ये तो दो कॉन्ट्रडिक्टरी बातें हो गई ना। आप कह रहे हैं इलेक्शन कमीशन बीजेपी के परवाने से खुला और कमीशन ने फैसला दिया आप लोगों के हक में।
हक में किया अहमद भाई को जीताने के लिए, कांग्रेस कांग्रेस के फेवर में खोलाया, कांग्रेस की पूरी टीम चली गई, आर्ग्यूमेंट किया, इलेक्शन कमीशन मान गया कि आपकी बात सही है, मतलब बीजेपी ने खुलवाया रात को और फिर इन्होंने जो दिया अहमद भाई के फेवर में दिया।
अच्छा, आप बोल रहे हो ये ऊपर से संकेत था। Shankarsinh Vaghela election commission of India पर एक गंभीर आरोप लगा रहे हैं।
ये आरोप नहीं है, रियलिटी है। इलेक्शन कमीशन रात को खोला गया, खोला गया और जो इन्होंने बताया वो देखिए, जो राघव जी एमएलए रहा वो एक पैर से वो थोड़े दिव्यांग है, इनका ऐसा हुआ तो भी मान लिया कि अगर यही एमएलए बीजेपी के फेवर का होता तो क्या होता।
हाँ। हाँ। हम्म।
मतलब ये इनको जानबूझकर ये करना था। इतना ही नहीं, जैसे हमारे छोटू भाई है वसावा, बहुत सीनियर एमएलए रहे,
छोटू भाई वसावा, बीटीपी। हाँ।
बीजेपी ने जो भी मैनेज किया होगा इनको, मैं नहीं कहता कि मैं कहता हूँ, ऑन रिकॉर्ड इनको कौन लेकर आए एस्कॉर्ट करके? आप तो नए हैं या गांधीनगर, लेकिन जो साल में पचास दिन यहाँ ना इतने इतने साल हो गए गांधीनगर में चक्कर काटते हुए, तो राज्यसभा में एस्कॉर्ट एमएलए को कौन करेगा? वो भी दूसरी पार्टी का, छूट भी गई तो अपनी पार्टी। वो पार्टी में बीजेपी के दो लोग एस्कॉर्ट करके आए इनको, एक का नाम है भारत सिंह जो राज्यसभा के सभ्य रहे, और एक मारुति सिंह जो नगर के अभी जिला के अध्यक्ष है बीजेपी के और नगर पालिका के भी अध्यक्ष। वो दो लोग एस्कॉर्ट करके ले आए छोटू भाई वसावा को। टीवी वीडियो की कई क्लिप मिलती है तो आप देखिएगा। और आके किसको सौंपा, लेकर आए को आई के जाडेजा जो इंचार्ज थे इनको सौंपा, इन्होंने अमित भाई को सौंपा। अमित भाई ने क्या कान में कहा, सीधे वहां से निकल कर अहमद भाई के कैंप में गए छोटू भाई। एस्कॉर्ट मालिक का जो भी मामला है पूरा बीजेपी लाती है, सौंपते अमित भाई को, फिर जाते हैं अहमद भाई के कैंप में। तो आधे वोट से अहमद भाई पटेल जो जीते राज्यसभा में, ये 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 मैच फिक्सिंग का जी
तो बापू ये बताइए कि अगर बीजेपी ये चाहती ही थी कि अहमद भाई जीत जाएं तो फिर इतना सब करने की जरूरत क्या होती बीजेपी को? और आपने कहा अभी थोड़ी देर पहले कि मेरा बेटा ओबीडियंट है, तो ओबीडियंट बाकी विधायकों की तो छोड़ दीजिए, बापू ने अपने ओबीडियंट बेटे को क्यों नहीं कहा कि तुम क्यों जा रहे हो पार्टी की लीग छोड़ के?
ऐसा सब मिलकर गए। जब ये जो हुआ मामला, जो मिले इन्होंने कहा कि हम छोड़ देते, मतलब छोड़ो, इन्होंने कहा मैं छोड़ देता को छोड़ो। छोड़ने के बाद वो कैंडिडेट नहीं बने बीजेपी के, दूसरा कोई बना। इसमें मतलब कोई बीजेपी का कमिटमेंट या ऐसा नहीं होता, होता तो हम कहीं और होते। तो ये जो बात हुई ना उस समय, तो वो जो मामला रहा मैच फिक्सिंग वाला, अगर हमारे हिसाब से अगर अहमद भाई हारते हैं और क्रेडिट या डिस्क्रेडिट जो भी हमको मिलेगी, तो क्या बीजेपी को ये पसंद होगा? तो नहीं होगा। इसलिए एट एनी how हमको कोई क्रेडिट इसमें नहीं मिलनी चाहिए। ये इनके पीछे जो मकसद रहा और यही रहा। हमारे नाम के उपयोग करके कहा गया कि हम तो काम के आदमी हैं, यहाँ जिताइए हमको, इनको क्रेडिट मिलेगी तो क्या मतलब है।
अभी आप सवाल के जवाब में पीएमओ का जिक्र कर रहे थे, हम ये इंटरव्यू करने आए तो हमने अपने दर्शकों को बताया ताकि किसी के पास सवाल हो शंकर सिंह वाघेला से जुड़ा तो ज़रूर पूछें। सवाल कई हैं जो हम आखिरी में पूछेंगे, पर एक सवाल बहुत आया, वो 2014 का एक सीन है, आप और नरेंद्र भाई कुछ आपस में कान में बात कर रहे हो और बड़ा जोर का ठहाका लगा, क्या बात हुई थी?
नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, ये प्राइवेट प्राइवेट नहीं है।
हाँ
असेंबली में ये स्पीकर साहब थे वजुभाई साहब, इनका फोन आया कि क्या स्पेशल सेशन विधानसभा का सत्र नरेंद्र भाई को फैसिलिटेट करने के लिए जो बड़ा पीएम के कैंडिडेट मतलब पीएम बनी जाएंगे,
जी, हाँ, 2014 में पीएम डेजिग्नेट हो गए थे और आप लोकसभा लीडर ऑफ़ अपोजिशन थे विधानसभा में।
हाँ हाँ हाँ। तो इन्होंने कहा, फिर मैंने अर्जुन भाई हमारे अध्यक्ष थे, मैंने कहा कि भाई आप परवानगी लीजिए मैडम से या कहीं से भी, कोई ये ना कहे कि हम फैसिलिटेट करना।
अर्जुन मोढवाडिया पोरबंदर,
हाँ हाँ। तो इन्होंने कहा नहीं, गो हेड नो प्रॉब्लम, मतलब अनुमति से फिर हमने स्पीकर को हाँ बोला कि हाँ ठीक।
सोनिया गांधी की अनुमति से।
वो अर्जुन भाई ने जो भी बात किया होगा, मैंने तो पार्टी अध्यक्ष को कहा था कि ऐसा है, क्या करेगा करिए, कोई बात नहीं। तो ये जो हुए तो नेचुरली गार्लैंड किया हमने और बधाई दी कि इस Gujarat में से आप प्रधानमंत्री बने, अच्छी बात है। और इन्होंने कान में जो बात कही, अगर पब्लिकली कहनी होती तो पब्लिकली कहते ना, और कान में कही इसका मतलब कि इसको कान में ही रखना है, बाहर नहीं निकालना है।
तो बापू नहीं बताएँगे कि प्रधानमंत्री ने क्या कहा कानून।
वो सवाल ही पैदा नहीं होता। मतलब कहा तो मैं फिर, फिर पब्लिकली कहते ना, अगर कहना होता तो पब्लिकली कहते। कान में कहा इसका मतलब कि कीप it with your कान ओनली, आपके कान के पास ही रखिएगा, दूसरे कान से आप मुंह से बात मत निकालिएगा, वो तो नहीं निकालेंगे हम।
उन्होंने ये तो नहीं कहा आपसे कि बापू आप हमें खजुराहो जाके दिल्ली ना भेजते तो आज हम परमानेंट दिल्ली ना जा रहे होते।
आपकी बात सही है, लेकिन वो बात तो इतिहास हो गया, कैसे खजुराहो हुआ कैसे नहीं, वो तो बिल्कुल जी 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 जी।
आएँगे आएँगे बापू, उस पर भी आएँगे। पर लोग एक बात और कहते हैं, शंकर सिंह वाघेला नरेंद्र Modi के कट्टर राजनीतिक शत्रु। नरेंद्र Modi जाने जाते हैं अपने राजनीतिक प्रतिद्वंदियों को, उनकी पॉलिटिक्स को खत्म करने के लिए, दोनों तरफ से तगड़ा। लेकिन दो राजनीतिक प्रतिद्वंदी नरेंद्र Modi के ऐसे रहे जिनके प्रति उनका रुख नरम रहा, एक केशुभाई पटेल और दूसरे शंकर सिंह वाघेला। क्या है
ये जो बात है ना, सबसे पहले मैं शत्रु तो किसी को नहीं मानता।
राजनीतिक शत्रु शब्द मैंने इस्तेमाल किया,
हाँ हाँ, वो, वो विरोधी हम कह सकता हूँ।
विरोधी। चलिए,
एक तो ये जो मामला हुआ इसमें बीजेपी में आने का जो भी इनका मकसद होगा, उस समय भारतीय जनता पार्टी वो आरएसएस के जो प्रचारक होते थे इनको स्टेट ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी बनाते थे, और ये सीट खाली थी उस समय। हमारे दूसरे नाथालाल झगड़ा जो थे वो रिटायर होकर घर के काम में आर्थिक आजीविका के लिए वो वही जाने वाले थे।
ये छियासी सत्तासी की बात है, एटी सिक्स एटी सेवन।
ये 86 के देने भाई, हाँ।
हम्म
उस समय सबने कहा कि किसको कहा जाए। उस समय जो थे महाराष्ट्र के थे, पश्चिमांचल के वो प्रचारक प्रमुख होते हैं, मैंने नाम बोला था भूल गया मैं।
मैं निकाल लेता हूं बापू, मैं सब लिख के लाया हूं जी, बताइए।
हाँ हाँ, ये हाँ ये और इनके साथ हमारी मीटिंग हुई, मैं, केशु भाई, सुरेश भाई, चिमन शुक्ल, काशीराम राणा सब मिलकर।
जी। चिमन शुक्ला जो पहले विधायक थे राजकोट से, बाद में सांसद भी बने, हाँ, जिनके एमएलए हॉस्टल में आप भी खूब रहे हैं।
हाँ बिल्कुल, जनसंघ के, जनसंघ के 67 में राज, वो भी स्वतंत्र पार्टी के उसमें, हाँ इनके एमएलए क्वार्टर में बहुत रहा मैं।
जी।
उस समय कॉरपोरेशन का इलेक्शन था यहाँ, अहमदाबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का।
जी।
तो वो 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 जो उस समय जो बात हुई उसमें इन्होंने नाम मांगे कि तो हमने दो तीन नाम दिए। फिर इन्होंने कहा ना आप इनको रखिए अभी और दो तीन महीने के बाद फिर कहिए क्या करना है। दो तीन महीने के बाद फिर हम गए, सुरेश राव जी केतकर इनका नाम,
जी, केतकर साहब।
सुरेश राव केतकर, हम इनके पास गए कि हम सब लोग हम ना कहते हैं कि इनको हमको राजनीति में बीजेपी में we don't want
हम्म। जब सब लोग आप कह रहे हैं तब आपका तात्पर्य शंकर सिंह वाघेला, काशीराम राणा, सुरेश मेहता और केशु भाई पटेल से है।
सब सब पूरी बीजेपी, पूरे सब भी सब सब सब।
हम्म।
और फिर जो भी बात ये हुई कि क्या आरएसएस का कंट्रोल बीजेपी पर होना चाहिए, कोई भी आरएसएस वाला बोलेगा होना चाहिए, मैं कंट्रोल करता हूँ तो पसंद नहीं हूँ, तय आप करिए क्या करना है।
ये बात तो बापू आपने भी बोली थी, सीएम बनने के बाद आप मुंबई गए थे, आपने कहा था संघ को ज़्यादा करीबी से संचालित करना चाहिए, आपने पार्टी छोड़ दी थी, राष्ट्रीय जनता पार्टी बनाई, पर कहा कि मैं हमेशा स्वयंसेवक रहूंगा। अभी भी आप वही बात कह रहे हैं।
देखिए स्वयंसेवक जो होता है ना वो पूरी लाइफ स्वयंसेवक होता है।
तो शंकर सिंह वाघेला अभी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के स्वयंसेवक हैं?
जब से हमने बीजेपी छोड़ी तब से इन्होंने हमको छोड़ा,
किसने, भाजपा ने कि संघ ने?
संघ ने भी छोड़ा, बीजेपी ने छोड़ा।
अब आप नहीं जाते हैं गुरुदक्षिणा में या किसी कार्यक्रम में?
देखिए होता है क्या, कभी नहीं गया, कभी नहीं, पूरा हो गया। हमारा जो लॉजिक है आरएसएस को, क्या आपके लिए बीजेपी का ही स्वयंसेवक स्वयंसेवक है? नॉन बीजेपी वाला जो स्वयंसेवक है वो आपको नहीं है? इसका मतलब कि आप भी बीजेपी की वकालत करते हैं।
पर वो तो ये कहते हैं कि किसी भी पार्टी में हो सकता है स्वयंसेवक।
यही तक तकलीफ है ना, तो हम नहीं थे गोधरा में, हम थे जब हमको हराए गए, नॉट स्वयंसेवक, बीजेपी के कैंडिडेट थे लोकसभा में, और बीजेपी में हमको हराने का प्लानिंग रहा इनका।
हाँ। हाँ, उन्नीस सौ छियानवे में।
हाँ 96 में, हाँ, मतलब पूरी वीएचपी, पूरा बजरंग दल, पूरा दुनिया भर के आर्टिफिशियल लोग, एंटी मतलब ऑफिशियली हमारे खिलाफ पोस्ट कार्ड लिखे गए, यादी लाकर, वोटर लिस्ट का यादी लाकर अहमदाबाद में बैठा है कार्यकर्ता, छोटे छोटे बच्चे,
जी। क्यों लिखे गए?
हमारा कैरियर एसेसमेंट करने के लिए।
क्यों आपका करियर असैसिनेशन करना चाहते थे?
पता नहीं क्या, देखिए ये जो है ना पॉलिटिक्स में हमको जो पसंद नहीं है ना, ये पसंद नहीं है।
हम्म।
वफादारी मेरिट्स को मार डालती है। हम लॉयल आइडियोलॉजी को होते हैं, लॉयल काम को होते हैं। लॉयल कोई अच्छे व्यक्ति होंगे तो इनको होंगे, सबको लॉयल नहीं हो सकते। और लॉयल का मतलब कि आपकी बात हम माने ही तो नहीं मानेंगे। हमारी इंडिपेंडेंट पर्सनालिटी भी होती है ना, थिंकिंग भी होता है ना। ये जो मामला रहा कि ऐसे हमको नहीं, ये नहीं होना चाहिए। ये जो उस समय ये ये बात जब बनी तब पूरी बीजेपी के, आरएसएस के, वीएचपी के सब लोग हमारे खिलाफ करवाए, फिर हम थोड़े वोटों से हारे।
बापू, दर्शकों को थोड़ा कंटेक्स्ट नहीं पता होगा तो थोड़ा सा पीछे जाते हैं।
जी।
उन्नीस सौ नवासी नब्बे में चुनाव होते हैं। माधव सिंह सोलंकी और अमर सिंह चौधरी की सरकार बीत गई।
हम्म।
चिमन भाई पटेल सीएम बनते हैं।
हम्म।
केशु भाई पटेल डेप्यूटी सीएम बनते हैं।
डेप्यूटी सीएम नहीं बनाए गए।
शुरू में, फिर जब समर्थन वापस हो गया केंद्र से, तब चिमन भाई पटेल कांग्रेस के सपोर्ट से बन जाते हैं। चिमन भाई पटेल की मृत्यु हो जाती है, फिर दूसरे सीएम आते हैं, फिर पंचानवे में चुनाव। आप पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष Keshu Bhai Patel leader of opposition और नरेंद्र भाई Modi संगठन महामंत्री, ये आपकी तिकड़ी है।
छबीलदास
आप लोग जूनागढ़ की पहाड़ियों में जाते हैं मंत्रणा के लिए, वहाँ से कहानी शुरू करते हैं।
कहाँ से शुरू करें आप बताइए।
आप बताइए, उन्नीस सौ पंचानवे के चुनाव में टिकट वितरण से पहले क्या ये तय हुआ था? क्योंकि शंकर सिंह वाघेला को ये लग रहा था ज्यादातर कैंडिडेट मेरे हैं तो विधायक दल में बहुमत मेरा रहेगा, तो मुख्यमंत्री मैं बनूंगा।
देखिए ये ये जो रियलिटी और मिथ, रियलिटी ये है, देखिए हम भारतीय जनसंघ से हमारी पब्लिक लाइफ शुरू किया और भारतीय जनसंघ में फुल टाइमर जो होते थे वो आरएसएस के लोग तय करते थे।
हम्म इसीलिए पूछ रहा हूं आपसे। जी। जी।
और इनमें पहली कंडीशन थी कि आप असेंबली और लोकसभा के कैंडिडेट कभी नहीं बनेंगे, आपको एमएलए नहीं बनना है।
पूर्णकालिक प्रचारक रहना है,
बिल्कुल बिल्कुल पूर्णकालिक वर्कर, संगठन मंत्री कहते थे हम। संगठन मंत्री जितने भी आए सब आरएसएस के माध्यम से आए, सबको एक कंडीशन की आपको इसमें नहीं बनना है एमएलए,
सत्ता की राजनीति में नहीं जाना है।
नहीं जाना एग्जैक्टली। तो फिर पावर कहाँ से आता है? पहला काशीराम राणा जो फुल टाइमर था, सूरत में हमने इसको अपवाद करवाया, आरएसएस ने अपवाद किया और उनको अलाउ किया कि आप बनिए। और 77 में हम जेल में थे, कपड़ों की लोकसभा के उसमें कहा गया कि आप कैंडिडेट बनिए।
कपड़ंज लोकसभा से।
हाँ, अब कभी की टिकट नहीं मांगी, टिकट मांगने का सवाल ही पैदा नहीं होता। जो प्री कंडीशन से पॉलिटिक्स ज्वाइन करता है कि एमपी एमएलए नहीं बनना है, ये बात कहाँ से आती है मुख्यमंत्री वाली बात?
पर बापू कपड़ंज से पहले तो आप बाई इलेक्शन लड़ चुके थे,
हाँ, वो एक अलग बात है। देखिए ये जो थे वो समय वाजपेयी साहब को मैं प्रचार के लिए भी ले आया था।
बताइए जरा उसके बारे में।
हमारे एक थे भाऊबा झाला करके, 72 में वो एमएलए बने कांग्रेस ओ से Gujarat में, और कमभाग्य से इनका अवसान हुआ और इनकी श्रीमती जी को इनकी पार्टी ने टिकट दिया, कांग्रेस वो वाले थे।
जी। कांग्रेस ओ मोरारजी भाई की पार्टी।
हमारे नेताओं ने कहा कि आप जनसंघ से टिकट लड़िए, मैंने कुछ है नहीं, क्या लड़ना है कि भाई पार्टी को खड़ी करना है ना बड़ी। हाँ ठीक है।
मेहसाणा में तो आप प्रचारक रहे थे ना?
मेहसाणा में मैं मेरा
नहीं, खेड़ा रहे थे, आणंद, खेड़ा, राजकोट।
मैं मैं जो मतलब मेहसाणे में ही आरएसएस का जो कांटेक्ट हमारा हुआ, हमारे नरोत्तम भाई पटेल मेरे लेफ्टिनेंट थे, मैं जब नौकरी करता था एनसीसी में, तब इनके माध्यम से मैं आरएसएस के संपर्क में आया। दो प्रचारक अच्छे थे, काशीनाथ जी बागवड़े और अनंतराव जी काड़े, दोनों बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। यानी कि इन, वो हमारे पीछे लग गए कि इनको छोड़ना नहीं है। मतलब हमारा पूरा जो है समझकर, ब्रेन वॉश मैं नहीं कहता, मैं समझकर आइडियोलॉजिकली हमको लगा कि ये अच्छी चीज़ है। और उस हिसाब से महसाणा का वो कट होता है, हम नौकरी छोड़ देते, फिर काशीराम जी बागवड़े हमको पकड़ते हैं कि क्या आप 24 घंटे के लिए राजनीति करना चाहेंगे? ठीक है, जनसंघ में आएंगे, करेंगे। पहला इंटर्नशिप जो कहते हैं डॉक्टर की, वो राजकोट में, राजकोट आरएसएस बीजेपी की जनसंघ का काशी कहते थे, काशी, जिसमें चिमन शुक्ल 67 में स्वतंत्र पार्टी के एडजस्टमेंट से जीते थे, अकेले नहीं जीतते 67 में जनसंघ के।
पहले शुरुआती विधायक थे।
हाँ, तो मैं उसके बाद मैं 68 में मैं, मैं राजकोट में हमारा इंटर्नशिप छः महीने एक साल तक मैं राजकोट रहा। और राजकोट में आरएसएस का काम इतना अच्छा रहा, इतने रेप्यूटेड फैमिली, डॉक्टर दोषी का फैमिली, अरविंद मणियार का फैमिली, भट्ट जी का, बहुत अच्छे रेप्यूटेड फैमिली। यानी कि पहली नागरिक बैंक जो थी वो जनसंघ ने कब्जा किया, उसके बाद म्यूनसिपालिटी भी कब्जा किया इन्होंने। तो राजकोट के बाद फिर खेड़ा जिला में एग्रीकल्चर सेंटर कोई जूनागढ़ में रहे या आनंद में रहे, एजिटेशन चल रहा था। तो जनसंघ के लोगों ने हमको कहा कि आप खेड़ा जाकर एजिटेशन में भाग लीजिए। एजिटेशन में तो एक दो महीने में पूरा हो जाता है, फिर वही काम कर। उसके बाद 69 के हमको कहा कि आप महसाणा जिले में कहाँ काम करना पसंद करेंगे। हमने कहा महसाणा मेरा पूरा जिला है, गांधीनगर मेरा, दो जिलों की जिम्मेदारी आप दीजिए। तो महसाणा और गांधी छोटा जिला था लगा, हाँ, तो छोटा एक ही तालुका का जिला था।
गांधीनगर तब अलग जिला बन गया था बापू, छोटा जिला था।
तो उस समय गांधीनगर महसाणा जिला के संगठन मंत्री हम बने। और उसमें ये जो माम तब मैं महसाणा था और तब आप कैंडिडेट बनिए, तो महसाणा का बाई इलेक्शन था, उसमें जनसंघ का कैंडिडेट मैं था।
वो आपका पहला इलेक्शन था।
पहला असेंबली का पहला इलेक्शन, वो भी इनको कहने से कि भी जन
आरएसएस ने मुक्त कर दिया आपको कि अब चले जाओ राजनीति में।
आपको मतलब ऐसे पार्टी का व्याप बढ़ाना है तो आप लड़िए, ठीक है। तो उसमें तो कोई जीतना तो था नहीं। फिर कैंडिडेट मिली हमारी बहन जो थी, इन्होंने कहा कि आशीर्वाद दीजिए। मैं कहा ओ बचा वही तो, तो मैंने कहा ठीक है आप जीत जाइए, आपकी सीट थी, भाऊबा नहीं रहे, आप कैंडिडेट है, आप जीत जाइए।
आपकी जो अपोजिशन की कैंडिडेट थी, हाँ,
मैंने बोल भी दिया। तो वैली
तब तो आपकी तैंतीस चौंतीस साल उम्र रही होगी बापू।
देखिए एक जो चीज़ है ना, अगर वो अवसान इनका इनका इंतकाल नहीं होता तो तो वो एमएलए होते। बाई वे हुआ हुआ और एक विधवा महिला जब कैंडिडेट बनती है, ये जो हम पॉलिटिशियन ऐसे नहीं है, नहीं नहीं नहीं, मैंने, हमने कहा आप जीत जाओ, आपकी सीट है, आपके पास रहे। तो ये ये, ये स्पोर्ट्समैन स्पिरिट होती है। और हमको एक असेंबली की सीट जनसंघ जीते न जीते कोई फर्क नहीं पड़ता था, इनके तो लाइफ का सवाल था। इसलिए पहला हमारा बाई इलेक्शन जनसंघ का मेरे को भी याद नहीं है, लेकिन ये याद आप पूछा तो याद आया कि हम कैंडिडेट बने थे वहाँ, और वाजपेयी साहब मेरा प्रचार करने के लिए आए थे, अटल जी, और बहुत अच्छी सभा हुई थी। वही अटल जी जब 67 में आए थे तो इनकी सभा में देख रहे हमारे पटेल साहब थे वो ले गए थे।
कहाँ पे?
इसमें वो, वो, वो थी मेहसाणा में ही थी शायद, मेहसाणा में ही सभा थी, और लाइट चली गई, रात की सभा थी, लाइट चली गई, तो गाड़ियों जो जो लोग गाड़ी लेकर आए थे इन्होंने अपनी टॉर्च मतलब गाड़ी का हेडलाइट चालू करके वाजपेयी की पहला 67 में वाजपेयी की सभा हमने सुनी।
राजकोट में?
और 67 में स्वतंत्र पार्टी का दाम बिल्कुल Gujarat में और, और काफ़ी प्रभाव रहा। पावर बनाते बनाते वो रह गए, वरना तो स्वतंत्र पार्टी की सरकार भी Gujarat में यहाँ बनती।
हाँ, जब कई जगह संयुक्त विधायक मोर्चा की सरकार उधर यूपी में, बिहार में, हाँ, कई जगह बनी थी। यहाँ पे हम्म, संयुक्त विधायक दल की।
यहाँ एसवीडी नहीं बनी, यहाँ 75 में मोर्चे की सरकार बनी।
हम्म, जिसमें कांग्रेस ओ, जनसंघ और दूसरे पार्टी।
75 में जनसंघ, समाजवादी पार्टी और दूसरे इंडिपेंडेंट लोग थे जो गांधीयन लोग थे, अच्छे लोग थे, जो एंटी इमरजेंसी वाले लोग थे, वो 75 में बनी।
बापू, तब तो स्वतंत्र पार्टी में पीलू Modi का बड़ा जलवा हुआ करता था, गोधरा सांसद रहे।
देखिए पीलू Modi, मैं, मैं जब पहला 77 में कैंडिडेट बना तो पीलू Modi ने मेरे को डोनेशन दिया, सौ रुपये का दिया, कितना दिया, फिर कोई तकलीफ नहीं पड़ी।
जी। अच्छा,
वो पीलू Modi वो तो पारसी, मेरे पर्सनल बहुत अच्छे रिलेशन, महाराज बाहरिया जो थे इनके और ये, ये थे, क्योंकि पीलू Modi की लोकसभा की सीट में मैं गया तो मैं हर रोज पीलू Modi को याद करता था। और पीलू Modi, हाँ हाँ, पीलू Modi बिल्कुल बिल्कुल बहुत बढ़िया आदमी, ऐसे ऐसे पॉलिटिशियन मैंने नहीं देखे।
जब आप गोधरा लड़ने गए 91 में,
वो यहाँ लगा कर जाते थे कि मैं पता नहीं क्या था, तो बोर्ड लगा कर गए थे कि मैं हूँ, हाँ एजेंट हूँ, एग्जैक्टली वो बोर्ड लगा कर वो, हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
मैं सीआईए का एजेंट हूँ, ये सेवेंटीज की बात है।
और इतने प्रेमी, मतलब इतना आदमी मैंने नहीं देखा। तो पीलू Modi बहुत अच्छे थे।
आप बता रहे हो, मुझे ध्यान आ गया, उन्हें किसी पत्रकार ने बता दिया कि जब आप लोगों का ये प्रश्नकाल चलता है तो इंदिरा जी पजल सॉल्व कर रही होती हैं अखबार की बैठ के, तो उन्होंने एक बार खड़े होके बोल दिया तो इंदिरा जी चौंक गई, इनको कैसे पता चल गया।
हाँ हाँ <laughs> बहुत बहुत लवली आदमी, बहुत अच्छे थे, वेरी टॉकेटिव, वेरी हंस, हंसने की बात करते कभी, और हैवी मोटे थे।
हाँ, लहीम सहीम पर्सनैलिटी।
लेकिन वो जमाना था स्वतंत्र पार्टी में, वो मतलब मुक्त व्यापार, मुक्त धर्म, मुक्त जो भी है, तो वो समय राजा महाराजाओं की पार्टी, बड़े लोगों की पार्टी कही जाती थी ये स्वतंत्र पार्टी।
और मोरारजी भाई, उनसे भी मिला। आप जब पहली बार सांसद बने तब मोरारजी भाई की वो दशकों की हसरत पूरी हुई, वो पीएम बने।
देखिए ये भी जो है ना, मैं कभी नियति में, नियति डेस्टिनी मैं प्रारब्ध नहीं मानता, इसमें नहीं मानता, नियति में मानता हूँ। मैं, मैं, मैं जवाहरलाल जी के बाद इंदिरा जी के समय में लाल बहादुर जी, अगर लाल बहादुर शास्त्री का अकुदरती मृत्यु, हम्म, वो तो ऐसे नहीं मरे, जैसे भी मरे, नहीं होता तो तो मोरारजी इंदिरा जी का कंटेस्ट नहीं होता। और इंदिरा जी की जगह मोरारजी जीत जाते तो फिर इंदिरा जी का मर्डर नहीं होता तो संजय गांधी का एक्सीडेंट में मृत्यु नहीं होता तो राजीव गांधी का तो जिन्होंने कंडीशन किया था राजीव गांधी को सोनिया जी ने कि मैं अगर राजनीति में पड़ेगी तो मैं शादी नहीं करूंगी, राजीव गांधी नहीं रहे तो कंपलसरी आना पड़े, ये नियति होती है। मोरारजी भाई स्टॉन्च गांधीयन, वो जनसंघ के साथ कैसे बैठेंगे, वो बैठे। जयप्रकाश नारायण बिल्कुल सोशलिस्ट आदमी, बाय आइडियोलॉजिकली बाय एक्ट, वो जनसंघ के उसमें आए। और सतहत्तर में सिंहासन खाली करो की जनता आती है और वाकई सिंहासन खाली हुआ। और मोरारजी भाई जो है वो प्रधानमंत्री के कैंडिडेट नहीं थे, जगजीवन बाबू को तय किया। जगजीवन बाबू को तय किया तो फिर चरण सिंह जी हॉस्पिटल में एडमिट हो गए और दुनिया भर का जो हुआ, जो जनता पार्टी जनता पार्टी थी नहीं, जनता पार्टी नाम था, पार्टी तो चरण सिंह जी की लोग जो भी पार्टी थी वो पार्टी इनके सिंबल से सब लड़े थे। सरकार पहले बनी, बाद में पार्टी बनी।
हलधर किसान का सिंबल था।
हाँ हाँ, चक्रधारी हरधारी खेड़ूत, तो वो जो पार्टी तो बाद में बनी और जनता पार्टी के पहले अध्यक्ष चंद्रशेखर जी बने।
हम्म हम्म।
तो ये जो जयप्रकाश जी और जो आपने कहा कि मोरारजी भाई, तो मोरारजी भाई फिर जो भी हुआ होगा, ये पावर, जो मैं कहता हूँ ना, पावर नाम का नो आइडियोलॉजी एट ऑल। आज़ादी के बाद देश में कोई पॉलिटिकल पार्टी के पास अपनी आइडियोलॉजी नहीं रहा, पावर के लिए कुछ भी करो। उस समय जग्गू बाबू को हटाकर फिर शाम को मोरारजी भाई को जयप्रकाश नारायण जी ने ये सरकार बनाई, जनता पार्टी भी इनके आशीर्वाद से बनी।
बापू, आप ये कहानी बता रहे हैं कि कांग्रेस फॉर डेमोक्रेसी के बाबू जगजीवन राम का नाम तय था, लेकिन टिकट वितरण से पहले ही जो समिति बनी थी उसकी अध्यक्षता तो मोरारजी भाई को सौंपी गई थी और इसके लिए चौधरी चरण सिंह बड़े नाराज भी रहे।
हाँ,
फिर किसी ने उन्हें समझाया तो उन्होंने शर्त रखी कि साहब आपने उन्हें मुखिया बना दिया, मुझे डिप्टी बनाया, यहाँ तक ठीक है, लेकिन उत्तर भारत के टिकट मैं बांटूंगा। तो चौधरी चरण सिंह को लगा कि बाद में उनका दांव लग जाएगा। आप कह रहे हैं कि मोरारजी भाई थे नहीं, मोरारजी भाई तो शुरू से ही इसी चीज़ को सबसे ज़्यादा असर्ट कर रहे थे जेल से आने के बाद से ही कि साहब हमको फ्रंट में रखा जाए।
जगजीवन राम का तय हो गया था पीएम के हिसाब से। फिर जो रिएक्शन आया तो शाम को फिर मोरारजी भाई को, हो सकता है मोरारजी भाई उस समय नाराज हो गए हो कि हम प्रधानमंत्री के
आपकी बात मुलाकात हुई खूब उनसे, मोरारजी भाई से?
किससे? देखिए, मैं मोरारजी भाई का किस्सा आपको सुनाता हूँ। मैं परिवार के साथ दिल्ली गया था, दिवाली के दिन थे, तो स्वाभाविक चरण स्पर्श करते, मैंने चरण स्पर्श करके मेरे श्रीमती जी बच्चे सब थे इनके पीएम बंगलों में।
जी।
मिलने के बाद फिर बच्चों को तो बाहर बैठा है, बोला बैठो। फिर बैठने के बाद वो दूध पीते थे गाय का, थोड़ा पीला होता है, तो निकाल कर मेरे को दिया। सबको पता है, आपको भी पता होगा कि मोरारजी भाई यूरिन पीते थे, पेशाब पीते थे।
स्वमूत्र।
हाँ, वो पब्लिकली मतलब वो खान, तो मैंने कहा इनका पेशाब तो हमको नहीं दिया। <laughs> तो मैंने कहा कि ये पीला दूध है, पेशाब है।
अच्छा हाँ।
तो हम दोनों ही अकेले थे। फिर इन्होंने पिया, मेरे को लगा कि ये पेशाब तो नहीं है, पेशाब होता तो फटाक से पी जाते। तो ये ये जो किस्सा है, मैं पहली बार बात करता हूँ। मोरारजी भाई के पास मैं जब मिला दिवाली के दिनों में प्रधानमंत्री के हिसाब से, पीला अपने ग्लास में से निकाल कर मेरे को दिया, तो मेरे को ये याद आया कि शायद ये तो नहीं दिया हम।
दूध है कि पेशाब है?
<laughs> तो फिर फिर दूध ही था और
नहीं तो आपने प्रधानमंत्री से पूछा कि ये पीने के लिए आपने दूध दिया कि पेशाब?
नहीं पूछा, नहीं इन्होंने पहले पिया फिर हमने पिया कि ये पेशाब नहीं होगा, हुआ तो हमारे सामने नहीं पीते कम से कम। और मोरारजी भाई गाय का दूध और लहसुन की पांच कली लहसुन कंपलसरी, वो वो इनके
वो खाली पेट सुबह जो खाते हैं।
हाँ लहसुन खाना कंपलसरी और गाय का दूध। गाय का दूध सर्किट हाउस में कभी नहीं होता तो वहाँ कर्मचारी थोड़ी हल्दी मिलाकर बोलते साहब गाय का दूध है, थोड़ी पानी और थोड़ी हल्दी, <laughs> और पी जाते। क्या करें, चीटिंग तो करना है, दूध नहीं है, क्या करें दूध ना हो तो इनको तो दिख।
कमाल है। ये आपको सर्किट हाउस के कर्मचारियों ने सुनाया होगा किस्सा।
हाँ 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 सर, मैंने बोला कहाँ से दूध लाए, दूध कहाँ से लाए साहब, थोड़ा पानी डाला, हल्दी डाली, सब खुश हो गए।
प्रधानमंत्री को ही झांसा दे दिया।
<laughs> आप दे दिया, एक स्टाफ ने बताया, कर्मचारियों ने।
कमाल है।
तो मोरारजी भी लेकिन उसूल वाले आदमी थे, वो कभी हाँ वो डबल स्टैंडर्ड नहीं थे, डबल स्टैंडर्ड नहीं थे, जो मानते थे वो कह देते थे।
हाँ। पर बापू मुरारजी भाई पे बड़ा इल्ज़ाम लगा उन्नीस सौ सड़सठ में भी और सतहत्तर में भी कि सरकार तो उनके बेटे कांति देसाई चला रहे थे। आपको भी ऐसा महसूस हुआ क्या?
देखिए मैं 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 कांति भाई के दूसरा रास्ता था पीछे से जाने में, मैं कांति भाई के चौकड़ी में भी था।
इसीलिए तो आपसे ये सवाल पूछ रहा हूँ।
हाँ, और सुब्रमण्यम स्वामी भी वहाँ आते रहते थे इस कांति भाई की। लेकिन कांति भाई कोई दूसरी गड़बड़ वाला नहीं था। जो ब्यूरोक्रेट्स ऐसे होते हैं जिनको आउट ऑफ वे जाकर कोई काम करवाना है या कोई, तो वो कांति भाई को पकड़ता था। बेसिकली कांति भाई करप्ट नहीं थे। कांति भाई आखिर आखिर में इनका जो स्वर्गवास हुआ तो बहुत गरीब थे। प्रधानमंत्री के पुत्र के पास संपत्ति नहीं थी। इनका बंगला था यहाँ अहमदाबाद में, जो जो गवर्नमेंट का लॉ है कि उसको रेगुलराइज नहीं करते हैं। मैंने special power you as a chief minister वो बंगला हमने इनको ओके कर दिया कि दे दो, एक मोरारजी भाई का बंगला है, इसमें कभी गड़बड़ नहीं होगी। तो ये जो मामला है ना, कांति भाई ने कभी आउट ऑफ वे पावर का मिसयूज नहीं किया। नेचुरली लोग मिलते हैं तो बैठते करते थे, संजय गांधी का था, संजय गांधी तो एक्चुअली रोल भी प्ले करते थे, जैसे इन्होंने जो नसबंदी का किया, ये किया, वो तो, लेकिन कांति भी रोल प्ले नहीं करते थे। कांति भी जो इनके इनके विमान जो हादसा हुआ, तो पुत्र की हड्डी टूटी, मोरारजी भाई की नहीं टूटी। मोरारजी भाई तो स्विमिंग के भी शौकीन रहे, मतलब समुद्र में भी वो स्विमिंग में मोरारजी भाई हाँ हाँ वो खाने पीने के फिट रहे।
मजबूत थे।
अस्सी साल की उम्र में इन्होंने अनाज छोड़ दिया, मतलब खजूर खाओ, फ्रूट्स खाओ, दूध खाओ, अनाज नहीं। एटी फिर बीस साल जिए आराम से। मतलब वो वो डुप्लीकेट दो बात नहीं करते थे। मोरारजी भाई की बात जो होती है वो क्लियर कट कहते थे। कांति भाई का मिसयूज करने का पावर मिसयूज में नहीं थे। संजय गांधी के बारे में जरूर कहूँगा कि इन्होंने काफ़ी रोल प्ले किया इमरजेंसी का, वो भी जो काफ़ी
अच्छा, ये आप जो कांति भाई की कोटरी की बात बता रहे हैं, सुब्रमण्यम स्वामी का तो बड़ा मन था कि मुरारजी सरकार में वो मंत्री बने, अमेरिका में जाके उन्होंने अलग जगह थी इमरजेंसी के खिलाफ।
हम्म।
तो आपके और सुब्रमण्यम स्वामी की दोस्ती तब से ही है। एक आप तस्वीर दिखा रहे थे मुझे उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर की,
देखिए, मैं कालीकट में या कहीं जनसंघ का अधिवेशन था और इनमें किसी का स्वर्गवास हुआ होगा, माताजी का पिताजी का, याद नहीं है, सुब्रमण्यम स्वामी के, तो वो टॉली करवाया था, हेयर क्लीन था और लुंगी पहनते थे और नानाजी देशमुख ले आए थे शायद इनको जाए तो
ये जो कानपुर अधिवेशन के बाद हुआ था कालीकट वाला अधिवेशन।
एक में भी हो सकता है। तब से मैं स्वामी को दूर से और काफ़ी अच्छा इम्प्रेस करने वाला इनका फिगर, इनकी बात, वे ऑफ पुटअप और इंडिपेंडेंट थिंकिंग वाला आदमी रहा। और वो थे आरएसएस की चड्डी पहनकर जो राजघाट है, राजघाट नहीं है अभी जो नया बन रहा है ना इनका, नई पार्लियामेंट बनाई ये उसमें आ, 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 उसमें उसमें शाखा लगती थी।
जी, राजपथ,
तो सुब्रमण्यम स्वामी चड्डी निकर, खाकी निकर पहनकर शाखा में आते थे। फिर वही से झंडे वाला जाना और वहाँ के मेन प्रचारक के पास दोस्ती करना। और अटल जी और इनकी काफ़ी टाइट कंपार्टमेंट रहा, वाजपेयी और टाइट, काफ़ी टाइट कंपार्टमेंट।
टाइट कंपार्टमेंट्स,
यानी कि एक दिन ये जो हाँ सेवेंटी सेवन और एटी में जो जनता पार्टी बनी, इनमें कोई एक घटक घटक माने कि ओल्ड कॉम्बिनेशन जन, इनकी एमपीज की मीटिंग रेगुलर मिलती थी।
I love this Gujarati use. हाँ,
मतलब संघ का कोई जो गुरु दक्षिणा का पर्व हो या कोई आना जाना हो तो रेगुलर। एक दिन जनसंघ की ऐसी मीटिंग थी और वाजपेयी को आना था, सब एमपीज आ गए थे, वाजपेयी नहीं आए, भंडारी जी थे,
सुंदर सिंह भंडारी जी,
हाँ उसमें थे, या वो राज्यसभा में होंगे उस समय, याद नहीं मेरे को। सब इंतजार करते हैं कि भाई, तो उन्होंने कहा कि वाजपेयी को बुलाओ, फिर क्यों नहीं आते, जाओ पूछो। तो मैं गया, ये तो कहा तुम्हारा स्वामी है ना, मेरे को मालूम पड़ा कि गड़बड़ स्वामी से है इनकी। अटल जी को यूथ यूथ की थी शायद मीटिंग उस समय, यूथ यूथ जनसंघ की, तुम्हारा स्वामी है ना, तब मेरे को लगा कि अटल जी का स्वामी का कोई प्रॉब्लम है।
आपने पूछा नहीं स्वामी से कि प्रॉब्लम क्या है तुम्हारा और अटल का?
मैंने बाद में अटल जी का पूछा, अटल जी को पूछा, अटल जी के मेरे बहुत पर्सनल रिलेशन, काफ़ी अच्छे रिलेशन रहे, मतलब कोई भगवान की मेहरबानी से इनका प्रेम।
हाँ, अटल जी ने क्या बताया?
वो इन्होंने एक पत्र लिखा था विदर्भ आरएसएस सिक्सटी एटी के बाद आरएसएस कहाँ है, किस दिशा में, विदर्भ आरएसएस।
और खुद इंडियन एक्सप्रेस को देने के लिए मैं मिलने गया था तो मेरे को बोला गाड़ी ले लो। एक फियाट थी हमारे पास, तो फियाट में हम दोनों बैठकर इन्होंने खुद इंडियन एक्सप्रेस की ऑफिस में दिल्ली में ये पत्र दिया कि विधर आरएसएस, इतने इतने ओपन लिखने वाले यही थे जो आरएसएस के सहमत नहीं थे, कई बातों में सहमत नहीं थे, कह भी देते थे कि आप ठीक नहीं है। ऐसे कवि हृदय और ह्यूमन टच वाला आदमी राजनीति में बहुत कम देखे, इसमें से वाजपेयी का मैं नाम कह सकता।
उन्होंने स्वामी के बारे में क्या बताया शंकर सिंह जी को?
यही बोला ये जो संघ वालों के जाकर वही बात करना, फिर हमारे खिलाफ कोई नहीं भाई बताना, ये एक गड़बड़ वाला आदमी है, मतलब अटल जी जो भी है वो सच्चा झूठा वही बताना, तो एक एक इमेज, खराब इमेज खड़ी होती है, कैरेक्टर एसेसिनेशन जो होता है वो वाजपेयी की काफ़ी ये इमेज करने में ये अटल जी का एलिगेशन रहा इनके ऊपर। मैंने कहा बैठकर बात करने, नहीं, नहीं, वो बात करे जो करने हो मैं नहीं करूँगा, वो अपनी अपने हिसाब से करने वाले थे। और स्वामी जी स्वामी जी है तो उसे मतलब वो किसी की सुनने वाले इंडिपेंडेंट थिंकर है आदमी, इंडिपेंडेंट थिंकर और आइडियोलॉजिकली थिंकिंग है, इनका कोई ऐसा नहीं है कि, लेकिन काफ़ी अच्छा विद्वान आदमी रहे। चाइना
अभी आपके संपर्क में है?
है, चाइना इकोनॉमी के एक्सपर्ट रहे। मैं जब गया दिल्ली तो मैं मिला था इनको, इनकी श्रीमती जी को, गुजराती पारसी बहन है हमारी, तो मैं गया, चाय पिया, नाश्ता किया इनके यहाँ। ये अभी चार पाँच महीने पहले, अभी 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 आए, अभी अभी आए।
सेवेंटी सेवन में। अच्छा, आप अभी का बता रहे हैं।
और इन्होंने कहा कि आपको नई पार्टी करेंगे तो मैं आपके प्रचार के लिए भी आऊँगा।
अच्छा।
मैंने बोला बीजेपी करें, बीजेपी छोड़िए मैं आऊँगा। <laughs> ऐसा मतलब बिल्कुल ओपन आदमी है,
पर सांसद तो वो भाजपा के हैं,
है ना। और सबसे ज़्यादा क्रिटिक भी वो भाजपा के ही कर रहे हैं।
हाँ।
उसमें तो ओपन आदमी है, जो मानता है वो कहता है, इसमें कोई गलत बात नहीं है। और मतलब अटल जी आडवाणी जी किसी की सुनने वाले नहीं थे वो, और रियली इंडिपेंडेंट थिंकिंग करने वाले थे। ठीक है, अपनी आइडियोलॉजी होती है, कोई पार्टी माने न माने अलग बात है, लेकिन वो रखते थे कि ये करो, dos and don'ts like that, किसी को ज़्यादा अहमियत नहीं देते थे।
आपकी एक बुलेट थी बड़ी मशहूर, जिस पे आप बैठ के चला करते थे, तो उस पे स्वामी भी घूमे हैं आपके पीछे पीछे Gujarat में?
नहीं, स्वामी जी नहीं घूमे।
बैठ
मेरी बुलेट में, मैं जब एनसीसी में था वारंट ऑफिसर की पोस्ट के ऊपर, तो BSA British arms company की एक ना, वो बुलेट वही से आती थी।
तब बाहर से आती थी
हाँ, वो मैं चलाता था, काफ़ी अच्छा शौक था, ठक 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 ठक, मतलब करंट दिमाग में रहता है। और आप बिल्कुल आप टाइट, आदमी अपने आप टाइट रहता है।
करंट रहता है दिमाग में चलाते हुए। हाँ।
तो फिर मैं जब बीजेपी में आया तो हमारे वसंत भाई गजेंद्र गडकर जो जनरल सेक्रेटरी थे, मैंने कहा कि और व्हीकल ले आपको बुलेट दी जाए। मैं कहा अच्छा नहीं, नहीं मेरे को शौक है बुलेट का, बुलेट दीजिए, घूमने में बस में जाना इससे अच्छा है बुलेट में मैं जाऊँ। और वो बुलेट के पीछे मैंने रविंद्र वर्मा
हम्म।
इमरजेंसी में एक्टिविस्ट थे, बाद में जनता सरकार में वो वो श्रम मंत्री बने थे, लेबर मिनिस्टर। इनको मैं बुलेट के पीछे ले जाता था। और जॉर्ज फर्नांडीज और हमारे पटवारी साहब थे जो बाद में गवर्नर मद, मद्रास बने थे, बहुत भले, बहुत गांधीयन आदमी, बहुत आदमी, मतलब कोई था ही नहीं ऐसा कोई, क्या वो कहते थे, एलिगेशन था इनके ऊपर, बड़ौदा डायरेक्ट कुछ था ही नहीं, तो खड़ा किया हुआ कि इसमें कुछ नहीं था।
बड़ोदरा डायनामाइट केस के बारे में जानकारी
ये ये पटवारी प्रभुदास पटवारी साहब बिल्कुल प्योर गांधीयन, कभी मतलब हाँ इनके घर जाना आना मीटिंगें होती थी। जॉर्ज फर्नांडिस भी वही जाते थे, रविंद्र वर्मा भी वही मैं छोड़ आता था, हम भी वहीं जाते थे, लेकिन तो गांधीयन आदमी थे। और जॉर्ज तो आक्रामक थे, जब से थे तब से जॉर्ज मारो काटो जो भी करो, तो उसमें कैसे भी करो, करने में कोई डायनेमिट वाला मामला था ही नहीं। कोई डायनेमिट लेकर घूमता थोड़ा है, डायनेमिट तो डायनामाइट डायनामिट होता है, जो भी तोड़ना फोड़ना करना। लेकिन ये एक ये हो सकता है जॉर्ज ने एक प्लान किया हो कुछ करे, लेकिन प्रभुदास पटवारी इसमें इन्वॉल्व नहीं थे, इनका नाम भी इसमें डाला गया था बाद में, ये तो खड़ा किया था, ऐसा नहीं था, बहुत भले आदमी थे।
तो बापू जब पहली बार लोकसभा जीत के पहुँचे तब तो आपकी भी उम्र चालीस से कम थी, और क्या दिल्ली में कैसा माहौल था? मतलब बिल्कुल नया तजुर्बा होगा, आपको एकदम से लगता होगा कि यार ये तो बड़ा कमाल की चीज़ हो गई।
ये जो है ना, मैं जनसंघ की ओर से भी दिल्ली में मैं भाषण करने जाता था, मैं तिहाड़ जेल में भी पंद्रह दिन रहा हुआ, मतलब एजिटेशन के हिसाब से। तो दिल्ली नया नहीं था, और लोकसभा राज्यसभा में तो कहीं कंटेस्ट करने का सवाल नहीं था। पार्टी ने कहा, मोरारजी भाई Gujarat में उम्र में सबसे बड़े थे और मैं सबसे छोटा था, जनता पार्टी, विद इन जनता पार्टी उस समय सेवेंटी सेवन में, मैं भी मेरी उम्र थर्टी सेवन या ऐसा कुछ होगा।
हम्म।
लेकिन वहाँ जो माहौल देखा और माहौल देखने के बाद बहुत
एक आप बहुत यंग थे और लालू जी आए थे जीत के, वो भी बहुत यंग थे।
लालू लालू थे, रामविलास पासवान, लालू हम साथ में, और उस समय लालू जी और नीतीश कुमार में मुख्यमंत्री बनाना था, नीतीश कुमार को बनाए गए लालू को, तब से नीतीश कुमार, हाँ हाँ, लेकिन लालू उस समय भी ऐसे ही मतलब लंबी अपनी रखना ये करना, हाँ बोलने करने में तो वही करंट वाले थे।
नहीं वो तो फिर नब्बे की बात है, मैं सतहत्तर की बात कर रहा हूँ।
रामविलास पासवान जो इनका अशोका होटल में जाना आना, नए नए एमपी आए थे तो सरकारी होटल एक ही थी, और वहाँ से इनकी आँख लड़ गई लड़ गई, तो शादी भी दूसरी की, तो वही अशोका से जो रिसेप्शन बहन थी हमारी, इनसे साथ फिर शादी हुई, चिराग की मम्मी <laughs> तो, तो वो वो अशोका की मेहरबानी, अशोका होटल की।
हाँ। जी। जी जी।
नए नए गए तो अशोका को मतलब फाइव स्टार होटल बढ़िया,
तो आप सब लोग यंग एमपीज अशोका होटल खूब जाते थे।
मतलब कहीं जाना कहीं नज़दीक में तो वही अच्छी होटल थी, बाकी तो भवन थे सब, Gujarat भवन, महाराष्ट्र भवन, ये भवन वो भवन।
मतलब इतनी वो नहीं था, मतलब आप थ्री व्हीलर लेकर भी लोकसभा में जा सकते थे, मतलब पार्लियामेंट हाउस में रिक्शा थ्री व्हीलर लेकर भी।
तो आप बुलेट से जाते थे फिर?
नहीं, हम हम रिक्शा से गए कई बार। रिक्शा से हम पार्लियामेंट में पोर्च में उतरते, रिक्शा वाला चला जाता, पैसे देकर, कोई रोकता नहीं था। मतलब अंदर चलो तो भी कोई रोकता नहीं था। इतना ही सिक्योरिटी पूछता कौन है मेरे साथ है, चलो पंद्रह बीस बीस लोग लेकर पूरे घूमते थे सब पूरी लोग।
तब Gujarat में कौन देख रहा था बापू पार्टी को, जनसंघ को? आप तो नए थे, केशु बापा भी उतने उम्रदराज नहीं थे लेट सेवेंटीज में। Who was calling the shots? कौन फैसले ले रहा था कि ये लड़ेंगे यहाँ से, वो लड़ेंगे वहाँ?
देखिए केशु भाई जो थे वेरी इनोसेंट, बहुत सीधे भले आदमी, और कभी सोचा नहीं था कि भाई सरकार बनेगी ये वो है। हम सबसे ज़्यादा केशु भाई चीफ मिनिस्टर होंगे, Gujarat का भविष्य हमारा केशु भाई पटेल, ऐसा मैं भाषण करता था। और स्वतंत्र पार्टी में एक भाई काका करके थे, भाई काका पटेल, इनकी जो डेफिनेशन थी पार्टी की, पक्ष, Patel plus Kshatriya is equal to पक्ष, पार्टी। Gujarat में पार्टी का मतलब क्या है, दो कम्युनिटी साथ में आ गई वो पार्टी। तो केशुभाई और हम हम क्षत्रिय रहे, केशुभाई पटेल रहे, तो पार्टी हमने बहुत जमाई।
पक्ष।
हाँ, पक्ष। और अब कभी दिल्ली का पार्लियामेंट्री बोर्ड या कभी किसी को कभी नहीं पूछा, अपने हिसाब से हम कैंडिडेट तय करते, अपने हिसाब से लोगों को लाते और ब्रांडेड लोग लाए जिसका सोशल रेपुटेशन हो। बीजेपी जो चली है ना, जो लोग हम लाए वो सब ब्रांडेड लोग, अच्छे परिवार के लोग, जिसकी सामाजिक प्रतिष्ठा हो, और सामाजिक प्रतिष्ठा वाले के लोग से समाज ने इनको सपोर्ट किया, वरना जनसंघ तो था ही नहीं यहाँ। और जनता पार्टी बनी जनसंघ में केशु भाई का जो चिमन भाई का आपने बताया, तो चिमन भाई पटेल डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर के लिए हक में नहीं थे, बोला नहीं मैंने बनाओ, मैंने चिमन, हाँ वो दोनों इकट्ठे, तो मैंने चिमन भाई को कहा कि कैसे भी केशु भाई को बनाओ वरना हम सपोर्ट नहीं करेंगे।
नवासी नब्बे में।
बोला मत करो। हमने बहुत कोशिश की। और जो बाबूभाई जसभाई की सरकार बनी वो चिमन भाई के सपोर्ट से बनी, और कम थी संख्या एम एल एस की। और बाबूभाई जसभाई की हमारी एक मीटिंग थी अहमदाबाद में, मीडिया को मालूम पड़ गया कि चिमन भाई का सपोर्ट लेने के लिए मीटिंग है, तो बाबूभाई वहीं से दीवार कूद कर भागे।
मुख्यमंत्री दीवार कूद के भागे।
हाँ हाँ वो भागे, वो बोला मीडिया को नहीं फेस करना है। मैंने फेस करो, कल तो करना होगा, पीछे से भागे हो। मैंने ऐसा नहीं करना चाहिए, मेरे को तो मैं तो नया था। और बाबूभाई जसभाई टाइम के इतने पंक्चुअल, टाइम के मतलब घड़ी की सुई और बाबूभाई, और रियली सिंपल मैन। सीएम बनने के बाद भी वो बस स्टैंड पर खड़े रहते।
हम्म।
लोग कहते हैं नहीं कि मैं बस में ही जाऊंगा, हाथ में झोली थैली, कपड़े की थैली, कभी सूटकेस वेट ऐसे नहीं, वेरी सिंपल मैन।
लंबा जिए, अच्छा जिए, रियल गांधीयन। और बाबू भाई इमरजेंसी में काफ़ी स्पिरिट वाले थे, काफ़ी लड़ो लड़ो लड़ो। और इमरजेंसी Gujarat में एक साल के बाद लगी, सेवेंटी फाइव में लगी। Gujarat में जनता पार्टी का जनता मोर्चा का शासन था बाबू भैया, तो एक साल चली। एक साल में दो जनसंघ के विधायक इधर से उधर हुए और सरकार गई। ये मैं जनसंघ की बात करता हूँ। पोरबंदर के थे हमारे एक वसंत जी ठकरार करके और पीसी पटेल दरियापुर अहमदाबाद का एमएलए था। दोनों ने इधर से उधर हुए और सरकार चली गई।
किसने किया था बापू वो पॉलिटिकल ऑपरेशन?
वो ऑपरेशन कांग्रेस ने किया था, कांग्रेस ने किया था सरकार निकालने के लिए। और उसमें कई लोग जो कि सरकार इमरजेंसी में तो नेचुरली फिर इंदिरा जी भी अपेक्षा करे कि सरकार निकालो कैसे भी, लेकिन नॉर्म्स वाले थे। इंदिरा जी जैसी भी रही लेकिन डेमोक्रेटिक इनके ब्लड में रहा, डेमोक्रेसी, लोकशाही। अगर डेमोक्रेसी इंदिरा गांधी में न होती तो इमरजेंसी उठाने का सवाल ही पैदा नहीं होता। इमरजेंसी उठाई, कई लोगों ने इनको कहा कि उठा लीजिए, और उठाने के बाद फिर इलेक्शन आया, इलेक्शन को पता है रिजल्ट क्या आया, लेकिन वो डीएनए में डेमोक्रेसी रही इसलिए वो मानी, नहीं मानती तो क्या करते, तो जेल में थे सब और कोई फर्क नहीं था पब्लिक को, कोई फर्क, आज जेल में रहो मरो जियो कोई फर्क नहीं है। वोट दिए लेकिन आप आपका क्या होगा तो नोबडी केयर्स कि क्या होगा।
Shankarsinh Vaghela की Narendra Modi से पहली बार मुलाकात कब हुई?
देखिए, हम आरएसएस का कोई फंक्शन होता था ना, उस समय हम आरएसएस कार्यालय में वो लोग बुलाते, वहाँ जाते, वहाँ बैठते करते, उस समय परिचय हमारा हुआ था।
ये आपके सांसद बनने से पहले की बात है?
अब पहले की बात है, पहले की बात है।
हम्म।
सांसद बनने के बाद तो कोई सवाल ही नहीं, सांसद बनने के बाद तो वो दिल्ली आते थे, मेरे यहाँ रहे। और एक मैं बात बताऊँ, जो इनके एजुकेशन के बारे में लोग जो कहते हैं और इनकी शादी के बारे में जो कहते हैं, तो let me put on record कि शादी हुई लेकिन he didn't enjoy the married life, इन्होंने लग्न जीवन अपना नहीं भोगा। दूसरा, मेरे यहाँ वो रहते भी थे, ज़्यादा दिलीप संघानी के उसमें रहते थे दिल्ली में, मेरे यहाँ भी आते थे, मूग खाते नाश्ता पड़े, कभी भी इनको जाना था चाइना में जो वहाँ तो मानसरोवर, तो भी हमने रेकमेंड करके इनको वो भी किया था, कैलाश मानसरोवर यात्रा, वो भी हमने कहीं तो जाओ हाँ, लेकिन वहाँ वो एक्सटर्नल बीए दिल्ली यूनिवर्सिटी में, ओपन यूनिवर्सिटी जो भी होगी, आम्बेडकर यूनिवर्सिटी होगी या जो भी होगी, पर याद नहीं है मेरे को, इसमें बाय कॉरस्पॉन्डेंट इन्होंने बीए के लिए दिल्ली यूनिवर्सिटी से, मैंने कहा करते क्या, मैं एक्सटर्नल बीए करता हूँ, तो बीए तक का मेरे को पता है, एमए का पता नहीं है, बीए का पता है।
कैलाश मानसरोवर की यात्रा के लिए गए थे जब नरेंद्र Modi.
और मैं जो एमए हुआ वो बिल्कुल इलेक्शन के दौरान मैं रात को पढ़ते पढ़ते, अहमदाबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का इलेक्शन था तो रात को पढ़ना, भाषण करना, सुबह मैं तो ये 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 दो बातें मैं ज़रूर कहूँगा कि बीए तक का तो मेरे को पता है। और ये बाद में परिचय में तो दिल्ली में आना जाना जो आपने सुनी होगी बात दो महिलाओं की, राजधानी में आना जाना जो भी है तो कूपे बुक करवाते थे हम, तो कोई ना कोई एक आदमी अंदर दो का एकोमोडेशन होता है। दोनों महिलाएं चक्कर काटती थी प्लेटफॉर्म पर। हमने कहा क्या है, बोले अहमदाबाद जाना है, हमारा इंटरव्यू है और हमारा आरएसी है या रिजर्वेशन नहीं है।
और आप और नरेंद्र भाई भी उसी ट्रेन से सफर करने वाले थे दिल्ली से अहमदाबाद।
हम हाँ हम दोनों साथ में थे, हम दोनों साथ में थे। नरेंद्र भाई प्रधानमंत्री नहीं बनते तो बात किसी को मालूम ही नहीं होती। <laughs> तो पीएम बने तो इनको हुआ कि चलो पीएम के साथ हम थे, तो बाद में बात भी हुई।
बाद में वो बात खुली।
तो ये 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 उस दिन हम दोनों साथ में थे,
तो आपने उन दोनों महिलाओं को अपनी बर्थ दे दी और आप लोग नीचे लेट गए।
अपने हाँ, अपने अपने ऊपर सो गए। तो वो तो अलग बात है, लेकिन ये ये संबंध हमारे कोई, देखिए आरएसएस में पारिवारिक संबंध होते थे, कोई पॉलिटिकल थिंकिंग, गंदा थिंकिंग, कॉन्स्पिरेसी, ऐसा कुछ होता नहीं था। तो बाद में शुरू हुआ सब।
जब शंकर सिंह वाघेला और नरेंद्र Modi के इतने अच्छे संबंध थे तो फिर आप लोग मुखालफत क्यों कर रहे थे उनकी बतौर संगठन मंत्री?
देखिए ये जो मामला है ना, <laughs> मुखालफत तो पार्टी के काम के हिसाब से होता है। आप अगर मालिक है और अगर ये हमारी बच्ची है वो ठीक नहीं है तो प्लीज़ आपको तो ब्रांड भी बना, कुछ करना भी है ना। तो उसमें जो था हमने लगा कि ये सेट नहीं होते, अपना आई अगर कैपिटल होगा।
थोड़ा उदाहरण से बताइए बापू।
देखिए ये जो मामला है ना, राजनीति में आने की वजह राजनीति में आरएसएस के प्रचारक तय करते हैं और वो तय करते हैं कि जिसका थोड़ा अट्रैक्शन होता है पॉलिटिक्स में वो आप जाओ। तो उस समय जो जगह खाली हुई तब किसी को लेना था तो हमने एक लालजी भी पटेल थे, खोड़ीदास नाम था इनका, इमरजेंसी में नाम इनका लालजी भी रखे थे, हम इनके लिए सोच रहे थे, लेकिन इन्होंने कहा कि इनको रखो। हमने कहा नहीं, यहाँ बेच कास्ट बेच चाहिए पटेल क्षत्रिय में।
किसने कहा? संघ ने कहा कि नरेंद्र भाई को रखो।
हाँ, अगर सुरेश राव केतकर जी ने रहा और मधुभी कुलकर्णी दूसरे प्रचारक थे, वो बिलो स्टैंडर्ड प्रचारक रहे, बिल्कुल जिसका प्रचारक शोभा नहीं देता ऐसा काम वो करते थे। वो सब इकट्ठे उन्होंने कहा कि इनको रखो, दो तीन महीने रखिए बाद में कहिए। अब ये जो कोई कहेगा तो जैसे हम पार्लियामेंट्री बोर्ड में बैठते, कोई सीट के ऊपर विवाद हो गया, बोला चेयर पर छोड़ दीजिए, तो आप थोड़ा ना कहेंगे, तो चेयर पर छोड़ना ही कि चेयर चेयर है। ऐसे ही कहा कि दो तीन महीने देखिए फिर कहिए। दो तीन महीने के बाद हम गए, गए तो हाँ हाँ मैं केशव ऐसे जितने सीनियर लोग थे, मैं काशीराम राणा, सुरेश रा, ये जो सुरेश मेहता, केशुभाई, सब लोग गए कि भाई ये हमको शूट नहीं होते, तीन महीने हुए।
हम मतलब कौन कौन? मेहता।
तो इनको तो पता था कि ये लोग आएंगे, इनको मिलेंगे और हमारे खिलाफ बात करेंगे, टाइम तो वहीं से लेना है आरएसएस कार्यालय से इनको मिलने का। तो इनको कहा गया कि मैं इसलिए पसंद नहीं हूँ कोई वो जो नाश्ता पानी करते, पैसे खराब करते, ये करते, मैं रोकता हूँ।
अब रोकता हूँ तो क्या संघ का कंट्रोल नहीं होना चाहिए बीजेपी पर? होना चाहिए। मैं रोकता हूँ, आप तय करिए, कंट्रोल रखना है तो मेरे को रखो।
ये नरेंद्र भाई ने कहा।
बिल्कुल ब्रीफ किया इनको। और ब्रीफ करने के बाद जब वो हम गए तो बोला और क्या हो सकता है, आप रखिए। फिर मेरे को बोला कर कहा कि आप अध्यक्ष है, जरा संभाल लीजिए। और तो इसे मैंडेटरी होता है, ये थोड़ी सी बात है जरा, हमारे अहमद में भी ऐसी बात कर थोड़ा सा देख लीजिए, मतलब कि इस मैंडेटरी थोड़ा नहीं होता है।
अच्छा, अहमद पटेल भी ऐसे ही बोलते थे आपको,
हाँ, वो ऐसा बोलते थे, थोड़ा जरा वो तो सोना नहीं होता, हंड्रेड परसेंट होता।
शंकर सिंह जी जरा देख लीजिएगा, मतलब देखना है।
हाँ देख लीजिए, मतलब वो हंड्रेड परसेंट देखना है एग्जैक्टली। तो ये ये भी आप संभाल लीजिए। अब आप संभाल लीजिए तो और क्या हो सकता है, यही है। ये जो है ना तो इस मैंडेटरी होता है, कहा रखिए। रखने के बाद फिर मैं जो कहता था इनको, कहा कि भाई आप सबका हिसाब से, इन्होंने कहा कि देखिए मैं अभी मेरा असली रूप नहीं देखा आपने, इन्होंने सिर्फ मेरे को बताया था, मैं रियल पर आऊँगा तो सब सीधे हो जाएंगे, ये फर्स्ट टाइम मैं आपको बताता हूँ।
ये नरेंद्र भाई ने आपसे कहा,
<laughs> बोला मैं ठीक हूँ तो ठीक हूँ, वरना मैं सबको ठीक कर दूंगा। मेरा वो तो वो लाइन में रहने वाले, मतलब वो सिस्टम के आदमी वो नहीं थे।
पर उनके समर्थक कहते हैं कि वो तो सिस्टम सही करना चाहते थे और आप लोग पुराने ढंग से चलाना चाहते थे।
चला है ना, कोई बात नहीं। देखिए सिस्टम, ये, ये पार्टी कैसे बनी, पार्टी में किसी का कंट्रीब्यूशन देखिए आप, पार्टी तो बनाने में जाना है, लोगों के घर जाना है, बैठना है, बैठाना है, लाना है, ये तो प्रोसेस है लंबा। और ये जो हुआ ना, इसमें हमने ना बोलने के बाद वो आए, आने के बाद फिर कौन बीच में आड़े आता है। और इतना ही नहीं, कहीं मिले हैं तो लोग आते हैं हमको नमस्ते कर, नमस्ते नमस्ते, इनको कोई नमस्ते नहीं करता। बुला कर कहते कि तुमने मेरे को क्यों नमस्ते नहीं किया। ये भी मैं पहली बार बताता हूँ, जो नहीं बताना चाहिए, लेकिन
जब आप पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष थे,
मैं पता नहीं मैं क्या था, लेकिन हो सकता है प्रत्येक अध्यक्ष होता जो भी हो, लेकिन मेरा कार्यकर्ताओं का लगाव इतना रहा, फैमिली अटैचमेंट, बिल्कुल कार्यकर्ता कभी हम उसका टिकट नहीं भी देते तो बोलता हमारे हक में नहीं दिया होगा, हमारे भले के लिए। क्योंकि ये जो मेंटालिटी के लिए मैं इंडिकेट करता हूँ ना, ऐसी कई बातें नहीं बतानी चाहिए, इसलिए बताता हूँ कि मेंटालिटी, ये लाल धागा है, इनके हाथ में काला होगा, वाई नोबडी नो, सिंपली ये फुल स्लीव है इनके हाथ में। हम पहले भी ऐसे पहनते थे, बाबू भी सरकार थी तब हम ऐसा ऐसा पहनते थे हम, फिर इन्होंने शुरू हमने छोड़ दिया आधी बाय वाला जो कुर्ता, तो ये ये फिर वो खाकी निकर होते, सफ़ेद निकर थी, इनके जूते वो होते, दूसरे जूते होते, दाढ़ी नहीं होती, दाढ़ी रखते। गुरुजी आते तो निकाल देते, आरएसएस के चीफ गुरुजी थे गोलवलकर, वो आते तो निकाल देते, वो डांट मारते थे, क्यों रखा है।
अच्छा, आप कह रहे हैं कि माधवराव सदाशिवराव गोलवलकर अपने प्रचारकों को दाढ़ी रखने से मना करते थे।
नहीं बोलो क्यों दाढ़ी रखा है, निकालो। तो वो आते तो वो निकाल देते थे।
तो गोलवलकर के आने के पहले Narendra Modi उसको,
<laughs> वो आने से पहले पता है आएंगे पूछेंगे तो अच्छा है पहले क्लीन शेव कर लो, <laughs> वो निकाल देते थे। लेकिन ये जो है ना कि मेरे को नमस्ते
तब तो देवरस साहब देख रहे थे पूरा जो राजनीतिक हिसाब किताब था,
नहीं, देखिए दो भाई थे देवरस, बड़े भाई छोटे, हाँ तो भावराव जी थे वो बीजेपी देखते थे, बड़े भाई संघ चालक थे, काफ़ी प्रैक्टिकल थे, लेकिन उनका तो रूटीन था, कोई स्पेशल नहीं था, रूटीन था, काफ़ी रूटीन था।
भाऊराव और बालाराव।
सुदर्शन जी बने जब संघ चालक, तब से गड़बड़ शुरू होना से, मतलब जो हुई तब से हुआ।
तब तो आप पार्टी छोड़ चुके थे।
आ, पता नहीं, मैं तो पार्टी तो 96 में थोड़ा
हाँ हाँ, राजेंद्र सिंह रज्जू भैया के बाद सुदर्शन जी बने अटल जी के समय में, तब तक तो आप छोड़ चुके थे ना पार्टी।
पता नहीं, लेकिन जब गड़बड़ हुई तो काफ़ी, मतलब गड़बड़ मतलब कंट्रोल, आरएसएस के प्रचारक का रोल,
शेषाद्री जी नहीं करते थे कंट्रोल
वो भी एवरेज थे, वो भी एवरेज थे, शेषाद्री भी एवरेज थे, और उस रज्जू भैया भी एवरेज थे। रज्जू भैया को तो मैं झंडे वाला मैं मिलता भी था, दुनिया भर की दवाई है खाते रहते थे, बोले क्यों खाते होते कि बीमार बीमार है। प्रोफेसर राजेंद्र सिंह जो नॉन महाराष्ट्रियन से बने थे पहले, हाँ अच्छे भले, बहुत भले आदमी थे।
पहले, ऐसे
लेकिन ये जो मामला रहा इसमें, ये आरएसएस प्रचारक सादगी, कहनी करनी कथनी करनी, आसमान जमीन का फर्क। ये जो है आरएसएस में आपको पावर हमारा साधन नहीं, साध्य नहीं है, साधन है। सत्ता, अब तो सत्ता ही साधन हो, साध्य हो गया। बीजेपी का साध्य सत्ता ही है, सादगी इतनी भी सादगी नहीं मिलती है। सब आरएसएस के लोगों में अभी तो फाइव स्टार कल्चर आ गया और लिफ्ट लग गई, एयर कंडीशन रूम लग गए, आना जाना फाइव स्टार होटल में ऐश करना वो करना। जो सेवा दल का रोल था 1930 में गांधी जी ने शुरू किया, उसके बाद वो रोल पावर आने के बाद सेवा दल का रोल पूरा होकर सेवा में लग गया। ये रोल मैं आरएसएस के स्वयंसेवक और प्रचारकों का देख रहा हूँ कि पॉलिटिकल पार्टी के ये नमस्ते करने में ये लोग लग गए। अभी भी
सब लोग कहेंगे कि बापू की वापसी नहीं हो पाई सत्ता में, इसलिए अपनी नाराज़गी जाहिर कर रहे हैं।
कहाँ सत्ता में?
आप भाजपा सत्ता में है, आप सत्ता में नहीं हैं, इसलिए लोग कहेंगे कि आप आलोचना कर रहे हैं।
नहीं नहीं सत्ता में देखिए, मैं सबसे let me let me मैं रिपीट कि जो पावर में आना ही नहीं है वो राजनीति करना है, कैंडिडेट नहीं बनना है, वहां से शुरू किया। और कुर्सी एक होती है, हमको पता है। और केशु भाई मुख्यमंत्री थे, हमने पूरी दुनिया में बताया कि केशु भाई आने वाले Gujarat का भविष्य केशु भाई है। कॉन्स्पिरेसी वहां तक कि केशु भाई का जब लीडर का वोट टेकिंग करना था मुख्यमंत्री एमएलए को कि ये हमारे मुख्यमंत्री हो, हाँ, तब वाजपेयी को सबको कहा गया कि मैं सीएम की उम्मीदवारी करने वाला हूं।
1995
मैं जानता ही नहीं था।
एमएलए भी वाजपेयी खुद आए, जसवंत सिंह जी ने मेरे को कहा कि आप केशुभाई के खिलाफ खड़े में नहीं, किसने बताया हमको कहा गया आपको नहीं। और कुछ गुंडे लोग बैठाए गए थे विधायक की जगह कि गड़बड़ न हो, गड़बड़ होनी ही नहीं थी। ये जो कॉन्स्पिरेसी
शंकर सिंह जी, जरा विस्तार से बताइए इस बात को। आप ये कह रहे हैं कि उन्नीस सौ पंचानवे में जब पहली दफ़ा Gujarat के विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी अपने दम पर स्पष्ट बहुमत हासिल करती है, तब विधायक दल के नेता जो बाय डिफ़ॉल्ट मुख्यमंत्री होते, आप कह रहे हैं कि शंकर सिंह वाघेला उस रेस में नहीं थे। उस समय के सभी अखबारों ने, सभी पत्र पत्रिकाओं ने यही लिखा कि विधायक दल में आपको बहुमत हासिल था और आपको पूरा भरोसा था कि आप सीएम बन जाएँगे, आपकी दावेदारी थी।
नहीं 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 नहीं, ये कोई कैसी नहीं दिखा होता, दावेदारी का सवाल ही पैदा नहीं होता। सपना में भी नहीं सोचा कि हम दावेदारी करेंगे, और मैंने नहीं पढ़ा कि कहीं लिखा है, ऐसा नहीं था। केशु भाई थी मुख्यमंत्री थे, इतना ही नहीं, मैं जब जनसंघ में था फुल टाइमर, जितने संगठन मंत्री थे, जूनागढ़ में एक मीटिंग थी, मैंने कहा कि मैं पावर देखना चाहता हूँ, मैं सत्ता देखना चाहता हूँ, मेरा पुत्र सत्ता देखे इसमें मैं सहमत नहीं हूँ। हाँ हाँ बिल्कुल, अगर आपने बनाई है ब्रांच, पॉलिटिकल ब्रांच बनाई है जनसंघ को कि हमारी ब्रांच ये पॉलिटिकल हमारी राजनीति वाला मामला ये जनसंघ वाले देखेंगे, तो पावर के लिए है, किसके लिए है? तो पावर, मैं पावर देखना चाहता हूँ, डजंट मीन्स कि मैं, मेरा पुत्र आया वो नहीं, मैं खुद देखना चाहता हूँ, doesn't mean me not individual party. अब इस पीरियड से जब हम काम करते थे और हम काम करते करते जब सरकार बनी तो केशु भाई और चिमन भाई थे, तब भी कुछ बन सकते थे, हम बनना ही होता तो। हमने कभी हमारी कोई असेंबली लोकसभा की सीट कभी नहीं देखी। हम जनसंघ के कैंडिडेट बने तब भी हमने तय नहीं किया कि हमारी सीट, कभी हमने हमारी वो नहीं किया हमारी सीट है ऐसी।
आप कह रहे हैं कि मैंने तय नहीं किया, आपके आलोचक कहते हैं कि शंकर सिंह अड़ गए कि मुझे संगठन का काम देखना है, मुझे राज्यसभा भेजो, जब आप 80 में लोकसभा हार गए उसके दो बरस के भीतर।
देखिए राज्यसभा का सवाल ही नहीं, राज्यसभा में तो कंपलसरी हमको कहा गया कि आप राज्यसभा के कैंडिडेट बनिए। बीजेपी के 18 लोग थे, 7-8 लोग रतुभाई अदानी की एक कांग्रेस पार्टी थी, इनके थे, दूसरे कुछ लोग थे, ऐसा करके 33 और 32 की फिगर पहुंचती थी और एमएलए के लिए 37 चाहिए। हमको कहा कि आप लड़िए, चिमन भाई हमारे सपोर्ट में थे, चिमन पटेल। उस समय 37 की जगह राज्यसभा में हमने 53 फर्स्ट प्रायोरिटी, 53 वोट एकड़ा फर्स्ट प्रायोरिटी राज्यसभा में रिकॉर्ड है, आज तक किसी का रिकॉर्ड नहीं टूटा। हम तो हमारी थी नहीं, कहा कि आप लड़िए, जैसे महसाणा में कहा गया ऐसे कहा गया कि जितना है ही नहीं।
ये उन्नीस सौ बयासी की बात है, चौरासी की।
84, 84 में, 84 में राज्यसभा में चिमन भाई पटेल का जो रहा इनका संबंध, और हमको कहा गया कि एमएलए दो पाँच हज़ार रुपये देकर एक करो, होता था उस समय। तो उस समय फिर ठीक वो अच्छा नहीं है।
क्या होता था जरा बताइए, दो हजार, दो पाँच हजार।
देखिए एमएलए एमएलए जो बिकते हैं ना, वो बिकते थे उस समय, भाव ज़्यादा नहीं था, पाँच हज़ार दस हज़ार तो बहुत हो गए।
जनता को तो सत्य पता होना चाहिए ना बापू। पाँच हज़ार में विधायक बिक जाते थे।
बिल, बिल्कुल विधायक अपने आप को एकड़ा का डिजाइन करता है, एकड़ा ऐसा करिए, एकड़ा रोमन करिए, एकड़ा गुजराती करिए, एकड़ा वो करिए। आइडेंटिफाई करना होता है आपको कि अपना एकड़ा दिया था, पैसे लिए तो वो सही वोट दिया नहीं दिया। ये चीज़ बताना अच्छा नहीं है डेमोक्रेसी में।
अच्छा फिर मिलाते थे जाके कि देखो हमने
मिला था, वरना पैसे कैसे उसको देना है, वो तो सही वोट दिया नहीं दिया। उसमें एकड़े के डिजाइन भी होती थी कि एकड़ा ऐसा करना वैसा करना। ये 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 फिफ्टी थ्री एकड़े मिले थे हमको, फिफ्टी थ्री।
तो पैसा तो बहुत खर्च हो गया होगा आपका विधायकों को मैनेज करने।
नहीं, क्या कोई मतलब देखिए, सबसे पहले हमारे देगाम के कांग्रेस के एमएलए थे, देगाम के, वो क्षत्रिय थे, शराब भी पीते थे। माधव सिंह भाई सोलंकी और गए भी कल जरा राज्यसभा का इलेक्शन है तो आपको, मैं क्षत्रिय हूँ, मेरा वोट शंकर सिंह वाघेला को जाएगा, बोलिए। और नशे में थे, गिलास था हाथ में, राठौड़ साहब थे,
पर यहाँ तो शराबबंदी है ना Gujarat में।
एमएलए पीते थे, मैं बताता हूँ ऑन रिकॉर्ड।
हाँ।
हाँ, इन्होंने हाथ में शराब पी लिया और कहा कि मैं शंकर सिंह वाघेला,
मुख्यमंत्री माधव सिंह सोलंकी के सामने।
सामने कहा कि मैं ये ये मैं शंकर सिंह वाघेला को वोट दूंगा, मैं क्षत्रिय हूँ। तो क्षत्रियइज्म चला।
हम्म।
और फिर जो चिमन भाई का रिलेशन रहा, इस हिसाब से जो गरीब एमएलए होंगे दो पाँच हज़ार, पाँच सात पाँच हज़ार ज़्यादा, इन्होंने मैनेज किया जो करना था वो। इसलिए
आपकी जानकारी में था।
वो चिमन भाई करने वाले थे, वो जानकारी थी। और इन्होंने कहा कि इनका एकड़ा देखना, ये एकड़ा ऐसा होगा, ये एकड़ा ऐसा होगा, ये तो एकड़े तो याद नहीं रहते, लेकिन साइकोलॉजी होता है कि उसने सही वोट दिया या नहीं दिया, ऐसा।
निशान का मिलान।
अगर ऐसा नहीं कि वो वो वोट फेल हो।
नहीं, वैलिड भी रहे, पर कैसे बनाना है ताकि पता चल जाए कि ये एसी का है।
हाँ हाँ, एग्जैक्टली, वैलिड वैलिड डिजाइन। हाँ, एकड़ा करना, रोमन एकड़ा करना, गुजराती एकड़ा करना, ऐसा करना, पीछे वाला ऐसा करना, ऊपर वाला ज़्यादा गोल करना, ऐसा <laughs> तो होता रहता है। देखिए, ये इधर राज्यसभा में भी बाहर हम गए। फिर गांधीनगर का इलेक्शन आया यहाँ लोकसभा का, वो भी कहा कि आप लड़िए, वो भी काफ़ी मार्जिन से जीते। इसलिए हमने कभी टिकट के लिए वो नहीं किया। हमारी हम हम गोधरा गए तो गोधरा भी मतलब ये ये
उन्नीस सौ नवासी में आप लड़े गांधीनगर। शंकर सिंह जी, आप अपने एक जवाब के क्रम में बता रहे थे कि विधायक ने शराब पीकर मुख्यमंत्री को चुनौती दी।
जी जी।
Gujarat में शराबबंदी को लेकर बड़े सवाल उठते हैं, आपके हिसाब से क्या होना चाहिए?
<laughs> देखिए, ये जो है ना, गांधी जी का Gujarat है, गांधी सरदार का Gujarat, मतलब गांधी जी शराबबंदी चाहते थे इसलिए यहाँ शराबबंदी। और मोरारजी भाई का Gujarat, पेशाब पीने वाले मोरारजी भाई का Gujarat शराबबंदी स्ट्रिक्टली। तब से Gujarat में महाराष्ट्र Gujarat अलग बनने के बाद भी Gujarat में शराबबंदी है, आर्टिफिशियल है। फर्ज कीजिए एक फुट जो लकीर होती है, ये महाराष्ट्र और ये Gujarat, आप एक कदम आगे जाएंगे तो महाराष्ट्र में वहाँ पी सकते, एक कदम इधर आए राजस्थान, एक कदम आगे जाएंगे पी सकते।
मध्य प्रदेश, राजस्थान, आप इतने Gujarat में दीव जाएंगे तो पी सकते हैं, दमन जाएंगे पी सकते, आबू जाएंगे पी सकते हैं। तो ये पॉलिसी कभी सक्सेस नहीं हो सकती और आर्टिफिशियल पॉलिसी है। इस पॉलिसी को छोड़कर मैं सीएम था तब मैंने होम में से निकालकर इसको एक्साइज का अलग नशाबंदी खाता है डिपार्टमेंट, उसमें डाला था। और कुलदीप शर्मा एक अच्छा अधिकारी था, उसके नीचे अलग पुलिस स्टेशन बनाए, ये ठीक करो।
तो आप शराबबंदी हटाने वाले थे,
हाँ, ड्यू कोर्स में हटाने वाला था।
फिर हटाया क्यों नहीं?
देखिए वो तो मेजोरिटी था ही नहीं उस समय, तो कांग्रेस वाले नाम आते कि मत मत हटाओ। और आज मैं पब्लिकली कहता हूँ कि मेहरबानी करके बचना है तो शराबबंदी हटाओ। ये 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 शराबबंदी करोड़ों रुपये का हिसाब किताब, मतलब more than fifteen twenty thousand crore. ये बीस हज़ार करोड़ आएंगे तो इसमें से मैं बच्चों को शिक्षा फ्री दे सकता हूँ कॉलेज तक, लाइक यूरोप अमेरिकन कंट्रीज पढ़ाओ, हेल्थ फ्री, कितना भी ऑपरेशन है don't worry, go ahead, no problem. ये दो मेन चीज़ें हैं जिसमें लोग दुखी होते हैं। और शराबबंदी है तो उसको कोई पब्लिकली पीना ज़रूरी नहीं है। आ लोग पीते तो है, आज आज सक्सेस नहीं पीते लोग, पीते पुलिस पकड़ती है, बूट लेकर मजा करते हैं, करोड़ों रुपए का कारोबार, और हर रोज तोड़ लगा करोड़ों का पकड़ा जाता है। तो ये अच्छा है कि शराब इस सिस्टम में डालो, साइंटिफिक सिस्टम में डालो। और जो पहले एक, एक शराबबंदी का परमिशन लेने वाला का एक फॉर्म आता था, इसमें शराबी का नाम, शराबी के, मैंने बोला नहीं शराबी नहीं होता है वो, परमिशन मांगने वाले का नाम लिखो, परमिशन मांगने वाले का पिता शराब
अच्छा, पहले वो पर्चा होता था शराबी का नाम, शराबी ने कौन सी शराब ली,
नहीं, दारूडिया, गुजराती शब्द दारूडिया है, दारूडिया का नाम दारूडिया का दारूडिया नहीं है, ये दारूडिया नहीं है।
दारूडिया का नाम।
तो ये, ये महिलाएं भी पीती है, पियो, आपका पर्सनल मामला है। सिगरेट पर लिखा होता है कि तो मैं ट्राइबल जो है Gujarat का, मोवे होते हैं, मोवे का शराब बहुत अच्छा होता है, ए वन, दुनिया का सबसे अच्छा शराब मोवे का होता है।
ट्राई किया है आपने?
मैंने पिया है, पिया, ट्राई किया है। लेकिन पब्लिक लाइफ में मोरारजी भी मैं, मैं याद करूँगा, इन्होंने कहा कि पब्लिक लाइफ में डबल स्टैंडर्ड नहीं जीना है, मतलब यहाँ मैं ना पीऊँ, अमेरिका में पीऊँ, नहीं, यहाँ नहीं तो अमेरिका में भी नहीं, मतलब मैंने बंद कर दिया। पब्लिक लाइफ में आया तो बियर भी नहीं, मैं मैंने वोडका भी पिया है और ये मोवे का तो बहुत पिया है, और पीने के बाद अच्छा लगता है। <laughs> लेकिन ये जो है ना अच्छा नहीं है। मेरे परिवार में भी हमारा दामाद भी होगा तो हमारे घर में शराब नहीं, गेट आउट बाहर, सगा संबंधी भी पीते गेट आउट। तो इतना स्ट्रिक्ट में हूँ। तो इस हिसाब से ये जो पैसे आएंगे उसमें Gujarat की जनता का भला होगा और बदमाशी नहीं होगी। सिगरेट के ऊपर लिखा है, लिखा आप, और ट्राइबल जो है ना वो सुखी होंगे, वो अपना अपना डिस्ट्री होगी, गवर्नमेंट उसको सुपरविजन करेगी। बॉटल के ऊपर लिखा होगा क्या है, कितना कंटेंट है, क्या है, कौन सा चीज़ है। आप शराब आप राइस से निकालो, आप गुड़ से निकालो, शुगर से निकालो, वो इससे इससे निकालो, महुए से निकालो, जो भी उसका ऊपर लिखो क्या है और क्या फ़ायदा होगा, कीमत क्या होगी, सरकार सुपरविजन करे और ग्रेजुएट ट्राइबल लोगों को इसकी परमिशन मिले। सौराष्ट्र में भी उसको ओबीसी गरीब लड़के लड़कियाँ जो ग्रेजुएट हो, सरकार लोन दे और इनको डिस्टिलरी की सुविधा दे वहाँ। तो ये रास्ता है। इसमें अमूल अमूल के ऊपर लिखा होता है बॉटल के ऊपर दूध कितना फैट है क्या है, इसे दारू के ऊपर लिखो। इसमें आर्टिफिशियल कंट्रोल करने से लोग सुखी नहीं होंगे। ये पैसे आएंगे, इससे Gujarat रियली एजुकेशन और हेल्थ में इंडिपेंडेंट होगा, महंगाई चली जाएगी।
अच्छा ये बताइए बापू, कई लोगों ने कहा कि Gujarat में बीजेपी में दो मत थे इस चीज़ को लेकर कि जो विधानसभा का चुनाव लड़ना है वो जनता दल के साथ एक टैक्टिकल अलायंस में लड़ना है या अपने दम पे सब सीटों पर लड़ना है उन्नीस सौ नवासी नब्बे में।
देखिए उस समय तो जनता दल के साथ बैठकर लड़ने का सोचा था, लेकिन इंडिपेंडेंट लड़े, चिमन भाई अलग लड़े, हम अलग लड़े, बाद में इकट्ठा हुआ। बाद में जनता दल और मतलब बीजेपी जनसंघ जो भी है उस समय इकट्ठे वाह बाद में हुए।
भारतीय जनता पार्टी थी। पर लोगों ने कहा कि चिमन भाई को ये अंदाज़ा था कि विधायक जिसके ज़्यादा जीत के आएंगे सीएम पर दांव उसी का रहेगा, इसलिए उन्होंने आपके कुछ कैंडिडेट्स को निपटवा दिया अपने रसूख का इस्तेमाल करके।
ऐसा नहीं है, देखिए चिमन भाई के ही विधायक ज़्यादा थे,
वो तो इसलिए थे क्योंकि जब सीटें बराबर पे टैक्टिकल अलायंस हुआ, आपके टैक्टिकल अलायंस मतलब औपचारिक नहीं किया लेकिन अनौपचारिक तौर पर राजस्थान में, उत्तर प्रदेश में, बिहार में, Gujarat में कि अच्छा यहाँ आप लड़ लो, यहाँ हम लड़ लो, यहाँ फ्रेंडली फाइट कर लेते हैं इतनी सीटों पे।
अलायंस नहीं हुआ, नहीं नहीं नहीं, देखिए मैं इतना बताऊंगा, हम राजनीति में जो भी है क्लियर कट होते हैं, कभी डबल स्टैंडर्ड नहीं किया, जो किया पब्लिकली किया, और पब्लिकली करने में अभी ये करो वहाँ वो करो नहीं, जो कार्यकर्ता के साथ कभी चीटिंग नहीं किया, पब्लिक के साथ भी चीटिंग नहीं किया, झूठा भाषण नहीं किया, गलत प्रॉमिसेस भी नहीं दिए, जो भी कहा खुलेआम कहा, इसमें कभी ये गड़बड़ नहीं हुई। बीजेपी में कोई विद इन पार्टी पॉलिटिक्स, जिसको डर्टी पॉलिटिक्स कहते हैं ना, हम जब थे और जहाँ भी है वहाँ डर्टी पॉलिटिक्स होता है, वहाँ हम दूर रहते हैं। No dirty politics. Politics is a political science है, ये गंदा शास्त्र नहीं है। साइंस कभी गंदा नहीं होता, लोग गंदे होते हैं जो शास्त्र को गंदा करते हैं, इसलिए गंदे लोग तो सब जगह होते हैं, इसमें से बचना है।
तो आप लोगों को लेकिन बड़ा झटका तो लगा होगा कि चिमन भाई हमारे साथ सरकार चला रहे थे, अब कांग्रेस की गोद में जाके बैठ गए।
ठीक है, देखिए चिमन भाई चिमन भाई थे, कोई बड़ी बात नहीं थी।
बताइए जरा चिमन भाई के बारे में भी बताइए।
लेकिन देखिए चिमन भाई जो थे ना, वो वो रियली वर्कर थे, एम्बिशियस थे और सिस्टम के खिलाफ लड़ने वाले थे। अभी आप फर्ज कीजिए कि 72 में घनश्याम ओझा तो मंत्री थे वहाँ, स्टेट मिनिस्टर भारत सरकार के, इंदिरा जी ने इनको यहाँ भेजा, कोई मतलब नहीं था। Ghanshyam Oza is was not administrator, बहुत भले आदमी थे, मुख्यमंत्री का सवाल ही पैदा नहीं होता। इनको देखिए, जो मैं मेरिट्स और लॉयल्टी, वफादारी, मैं पब्लिकली कहता हूँ कि भी वफादारी मिस्टर मिसिस में भी कभी वफादारी नहीं होती है, तो पार्टी में कहाँ वफादारी होगी, ये मेरा प्योर आदमी है, ये नहीं होता है। लेकिन वफादारी में मेरिट्स का मर्डर होता है, मेरिट्स मर जाता है।
अच्छा, लॉयल्टी के चक्कर में मेरिट की अनदेखी होती है।
लॉयल्टी जो भी चाहता है, लॉयल्टी मिस्टर मिसिस से चाहेगा, मिसिस मिस्टर, उसका मर्डर होता है। लॉयल्टी में मेरिट्स मर जाते हैं। वर्कर सही है तो वो अगर अगर मेरिट्स वाला है और किसी को पसंद नहीं है तो उसको पूरा करता उसमें सब पॉलिटिशियन, काफ़ी पॉलिटिशियन इंक्लूडिंग मोरारजी भाई, सब आ गए इसमें। चिमन भाई मेरिट्स के लिए थे, मुख्यमंत्री किसी को बनाना है, मेरिट्स में चिमन भाई को बनाना चाहिए था, नहीं बनाए, नहीं बनाए, इसमें हुआ। कौन सी लॉयल्टी? अगर जो दम वाला आदमी होगा तो लॉयल नहीं होगा, गलत बात से वो सहमत नहीं होगा।
तो घनश्याम भाई ओझा आ गए, इसीलिए फिर वो निकल लिए।
ऐसे भले आदमी थे, कुछ नहीं तो चिमन भाई को लगा कि what is this, ये क्या है, और बात भी सही थी। और एडमिनिस्ट्रेटर चिमन भाई अच्छे रहे, एबल डिसीजन फटाफट लेने वाले आदमी, लोगों में इजी अवेलेबल आदमी।
आप कह रहे हैं अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर रहे, इसी Gujarat में चिमन चोर के नारे लगते थे,
देखिए चिमन चोर को नारे बनाए गए हैं,
आप ही लोगों ने बनाए थे।
वो बनाए जिसने भी बनाए थे वो बनाने वाले भी होते हैं तो अपने आप बन जाते हैं। चिमन भाई एक्चुअली वॉज नॉट चोर। चिमन भाई ने देखिए, मैं पहली हमको गाड़ी लेनी थी जनसंघ में से, तो फियाट, फियाट प्रीमियम में मिलती थी, तो हमारे एक गाभाजी ठाकुर थे, इनके पास टैक्सी का लाइसेंस था, तो हमने फियाट टैक्सी कोटा में चिमन भाई से रिक्वेस्ट करके हमने लिया। और चिमन भाई जो थे वो ऑपोजिट पार्टी होने के बाद भी अगर आपको पार्टी के लिए करना है तो मैं सैंक्शन करता हूँ। चिमन भाई अगर कहीं कहीं गड़बड़ होती है तो शेयरिंग करते थे, कोई भी इंडस्ट्री वाला आता है कि तुम्हारी गड़बड़ है, ऑपोजिशन वाले उठाएंगे तो मेरे को ध्यान रखता है, इनका भी ध्यान रखो। ये he was that kind of practical man.
Shankar Singh ये बता रहे हैं कि कोई उद्योगपति आता था, गड़बड़ होती थी तो वो कहते थे चिमन भाई हमारा ध्यान रखो, मतलब हमको भी चंदा दो और विपक्षी तुम्हारा मुद्दा ना उठाएं इसलिए इनको भी चंदा दो,
हाँ बिल्कुल, हाँ एग्जैक्ट बिल्कुल। वो कहता था कि ध्यान रखो वरना गड़बड़ करेंगे तो मैं जवाब नहीं दे पाऊंगा, इनको भी संभालो।
सबको मैनेज करो।
ये स्पोर्ट्समैन स्पिरिट जिसको कहते हैं, ये चिमन भाई में थी।
अच्छा,
बहुत कम लोग ऐसे प्रैक्टिकल होते हैं, लेकिन वो बो, बो, बोलने वाला बोलेगा नहीं क्योंकि उसको तो आ गया <laughs> मामला।
जो विपक्ष का भी ध्यान रखें।
वो बोला साहब मत करना, तो आप भी लीजिए। तो लेकिन भेजा चिमन भाई ने इनको, जाओ संभालो इनको। लेकिन ये जो है ना मामला, इसमें चिमन भाई ने जो किया वो एम एल एस को मिलकर किया। कोई एम एल एस को लालच नहीं होती उस समय, कमिटमेंट नहीं होता था तो मंत्री बनाए गए, इसमें सहमत हो आओ, इसलिए वो काफ़ी। लेकिन चोर तो इनको प्लानिंग से करवाया गया with in party, with in party Chiman Chiman भाई जिनको थे, इनमें जो एजिटेशन था एलडी हॉस्टल छोकराओं का, स्टूडेंट्स का, वो फिर ज़्यादा करवाया गया, स्टूडेंट ने लीड लिया और इसमें हाँ एल डी फिर हाँ, फिर चिमन भाई के गधे को ऊपर बैठा हो, चिमन चोर, गधे के ऊपर लिखो चिमन चोर, मैं गधा हूँ, लाइक that.
हम्म, एलडी इंजीनियरिंग कॉलेज वाला मेस वाला जो प्रोटेस्ट हुआ,
लेकिन वो विद इन पार्टी था, बाहर वाले तो बाय the way student आ गए। प्लानिंग था पूरा पार्टी का, अंदर के लोगों का।
और बैकिंग थी जनसंघ के नेताओं की, जिसमें शंकर सिंह वाघेला भी शामिल थे।
वो थे, हम नहीं थे, हम तो लगे थे उसमें, लेकिन पार्टी के हिसाब से, व्यक्तिगत चिमन के हिसाब से नहीं, पार्टी के हिसाब से। लेकिन वो इनके जाने के बाद फिर जो इमरजेंसी का मामला 74 में शुरू हुआ ये, इसमें से मोरारजी भाई और ये इसमें ये मामला हुआ। ये सब बेस जो है वो 74 का 75 6 से हाँ 75 में जो इमरजेंसी लगी वो चिमन भाई का ये जो उसमें बेस रहा कि
फिर बाबू भाई जसभाई पटेल की सरकार आ गई थी। जिस दिन नतीजा आया 12 तारीख को, उसी दिन, जिस दिन कोर्ट का नतीजा, उसी दिन Gujarat का नतीजा आया था विधानसभा का।
हाँ और बहुमत आया यहाँ और ये उसमें बच गई है सरकार, लेकिन एक साल बची, ज़्यादा नहीं बची।
हम्म।
और वो भी बीजेपी के दो लोग निकम्मे नहीं।
हाँ वो आपने बताया था। अच्छा बापू, अब उन्नीस सौ पंचानवे में आते हैं। आप उन्नीस सौ नवासी में पहली मर्तबा गांधीनगर से लोकसभा का चुनाव लड़ते हैं और बड़े अंतर से जीतते हैं।
हम्म।
उन्नीस सौ इक्यानवे में आप लाल कृष्ण आडवाणी के लिए वो सीट खाली करके गोधरा चले जाते हैं।
मेरी इंप्रेशन अटल जी की है, आई मे बी रॉन्ग, लेकिन आपके पास
अटल जी बापू लड़े थे उन्नीस सौ छियानवे में। आडवाणी जी ने जब
मैं मैं नहीं मैं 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 मैंने ये वर्किंग कमेटी में बात हुई कि वाजपेयी जी कहाँ लड़ेंगे।
हम्म
माधवराव जी का एपिसोड हुआ माधवराव सिंधिया का ग्वालियर में।
वो चौरासी में हुआ।
उस समय हमने कहा कि आप आइए गांधीनगर से आइए, किसी को नहीं कहना है। तो हमने कहा नहीं बात नहीं करेंगे, अटल जी आखिरी दिन आकर फॉर्म भरेंगे, आप गोधरा चला जाना। तो ये मेरे को अटल जी का याद है, आडवाणी जी का याद नहीं है। आई मे बी रॉन्ग, आपने आपने आप कहते हैं कि नहीं, लेकिन मैं मेरे को याद है तब तक ये बात
इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की वेबसाइट यही दिखा रही है बापू कि इक्यानवे में Advani ji नई दिल्ली से लड़े, गांधीनगर से लड़े।
हो सकता है, हो सकता है, हो सकता है, लेकिन I have to verify it.
नई दिल्ली में उन्होंने करीबी मुकाबले में राजेश खन्ना को हराया और यहाँ बड़े मार्जिन से जीते। फिर उन्होंने नई दिल्ली की सीट छोड़ दी। फिर बीजेपी ने वहां से चुनाव लड़ाया शत्रुघ्न सिन्हा को, और शत्रुघ्न सिन्हा राजेश खन्ना से चुनाव हार गए थे। राजेश खन्ना फिर उन्नीस सौ छियानवे में गांधीनगर से आके लड़े। इक्यानवे में वाजपेयी साहब लड़े थे लखनऊ और विदिशा से, दोनों सीटों से लड़े। फिर उन्होंने विदिशा की सीट छोड़ दी थी। छियानवे में चूंकि ये जो स्कैम सामने आया कथित जैन हवाला केस, तो उसमें माधव राव सिंधिया का नाम आया, आडवाणी जी का नाम।
बराबर, लेकिन what ever may be, मैं मैं थोड़ा डिफर होता हूँ, I have to verify it. आप कहते हैं बात सही होगी, लेकिन मैं मेरी मेमोरी जो कहती है वो अटल जी के लिए कहती है, आडवाणी जी के लिए नहीं कहती। उसके बाद या हमारा विजय पटेल आया जो स्पीकर थे, इनका लड़का, फिर आडवाणी जी आए।
विजय पटेल तो फिर वो 96 में जब सीट छोड़ी ना अटल जी ने, तब चुनाव लड़ा उन्होंने।
हाँ, वो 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 जो भी छोड़ा होगा, लेकिन अटल जी ने छोड़ी, उसके बाद वो लड़ा।
अच्छा एक बात बताइए, उन्नीस सौ इक्यानवे में आप लोगों ने दीपिका चिखलिया को चुनाव लड़वाया था वडोदरा से, जो
देखिए ये जो है ना, मैं मैं जो मैं मैं साउथ की impression, south India, MGR, Karunanidhi, ये वो, फिर आंध्र वाले रामाराव जी, तब से मेरे को एक इम्प्रेशन थी कि लोग इम्प्रेस होते हैं सेलिब्रिटीज से।
उसके पीछे क्या रणनीति थी? रामायण के किरदारों को चुनाव में टिकट।
उस समय रामायण की माहौल था, रामायण लोग घर पर देखते थे।
बहुत।
तब फिर हमने कहा कि भाई क्या करेंगे, तो मेरे को कहा गया कि आप ढूंढिए कैंडिडेट। हम गए एक पाटन सीट लोकसभा की शेड्यूल कास्ट की थी, एक क्रिकेटर था और एक हमारे कनोडिया थे, कनोडिया के पिताजी थे।
अरविंद त्रिवेदी भी तो लड़े थे जो रावण बने थे।
तीन लोग हम ले आए। हम लंकेश को सुरेंद्रनगर सीट पर रावण त्रिवेदी, अरविंद त्रिवेदी, इन्होंने को सुरेंद्रनगर दिया।
हम्म अरविंद त्रिवेदी।
दीपिका को मैंने कहा कि तुम्हारा रिलेशन क्या है वडोदरा से, मैं छोटी थी तब पढ़ती थी, अब छोटी का अब सीता हो बहुत बहुत बात हो गई है, तो वो सीता के हाँ हाँ मैंने ये सांता क्रूज में जो था वही दीपिका, मैं इनके घर भी गया हूँ।
तो आपने जाके इनसे मुंबई में सबसे बात की? ये लोग कहाँ रहते थे तब?
ऐसे ये लोग है चिखली के, चिखली के बस
इसीलिए उनका नाम दीपिका चिखलिया है।
चिखलिया तो रहा उस समय, अब तो टोपी वाला हो गया, टोपी वाला भी गुजराती रहा, लेकिन ये चिखलिया चिखली के रहे इसलिए उसके पिताजी और वो, तो वो सीता का रोल के हिसाब से हमने कहा कि जय सिया राम जय सिया राम करना।
हाँ, अब तो वो टोपी वाला हो गया।
पहले इनके लिए गोधरा सोचा था, लेकिन मैं गोधरा का मेरा हुआ तो मैं गोधरा, ये बड़ौदा, ये ये और जो हमारे थे महेश कनोडिया, अच्छा गाने वाले थे, बीस आवाज़ों में गाते थे, बीस आवाज़ों में गाते थे। महेश कनोडिया वो पाटन से एक क्रिकेटर था, उसको लाना था और इसको तो मैं
कौन सा क्रिकेटर था जिसके लिए ट्राई कर रहे थे आप लोग?
वो सौराष्ट्र का था, सौराष्ट्र का नाम भूल गया, सौराष्ट्र का था, मैं नाम भूल गया अभी याद नहीं आता।
करसन घावरी?
आकर्षण घावड़ी, करसन घावड़ी, उसको बनाना था। नरेंद्र भाई की इच्छा इनकी थी, लेकिन मेरी इच्छा एक कनोडिया की थी, क्योंकि लोकल था ये वो।
नरेंद्र भाई चाह रहे थे कि करसन घावरी आए।
हाँ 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 उस समय, लेकिन मेरी इच्छा पाटन, पाटन, लेकिन ये नरेश कनोडिया पाटन के ये, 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 महेश भाई, और गाते थे अच्छा।
कौन सी सीट से चाह रहे थे आप लोग? पाटन से।
इनको लोकसभा में प्रश्न आया महेश कनोडिया का, और वाजपेयी जी थे और देखा कि स्पीकर अभी बोलेगा महेश कनोडिया, मेरे को बुलाया, क्या वो प्रश्न पूछे तो वो आवाज में पूछे, वो महिला की आवाज में नहीं।
जो अलग अलग आवाज में गाते हैं वो ना करें।
वाजपेयी ने कहा कि वो प्रश्न पूछे तो महिला की आवाज में न पूछे, मर्दाना आवाज में पूछे।
हम्म।
ऐसे बोला कर मेरे को कहा कि महेश भाई का प्रश्न आया तो बोला जोर से वो पूछे। <laughs> ये तो बाई में याद आया मेरे को। इसलिए सीता ये, फिर उपेंद्र त्रिवेदी था, उसको भी हमने कहा तू राजनीति में आओ।
हम्म।
अरविंद त्रिवेदी का छोटा भाई, वो भी अच्छा पॉपुलर एक्टर रहा Gujarat में, गुजराती पिक्चरों में, वो भी इंडिपेंडेंट जीतता रहा, कांग्रेस में भी जीतता रहा, बिलोड़ा साबरकांठा जहाँ इसका नेटिव थी वहाँ।
हम्म।
तो ये जो होता है ना, वो लोगों को इजीली इस पार्टी में लाने के लिए इजी पड़ता है, लेकिन पब्लिक लाइफ के लिए अच्छा नहीं है। कोई कोई आएगी सेलिब्रिटी तो लोगों को पछतावा है। गोविंदा आया, हाँ बिल्कुल पछतावा है।
आपको भी पछतावा है?
राम नायक हार गए, गोविंदा आया, सीता आई हमारी एमपी बनी, लोगों को कोई मतलब नहीं। ये नहीं होना चाहिए।
तो आप ये कह रहे हैं कि दीपिका चिखलिया बतौर सांसद सक्रिय नहीं रही वडोदरा में,
कोई सवाल नहीं होता है इनका, इनकी दुनिया है ही नहीं है। इनकी दुनिया लोगों को चीटिंग करने के लिए पार्टी इनको पसंद करती है कि वोटर इनकी इंप्रेशन में आए, वोट दे, बाद में वोटर का जो भी होना है।
इसीलिए एक्टर एक्ट्रेसेस को लाते हैं।
ये अच्छा नहीं, इसलिए मेरे को ये ये पछतावा होता है कि गलत अट्रैक्शन से लोगों को साथ नोइंगली आप चीटिंग कर, नोइंगली कि कल कुछ होने वाला नहीं है, ये कभी कोई नहीं आएगा। अभी परेश रावल था अहमदाबाद के, सारा पैदल कोई तो कहाँ जाएगा, कैसे जाएगा, और जाएगा तो लोग इकट्ठे हो जाएंगे, सिक्योरिटी उसकी उसमें टाइम पास करेगी, मतलब इजीली अवेलेबल नहीं होता है आदमी। सेलिब्रिटी कभी भी किसी को इजीली अवेलेबल नहीं होता है, कोई भी। हम्म।
चलिए अब आते हैं उन्नीस सौ पंचानवे पर। आपने कह दिया मेरी कोई दावेदारी नहीं थी, केशुभाई पटेल मुख्यमंत्री बन गए, फिर किस बात की नाराजगी थी?
देखिए होता क्या है, ये रियलिटी और मिथ में बहुत फर्क होता है। हम जितने M L A one twenty one आए थे बीजेपी के थे, अभी जो उस समय मैंने भाषण किया था कि बंगाल में ज्योति बसु सत्रह साल तक सीएम रहे, केशु भाई आप भी पूर्व की पट्टी हमारी ट्राइबल गरीब लोग हैं, तो ये सूर्योदय हुआ, ये हुआ ऐसे, तो ये इसमें गरीबों का ध्यान रखेंगे तो आप भी पंद्रह सत्रह साल मुख्यमंत्री रह सकते हैं। ये हमारा भाषण था इनके मुख्यमंत्री के बारे में। अगर पंद्रह सत्रह साल तक केशुभाई मुख्यमंत्री रहे, वो बात करने वाला आदमी पाँच छः महीने में कैसे कहेगा केशुभाई नहीं होने चाहिए। लेकिन ये जो पावर आई और पावर का फिर कब्जा मुख्यमंत्री का, मेरा एक हर्षद ब्रह्मभट्ट था, मेरा पीए था, मैंने केशुभाई को दिया था कि आप रखो काम में आएगा, हर्षद ब्रह्मभट्ट, उसको निकाला गया कि इसको निकालो क्योंकि सब बातें बापू को कह देता होगा।
हर्षद ब्रह्मभट्ट।
तो ये जो थी टीम, जो जो एंटी शंकर सिंह बन गई है, जो ये होंगे तो हमारा नंबर कभी नहीं लगेगा। तो केशु भाई का एंटी चैम्बर का कब्जा कर लिया इन्होंने। इसमें प्रवीण तोगड़िया भी आ गए और बाकी के ये भी लोग आ गए। और केशु भाई को कहा गया कि बापू को नज़दीक मत रखिए, आपकी और इनकी पेरिटी होगी तो लोग इनको पसंद करेंगे, इनसे दूर रहिए। और केशु भाई का पूरा कब्जा, जिस घर में हम कभी भी जाते आते थे कोई प्रॉब्लम नहीं था। हमारी बहन जी, इनकी श्रीमती जी लीला बहन इतनी अच्छी दाल बनाती थी, हम सब लोग खाते वही, कोई विदाउट रिजर्वेशन, पारिवारिक मामला। वो भैंस रखते थे अपने यहाँ, तो अगर घास नहीं होता तो मेरे पिताजी इनको जाकर घास देने, इतना पारिवारिक मामला। वो केशु भाई मुख्यमंत्री के बाद जिन लोगों के कब्जे में एंटी चैम्बर में बैठने वाले, टिफिन खाने वाले लोगों के कब्जे में आ गए, स्टाफ पुराना हटा दिया जानबूझकर क्योंकि मेरे को इंफॉर्मेशन न मिले। वो अपॉइंटमेंट के लिए फिर मिलना है तो नहीं मिलना है, सुबह आठ नौ बजे उठना है, दस बजे तक तैयार होना है, ग्यारह बजे ऑफिस जाना है, डेढ़ बजे वापस आना है, खाना है, सोना है, ऑफिस जाना है, नथिंग, नो पब्लिक बिजनेस। अगर आप बीइंग का सीएम किसी को मिलेंगे नहीं, इंक्लूडिंग मी, इश्यू दूसरे नहीं थे, वाजपेयी जी सही कहते थे, वाजपेयी ने कहा कोई इश्यू था ही नहीं सिवाय टाइम मैनेजमेंट का। तो अगर आप आप कहेंगे कि ये ये घर जो हमने बनाया, पार्टी जो हमने बनाई, पावर में लाए, तो पावर में कुर्सी एक होती है, हमको पता है, लेकिन एक कुर्सी में आपका भी हमारा भी उसमें हिस्सा है, हम भी इसमें भागीदार है। आप पावर में आए, इसमें हमारी भागीदारी है। हमने भी लोगों को प्रॉमिस दिए कि आपका ऐसा होगा वैसा होगा, तो गप्पे नहीं मारे हमने। अब आपके हाथ में इंप्लीमेंट करना है। अब आपको ये दीजिए, बिजली दीजिए, ये दीजिए, मिलिए पानी दीजिए, नौकरी दीजिए। अब उसमें बिना मीटिंग बात किए कैसे होगा? एमएलए जो है वो भी चाहे कि साहब ये हमारा काम है करिए। एमएलए को मिलना बंद, हमको मिलना बंद। जो घर में हर हफ्ते में साथ में खाना खाते थे वो हफ्तों तक एक कप चाय का भी नहीं रहा। कैसे पराया लगेगा हमको? ये कौन है ये लोग, है कौन, किसके कब्जे में है, क्यों हम दुश्मन है आपके? कुर्सी एक होती है हमको पता है, लेकिन अगर पब्लिक को रिजल्ट भी देना है तो मिलकर सुनना पड़ेगा बात। एमएलए एक दो नहीं, 121 में से 105 एमएलए विदाउट एनी कंडीशन हमारे कैंप में आए, आउट ऑफ 121, 105। और इनके प्रेशर से हमने किया, हमारा तो क्या था इसमें? एमएलए ने कहा कि आप कुछ करिए, हम तो मर जाएंगे, लोगों के बीच जा नहीं पाएंगे। लेकिन एमएलए को मुख्यमंत्री न मिले तो कैसे चलेगा जी? तो ये ये गड़बड़ ये रही।
आप उन्नीस सौ पंचानवे का विधानसभा चुनाव लड़ना चाहते थे, लोकसभा का सांसद होने के बावजूद, ताकि आपकी मुख्यमंत्री की दावेदारी मजबूत रहे।
नहीं, बिल्कुल नहीं, कोई सवाल ही पैदा नहीं, कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। देखिए, ये तो मैंने कहा कि हम लोकसभा में, राज्यसभा में अपने आप नहीं गए।
लेकिन नरेंद्र भाई ने बतौर संगठन मंत्री कह दिया कि सांसदों को विधायकी नहीं लड़नी चाहिए।
सेवेंटी सेवन में मैंने कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। देखिए, जब हम संसद पहले बने, इन्होंने कहा कि आप लड़िए कपड़वन से। कहाँ कपड़वन? पाँच लोग थे, जनसंघ के पाँच लोग, सात आठ लाख वोटर्स में से कितने लोग थे? पाँच। इसमें से हम कपड़वन गए। राज्यसभा में बाई में नहीं था कुछ। एटी नाइन में गांधीनगर कुछ नहीं था, आपका गांव गांधीनगर, आप लड़िए गांधीनगर, गांधीनगर लड़े। राज्यसभा आई तो लड़िए राज्यसभा में गए। कहाँ हमारी पसंदगी है? मतलब ये जो मामला है इनका, आपको कैंडिडेट बनना था, सीएम, कोई क्वेश्चन डज not arise.
एक तरफ मुख्यमंत्री केशुभाई पटेल और संगठन मंत्री नरेंद्र Modi, दूसरी तरफ शंकर सिंह वाघेला और प्रदेश अध्यक्ष कांशीराम राणा। वाघेला और राणा की शिकायत, हमारे कोटे के मंत्री नहीं बने, हमारे हिसाब से ट्रांसफर पोस्टिंग नहीं हो रही, ये इल्जाम लगा।
नहीं नहीं नहीं, देखिए मंत्री जो होते हैं तो मुख्यमंत्री किसी को भी बनाए। हमने कोई एमएलए को नहीं कहा कि इसको मंत्री बनाओ, इसको वो बनाओ, कभी हमने कैबिनेट में नहीं कहा। केशु भाई को ठीक लगे इनको बनाए, मिनिस्टर बनाना वो हमारे हाथ का काम नहीं था। Let CM to decide. अभी हमने कभी नहीं कहा इसको बनाओ इसको नहीं। और हमारे पराये लोग होते ही नहीं है। हमने हंड्रेड परसेंट मेरिट्स वाले के लोग थे। जब बीजेपी में टूटी बीजेपी, तब हमने कभी किसी को फोन तक नहीं किया कि हमारे साथ आओ। आज जिंदे हैं लोग, कभी हमने नहीं कहा कि हमारे साथ आओ।
आपने पूर्व मेयर डॉक्टर मुकुल Shah को पार्टी बचाओ सम्मेलन करने के लिए कहा था, आपके आशीर्वाद से,
इन्होंने खुद किया, मैंने नहीं किया। सबसे सबसे पहले बगावत किसी ने किया हो पार्टी के सामने तो मुकुल Shah था।
आपके आशीर्वाद से।
नहीं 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 नहीं, देखिए विभिन्न,
आप नाराज थे कि आडवाणी सोमनाथ से अहमदाबाद आए, आपसे मिले भी नहीं।
देखिए वो पता नहीं, लेकिन यात्रा के लिए ये जो आपने बताया ना, लोकसभा में इनर लॉबी में आडवाणी जी आए मेरे पास, बोला मैं एक यात्रा करना चाहता हूँ, किसी को बताना मत, <clears throat> Somnath से अयोध्या तक का, और कितने लोग इकट्ठे कर सकते हो, सोमनाथ से शुरू करना चाहता हूँ, कितने चाहिए आपको, दो दो पाँच हज़ार, दस हज़ार इकट्ठे होंगे। ये आडवाणी जी ने मेरे को बताया इनर लॉबी में, किसी को मत कहना। फिर वाजपेयी को कहे बिना मैं मैं नहीं, मैं मैं फिर अटल जी को मिला कि आडवाणी जी ऐसी यात्रा के लिए सोच रहे, बोला वाघ पर सवारी कर रहे। अटल जी के लफ्ज़ थे कि वाघ पर सवारी कर रहे, और उसके पहले कभी मैं अयोध्या नहीं गया, मैं अयोध्या कभी नहीं गया, बाद में मंत्री था तब गया, बाकी मैं बीजेपी में अयोध्या तक देखा भी नहीं था। ये पॉलिटिकल यात्रा थी बीजेपी को करने के लिए।
अटल जी ने आपसे कहा कि लालकृष्ण आडवाणी बाघ पर सवारी कर रहे हैं।
एग्जैक्टली ये अटल जी ने कहा कि ये क्या कर रहे हैं। अटल जी सहमत नहीं थे, अटल जी कहीं पर भी नहीं आए। इधर मेरे को कहा कि ठीक नहीं है, ठीक है जो है मेरे को कहा कि कहा करो जो करना है तो। और बहुत अच्छा, मतलब उस समय सोमनाथ में हम अध्यक्ष थे, हमने इतना टेक ऑफ दिया इनको Gujarat में, जो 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 टेक ऑफ से बियॉन्ड इमेजिनेशन। और उस समय हमने भाषण किया था कि एक कमल पूजा होती है, कमल पूजा मतलब पैर ऊंचा होगा और शिवलिंग के ऊपर कटारी चप्पू बांध कर वो झूलेगा आदमी और अपने मस्तक में से खून निकलेगा, वो शिवलिंग पर पड़ेगा, वो कमल पूजा होती है। हमने कहा कि भारतीय जनता पार्टी का निशान कमल है, हे भगवान शिव सोमनाथ, अगर आप हमारा सामने नहीं देखेंगे और ये नहीं करेंगे तो हम कमल पूजा करेंगे यहाँ, ऐसा मतलब भाषण में हमने कहा था उस समय। और वही प्रमोद महाजन थे इंचार्ज और कोई नहीं था। टेक ऑफ हमने दिए Gujarat में से बियॉन्ड इमेजिनेशन, और टेक ऑफ हुआ हुआ बिल्कुल टेक ऑफ हो गया पक्का।
Gujarat की यात्रा में तो नरेंद्र Modi थे प्रबंधक, उनकी तस्वीरें दिखती हैं रथ पे साथ में।
नहीं थे वो, मुरली गलत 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 बात है। मुरली मनोहर जोशी की यात्रा में वो थे, यहाँ
एकात्मता यात्रा में वो पूरे राष्ट्रीय संयोजक थे और सोमनाथ से अयोध्या वाली यात्रा में वो Gujarat लेग के संयोजक थे।
गलत बात है, गलत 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 गलत, झूठ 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 झूठ, hundred percent Pramod Mahajan was in charge,
वो तो नेशनल इंचार्ज थे, स्टेट इंचार्ज नहीं थे कोई।
सबका इंचार्ज वहीं से शुरू था वो। हाँ, वो कोई पार्टी होती है वहाँ, पार्टी का अध्यक्ष होगा वही इंचार्ज होगा स्टेट पार्टी का, कोई क्षेत्रीय जिला इंचार्ज प्रदेश ऐसा कुछ नहीं था। इंचार्ज था प्रमोद महाजन, इनको तय करना कहाँ जाना कैसे जाना क्या करना। और इनका ड्राइवर मुसलमान था, अयोध्या यात्रा वाला प्रमोद महाजन की ट्रक चलाता था, वो मुसलमान था।
अच्छा,
हाँ बिल्कुल।
चिमन भाई शुक्ला ने बड़ा बीच बचाव की कोशिश की थी। आडवाणी जी सुन नहीं रहे थे क्या आपकी? नाराजगी बहुत बढ़ गई थी केशु भाई सरकार के समय।
देखिए ये जो मामला,
चिमन भाई ने कहा पार्टी ज्वालामुखी बनी हुई है, चिमन भाई शुक्ला ने।
ये जो ये जो है ना, अगर अगर जो जो कच्चे दिमाग के लोग होते हैं वो जो बात कही जाती है आपके बारे में किसी को बताया गया कि ऐसे है, मैं क्या करता हूँ तीन को साथ में बैठाता हूँ, आप और जिसने कहा बताओ वहाँ हमारे बारे में क्या कहा गया आडवाणी जी को या आरएसएस वालों को या केशव भाई को, we do not know, कम से कम पूछो तो सही हमको।
आप कह रहे हैं do not know, पर सब लोग बोलते हैं कि शंकर सिंह का स्पाई नेटवर्क बड़ा मजबूत है, उनको पता रहता था कि मुख्यमंत्री के यहाँ आज सब्जी कौन सी बनी है।
कभी नहीं। हम देखिए ये हमारा स्वभाव नहीं, स्पाइंग करना जासूसी करना हमारा पेशा नहीं है, कभी नहीं। हम किसी का टेलीफोन भी चेक नहीं करते, कौन कहाँ गया वो पूछते नहीं थे। अमित भाई Shah, मैं जब अध्यक्ष था पार्टी का तो मेरे पास पाँच छः महीने के लिए इन्होंने रखा कि इनको रखो साथ में, छोटे उद्योगपति है, काम में आएंगे पार्टी के लोग जहाँ जाएंगे वो।
ये किसने कहा आपसे? नरेंद्र Modi ने?
हाँ, तो मैंने कहा ठीक है, कहाँ प्राइवेट होता है, ये घर गए वो घर गए, फिर वो घर गए वहाँ की कथा इनको सुनाते। मैंने बोला भाई क्या बात है, तुम साथ में हो, जो भी चाय पीते हैं साथ में, बातें करते हैं साथ में, फिर क्यों कथा करते हो ऐसी? फिर छह महीने के बाद
नहीं, आप कह रहे हैं कि अमित Shah जाके फिर नरेंद्र Modi को बताते थे कि इनके दौरे में क्या हुआ।
अब आ, आ, हाँ, तो हमने कहा मेरे को आप मेरे को फिट नहीं होंगे, सूट नहीं होते, जाओ प्लीज I am sorry.
तो ये जो मामला है ना कि क्यों क्यों सुनना है, क्यों देखना है, जहाँ जाना आप क्या करते हैं, क्या है, लेस कंसर्न। आप मेरे यहाँ पार्टी के काम में आते हैं, बड़ी बात है। आपका परिवार में क्या है, आपकी प्राइवेट लाइफ क्या है, नहीं पढ़ना चाहिए। कपड़े में सब नंगे होते हैं, किसी के पर्सनल लाइफ का मिसयूज नहीं करना चाहिए। और फॉर your information, Jansangh से जो निकले लोग, इसमें से शायद कोई पॉलिटिकल सर्वाइव होता है, इसमें से हम एक है जो पॉलिटिकल सर्वाइव हुए, वरना इनके सामने बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। पारिवारिक ये वो ख़त्म, कोई नहीं बचता। और हम, हम, हमारा, हम, हम, हम पब्लिक लाइफ में क्वालिफाइड पॉलिटिशियन के हिसाब से आए, लोगों के लिए आए, अपने लिए नहीं आए। हमारा पब्लिक लाइफ का मतलब रियली फॉर पब्लिक। आपके लाइफ में नहीं, हु इनवाइटेड यू, कौन बुलाता है राजनीति में आओ आप, क्यों जाते हो? इसलिए मैं आज़ादी और
आलोचक कहेंगे कि Shankarsinh Vaghela इंटरव्यू में बार बार पब्लिक लाइफ की दुहाई दे रहे हैं, पर ज़मीन तो उनकी खिसक रही थी, बोल रहे थे 105 विधायक साथ हैं, लेकिन जब परेड की नौबत आई तो सैंतालीस बचे।
देखिए 105 थे, मैंने तो नहीं बुलाए थे, वो लोग आए, खुलेआम आए। आने के बाद हमने इनको प्रोटेक्शन दिया और खुलेआम कहा कि जिसको रहना है वो रहो, जाना है वो जाओ। और 105 में से जो जाना है जाओ, रुकना नहीं है, रुकना है तो रहो मेरे साथ।
कहाँ जुटे थे ये सब विधायक?
ये मेरे, मेरा गांव है, यहाँ इमरजेंसी में ओवरनाइट बना दिया था हमने कंपाउंड वॉल, वहाँ रहे थे। और वासण, वास न, वास, वासण मेरे गांव में।
वासना में, वासण,
और वो मैं इनको कहता कि अटल जी और आडवाणी जी खड़े हैं और असेंबली में जाना है और इनके विरोध में मतदान करना है तो इनकी नज़र से देख कर आना है तो आओ, वरना वहाँ पर चले जाओ। और किसी को कोई कमिटमेंट नहीं, कोई कमिटमेंट नहीं, एक भी पैसा इधर से इधर नहीं हुआ, न किसी का, न कांग्रेस का सपोर्ट, कुछ नहीं था, कोई सरकार बनाने का था ही नहीं इसमें।
भैरव सिंह जी आपको मनाने आए थे, क्या बात हुई थी
भैरों सिंह जी आए कि क्या मैं मिलने आ सकता हूँ? मैंने बोला क्या बात है, आप, आप, आप तो हमारे बड़े हैं, क्या वाजपेयी ने भेजे थे इनको। इन्होंने बताया, आया, हम वापस आए।
वासण से?
हाँ, मतलब आए, मिले इनको, अटल जी को मिले हम यहाँ। अटल जी ने कहा कि ठीक है करो। मैंने वो है प्रॉब्लम विद इन
अटल जी ने क्या कहा, ठीक है करो, या ये कहा कि तुम्हें सीएम बना देते हैं?
अटल जी, एक आदमी मेरे घर तो टेलीफोन था, वहाँ अटल जी ने फ़ोन किया कि इन्होंने जो किया वो सही है, इनके लिए ठीक है, आपने अच्छा किया। आरएसएस वाले तो ही समझेंगे। अटल जी का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था इसमें कि आप इनकी आंख खोलने के लिए ये ठीक है, लेकिन पार्टी क्रॉस करके जाने के लिए ठीक कभी वो नहीं समझेंगे। इतना तो मैं इनके बारे में कहूँगा।
पार्टी के भीतर रह के नाराजगी दिखाओ।
हाँ हाँ, आरएसएस के लिए ज़रूरी है आपने आंख दिखाई हो, he was supporting, आप ठीक है आपने, लेकिन बाद में तो अपने हाथ में नहीं रहता है। कि जब एमएलए जितने आए लोग चले गए, इनके ऊपर प्रेशर, श्याम दाम दंड जो भी किया, ये करने के बाद भी जो रहे वो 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 और उसमें कांग्रेस का सपोर्ट ऐसा कुछ था ही नहीं।
और पहली गवर्नमेंट हो गई जिसमें एक इंडिपेंडेंट एमएलए सीएम था। हम इंडिपेंडेंट एमएलए राधनपुर से लड़े और इसमें इन्होंने कहा कि मेरी कबर होगी अगर मैं राधनपुर में बीजेपी हारेगी तो हमारी कबर होगी राधनपुर में।
किसने कहा? केशु भाई ने,
इंचार्ज थे हमारे साहब।
Narendra Modi ने।
तो वहाँ तो हमने बिल्कुल खुला छोड़ दिया।
आप कह रहे हैं कि इंचार्ज थे, थोड़ा सा क्रोनोलॉजी समझ लेते हैं।
हम्म
अटल बिहारी वाजपेयी ने आपको फोन किया, भैरव सिंह शेखावत को भिजवाया।
हाँ।
क्या आपको पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व ने यह संदेश दिया था कि शंकर सिंह वाघेला की मांगों को माना जाएगा, वो मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं तो उन्हें बना दिया जाएगा, इस तरह कोई बात हुई?
नहीं नहीं नहीं। उस समय मुख्यमंत्री का नाम काशीराम राणा और सुरेश मेहता, इनके पर तय हुआ।
ये तो खजुराहो प्रसंग के बाद हुआ। आप वासन से अहमदाबाद आए, खजुराहो जा रहे थे, दिग्विजय सिंह से सीधे आपने संपर्क किया था।
हम्म
कांग्रेस क्यों आपको मदद कर रही थी? आप तो भाजपा ही थे,
कांग्रेस मदद कर ही नहीं रही थी।
तो खजुराहो क्यों गए थे आप दिग्विजय सिंह की सरकार के दौरान?
खुद ये ये भी एक लॉजिक है।
बताइए।
अभी जो हम यहाँ रहे थे मेरे मेरे गांव में, वहाँ इन्होंने रात को पुलिस भेजी, पूरा गांव इकट्ठा हो गया और एक पुलिस अधिकारी थे, इन्होंने बोला भी नहीं सॉरी ये गड़बड़ हो जाएगी, ये करना अच्छा नहीं है। तो रात को यहाँ पुलिस भेजने का जब हमने सुना कि यहाँ रात को कभी भी अटैक करके ये लोग
आप छारदा में थे तब? छारदा में थे? कहाँ पे थे समझा?
वासन वासन में था, कैंप में था मैं।
वासन में थे जी।
तो वहाँ से फिर हमारे एक हरिभाई चौधरी थे, इनके घर हम ले गए।
हम्म।
चराड़ा गांव है एक, अमित Shah का बगल वाला, मानसा के बगल में एक गांव पड़ता है चराड़ा।
चराड़ा। हम्म।
देखिए इसमें जो हमने सोचा कि अगर एमएलए की सलामती चाहिए आपको तो बीजेपी का स्टेट होगा, वहाँ इनकी सलामती नहीं रहेगी।
हम्म।
तो राजस्थान बीजेपी, महाराष्ट्र बीजेपी, मध्य प्रदेश ही अकेला स्टेट था जहाँ कांग्रेस थी। तो हमने सोचा कि कहाँ ले जाया जाए, तब आखिर तय किया कि इनको मध्य प्रदेश लिया जाए। बाय बस लिया जाए तो बाय बस भी तो रास्ते में मालूम पड़ेगा, तो बस को तो भी मार तोड़ फोड़ करके एमएलए को उठा जा सकते हैं, आखिर तो पावर है इनके पास। तो बाय बस की जगह बाय एयर और एक चार्टर प्लेन हमने हायर किया ईस्ट एंड ईस्ट कंपनी का। और
आपने हायर किया या दिग्विजय सिंह ने भिजवाया?
नहीं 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 हायर हमने किया, दिग्विजय सिंह ने कुछ नहीं किया। ये गलत, कई बातें गलत है जो मैं ऑन रिकॉर्ड कहना चाहता हूँ। दिग्विजय सिंह जी ने हमको खजुराहो में कोई गड़बड़ न हो इसके लिए, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रात को लैंडिंग के लिए लाइट की व्यवस्था, विदाउट लाइट लाइट लैंडिंग नहीं था, वो करना पड़ता है आर्टिफिशियल, उसमें मदद किया, वरना कोई मदद का सवाल नहीं था। मध्य प्रदेश में हमारे एमएलए को मिलने के लिए कुशाभाऊ ठाकरे आए, उमा भारती जी आई, खुलेआम छूट थी, कोई प्राइवेट मामला नहीं था ये।
क्या कहा कुशा भाऊ ने?
आइए वापस, बोला नहीं आएंगे, बापू को मिलो, हमको मिलने का तो सवाल नहीं था किसी का।
बापू कहाँ थे?
मैं अहमदाबाद में था, मैं कभी खजुराहो नहीं, इनके साथ नहीं गया। तो ये जो विमान को पंक्चर हो गया, और ये जो चराड़ा से सब विधायकों को लेकर रात को वो दिन को जाना था, खजुराहो लाइट लैंडिंग नहीं था इसलिए। अच्छा मेरे साथ एक पुलिस ऑफिसर थे, इनकी गाड़ी में मैं बैठा, पूरे एम एल को चलो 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 चलो। तो जब हमने गवर्नर के यहाँ जाना है, ऐसा हमने बताया कि गवर्नर को मिलना है। गवर्नर हाउस चला गया तो बोला सर टाइम जल्दी है तो ज़रा चाय चाय पीकर एयरपोर्ट होकर चाय पीकर आते हैं। तो कंटिन्यूसली वो वॉच कर रहे थे कहाँ पहुँचे कहाँ पहुँचे। तो मैंने वो अधिकारी को कहा कि we are on the way, you reply accordingly, we are on the way. कहाँ? We are on the way. कहाँ जाना है? We are on the way. We are on the way करते करते हम एयरपोर्ट पहुँचे और एयरपोर्ट उतर कर सब अपने अपने एयरपोर्ट पे चले गए।
अच्छा, बोल रहे थे कि गवर्नर हाउस जा रहे हैं, चले गए एयरपोर्ट।
हाँ, फिर एयरपोर्ट हमने कहा चाय चाय पीकर फिर निकलते, एयरपोर्ट जरा चाय पी लेते, इनको पता नहीं था। और संजीव भट्ट वहाँ ऑफिसर था, उसने रोकने की काफ़ी कोशिश की। मैंने कहा गड़बड़ मत करो, ये हमारा चार्टर प्लेन है, हम जाएंगे, आइडेंटिफिकेशन हम आपको देंगे, टिकट हम आपको देंगे, नो वे आउट। तो जब प्लेन में बैठे तो पंक्चर निकला, तो हमने कहा जल्दी करो, धक्का मारो, कुछ भी करो, उठाओ यहाँ से <laughs> और नहीं पहुँच जाएंगे। तो ओवरनाइट बदला, व्हील बदला, और फिर तो रात हो गई, तो कहाँ लैंडिंग होगा। तब हमने कहा दिल्ली को कि भाई नाइट लैंडिंग की व्यवस्था करो। तब कौन थे मिनिस्टर पता नहीं, लेकिन इन्होंने नाइट लैंडिंग के लिए जलाया।
किसने मदद की शंकर सिंह वाघेला की दिल्ली में कांग्रेस खेमे में?
मैंने खुद कहा नरसिंह राव जी को,
किसको कहा? आपने प्रधानमंत्री को फोन लगाया?
प्रधानमंत्री को मैंने कहा कि मेरे एम एल को मेरे को खजुराहो लैंड करना है, there is no way out, वहाँ बीजेपी के सब राज्य है, वहाँ सलामती नहीं है, जरा इनको लैंड करिएगा। बाकी होटल बुकिंग हमने करा, पेमेंट हमने किया, इनकी सिक्योरिटी जो भी है वो खुला था, कोई नहीं था,
सीधे चैनल था आपका राव साहब के साथ कि बीच में कोई मध्यस्थता थी?
नहीं कोई नहीं था, कोई कोई नहीं था, कोई कांग्रेस वाला कोई नहीं रहा। दिग्विजय सिंह जी थे वहाँ सलामती के लिए कि कोई गड़बड़ ना हो, लेकिन फिर भी उमा भारती और कुशा बाबू जी आकर मिले। उमा भारती जिंदी है अभी,
उमा भारती जी तो सांसद भी वहीं से थी, खजुराहो से ही।
इनको पूछ सकते हैं कि भाई आप, आप मिले थे नहीं मिले, इनको अलाउ किया हमने। कोई प्राइवेट धंधा था ही नहीं, पब्लिकली था यहाँ।
और आप यहाँ अहमदाबाद में थे।
मैं अहमदाबाद था, मैं कभी खजुराहो नहीं गया, बाद में गया देखने के लिए, लेकिन पहले नहीं गया मैं।
सरकारी गेस्ट हाउस कमरा नंबर 1170, कमरे के भीतर शंकर सिंह वाघेला और अटल बिहारी वाजपेयी।
कहाँ कहाँ?
क्या बात हुई थी अहमदाबाद में?
नहीं नहीं, ये एक गलत इंफॉर्मेशन आपके पास।
सही बता दीजिए।
Gujarat का एक वीवीआईपी गेस्ट हाउस है, अभी का सर्किट हाउस जो गांधीनगर में है ना, उसके सामने एक बंगलो है जो वीवीआईपी गेस्ट हाउस का है।
हम्म। हम्म।
उसके ऊपर के कमरे में अटल जी थे। भैरव सिंह जी आकर जो टिप टॉप करके मेरे को ले गए, तो मैं वाजपेयी को मिला, मैंने बोला ये मामला है, बोला क्या बात है, कोई बात नहीं, ये सब हो सॉल्व सॉल्व हो जाएगा। इसके बाद कोई कमेटी बनाना, ये बनाना, वो बनाना, फिर कुछ नहीं हुआ।
आप रोए थे कमरे में?
नहीं कुछ पता नहीं कौन इनको कमिटमेंट किया, ये कमेटी बना, ये कमेटी बनाएंगे, वो करेंगे, वो करेंगे, क्या किया पता नहीं। उसके बाद काशीराम और सुरेश भाई का जो सिलेक्शन हुआ,
Shankarsinh Vaghela ने तीन शर्तें रखी।
हाँ
केशु भाई पटेल को मुख्यमंत्री के पद से हटाइए, नरेंद्र Modi को Gujarat से हटाइए और मंत्रिमंडल में मेरे लोगों को शामिल करिए।
हाँ बिल्कुल।
कहा गया कि नरेंद्र Modi को Gujarat से हटाने पर केशु भाई पटेल की भी सहमति थी, सत्य है?
देखिए, केशु भाई का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता।
हम्म।
केशु भाई का रोल इसमें, रोल इनको प्ले करवाया गया।
आप सीएम उनको हटाना चाह रहे थे, बगावत उनके खिलाफ थी।
नहीं नहीं नहीं, इनकी बगावत नहीं थी, इनकी सिस्टम की, इनके देने वाले लोग थे, इनके सामने बगावत थी। इनको बगावत वाले है ही नहीं वो।
शर्त तो आपने सबसे पहले यही रखी कि केशु भाई को हटाओ।
केशु भाई को हटाओ नहीं, ये ये मुख्यमंत्री नहीं चलेंगे जो दूसरों के कब्जे में है अभी, जिनका अपना दिमाग नहीं है ठीक, अपना दिमाग का उपयोग नहीं करेंगे, दूसरों के दिमाग से चलेगी, कैसे पार्टी चलेगी?
हाँ तो वही ना, काशीराम राणा इस भरोसे थे कि बापू उनके साथ खड़े होंगे, आप सुरेश मेहता के नाम पे राजी हो गए।
ऐसा है, ये भी एक साइकोलॉजी है, कई बातें देखिए, वो बीजेपी का कार्यालय दिल्ली में था, ग्यारह अशोका ही था, तो मैं वही था और काशीराम भी आए, तो जो रुबाब था इनका, मैंने कहा तो सीएम हो गए, इनका रुबाब ठीक नहीं है, इनकी बॉडी लैंग्वेज जो है ना मेरे को बहुत नेगेटिव लगी, इतनी नेगेटिव कि मेरे को what is this.
बताइए।
तब हमने कहा कि नहीं सुरेश मेहता को बनाओ, ये नहीं, क्योंकि बॉडी लैंग्वेज जो होती है ना वो वो आप सीएम बन गए तो आसमान में पहुंच गए क्या?
Shankarsinh Vaghela को लड़ा लगा कि अभी ये केशु भाई से निपटे हैं, ये सुरेश मेहता ज्यादा सबमसिव हैं, मेरी बातें मानेंगे, Kashiram Rana मेरे कहे से नहीं चलेंगे।
नहीं। नहीं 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 this is the only logic. नहीं नहीं नहीं, काशीराम का हम हम साथ में थे, हम हम और काशीराम साथ वर्कर रहे।
उनको तो यही भरोसा था कि आप उनका नाम लेंगे।
नहीं नहीं, ये इनका नाम लिया हमने, काशीराम को बनाओ, केशु भाई का तो बनाने का सवाल ही क्यों केशु के सामने हुआ, किसको बनाया जाए, तो सुरेश भाई और काशीराम, काशीराम को बनाओ। काशीराम को बनाना तय हुआ और काशीराम भाई ग्यारह अशोका में आए और जो इनका बॉडी लैंग्वेज मैंने देखा, फिर बोला ये आदमी का रूप ठीक नहीं है, अभी तो बने नहीं मुख्यमंत्री। फिर हमने कहा सुरेश मेहता को बनाओ, हाईकमान को, अटल जी को, आडवाणी जी को।
किसको कहा आपने? मतलब कमरे में मीटिंग में एक नाम तय हुआ, आपने कुछ घंटों के बाद बदल दिया।
कोई मीटिंग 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 नहीं हुई।
हम्म।
काशीराम जी मिलने के बाद जो फिर बाद में तो बात तो करते रहे, मतलब भाई ठीक नहीं रहेगा, सुरेश ठीक रहेगा, सुरेश मेहता ठीक रहेगा।
हम्म।
और इसमें कोई बड़ी बात नहीं थी, हमारा हाईकमान का कोई सवाल ही पैदा नहीं था। हम जो कहते वो अटल जी आडवाणी जी करते, लोकसभा में, राज्यसभा में, असेंबली में, कभी हमने पार्लियामेंट्री बोर्ड के सामने कभी नहीं गए हम जब तक थे तब।
फिर ये लड़ाई शुरू हुई, खजूरिया, हजूरिया, मजूरिया, क्या था ये?
देखिए, हम वापस आए, अटल जी ने कहा
हम्म।
अब ये जो किसको पसंद नहीं होगा, वापस आए, घर में आए, वापस कहाँ गए थे, कहीं गए नहीं थे, आए वापस। तो मैंने आडवाणी जी को कहा कि मैं गोधरा कॉन्टेस्ट नहीं करूँगा। क्यों? मैंने बोला ये लोग विरोध करेंगे और हराने की पूरी कोशिश करेंगे। नहीं नहीं हम है ना, आप, आप है क्या है। तो गोधरा में भी इन्होंने यही किया। फिर ये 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 जो बात हुई, तब पब्लिक मीटिंग जब होती थी, अटल जी आडवाणी जी आते थे तो जाहिर सभा होती थी। जाहिर सभा में इन्होंने ऐसे लोग रखे थे जो हाय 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 करना हमारे खिलाफ।
हम्म।
तो हमने सोचा कि ये तो इनका ही प्लानिंग है हाय हाय करने का, विद इन पार्टी हाय कैसे? तो हमने भी लट लेकर रखे कि ठोको साला को जो गड़बड़ करते हो। तो अगर हमारे खिलाफ विद इन पार्टी हम कोई गड़बड़ करता है तो ठोको इनको। इन्होंने किया, हमने भी वो चालू किया तो बंद हो गया। देखिए आप पार्टी में है और पार्टी के लोगों का प्लानिंग से मेन आदमी प्लानिंग करेगा कि ये हाय हाय करो, वो करो, ये करो।
कौन कर रहा था ये प्लानिंग आपके खिलाफ?
ये जो आपको पता है, आपको आप जो भी नाम देना दे सकते, कोई बात नहीं। हम बीजेपी में वापस आए, वो किसी को पसंद नहीं था। हमारा कंट्रोल पार्टी पर इतना था कि हम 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 पब्लिकली कहते थे कि पार्टी और परिवार खड़ा है तो परिवार को साइड में जाने देंगे, हम पार्टी को पहले पसंद करेंगे। एक एक कार्यकर्ता हमारे लिए जान देने के लिए तैयार था। बाद में बहकाए गए इनको, एक सौ इक्कीस में से एक सौ पाँच आए तो
आप कह रहे हैं सब जान देने को तैयार थे।
हाँ।
सुंदर सिंह भंडारी और कृष्णदेव शर्मा आते हैं, आप बोलते हैं मैं गोधरा नहीं लड़ूँगा, फिर आप राजी हो जाते हैं।
हाँ।
लोगों ने कहा शंकर सिंह वाघेला इतने बड़े नेता थे तो अपनी लोकसभा की सीट क्यों नहीं बचा पाए?
अरे मैं पार्टी की बात करता हूँ। विद इन पार्टी अगर रक्षक ही भक्षक बनेगा, विद इन पार्टी प्लानिंग होगा, विद इन पार्टी आपके खिलाफ पोस्टकार्ड लिखे जाएंगे लाखों की, जितने वोटर है इतने प्लानिंग से, और विद इन पार्टी खत्म करना है और विद इन पार्टी कांग्रेस के कैंडिडेट के बारे में काम करना है।
आपने अटल जी आडवाणी जी से शिकायत नहीं की?
शिकायत तो पहले मैंने कहा था कि लोग ये करेंगे, अब इनको तो जो कहा गया वही मानते होंगे।
हम्म।
अटल जी को तो मैं बात रखता हूँ इसमें, आडवाणी जी तो वही इनकी बातें मानते होंगे। आडवाणी जी इतने वो ठीक नहीं थे, कई बातों में कच्चे मन से वो मान लेते थे कि ये सही होगा। अभी पछता है लेकिन टू लेट now.
Atmaram जी के साथ क्या हुआ था? स्टेडियम में कार्यक्रम था,
देखिए ये जो रहा ना, जैसे मैंने कहा कि मैं पब्लिक मीटिंग में होता था, अटल जी आडवाणी जी के स्टेज पर बैठता था, तब नीचे अगर हाय हाय होता है तो हमने कहा फोड़ो। ये जो आत्माराम पटेल, मैं था जूनागढ़ उस दिन, बाहर था सोमनाथ था, और रात को ये फंक्शन था। इस फंक्शन में इनका प्लानिंग था, इनको मारो, नंगे करो, ठोको सालों को,
जितने ये बगावत करके गए हैं खजूरिया।
या बगायत की इनको ठोको मारो। हाँ, इनको देखिए विधि, वो पार्टी में है, आपके साथ है, आपकी गड़बड़ से वो नाराज थे, अब वापस आए हैं तो फिर मारो इनको। यानी कि ये जो कल्प्रिट रहा ये हिंसक मामला, ये जो ये जो ये, ये, एक क्रिमिनल एक्टिविटी, क्रिमिनल मैं कहूँगा, एक क्रिमिनल एक्टिविटी ही इनके पीछे रही। और इतने बुजुर्ग आदमी का धोती निकलना, वो दत्ता जी थे हमारे, तो मर गए बेचारा, इनको इनको बच गए, उनको जिंदा जलाने का था, जिंदा जलाओ।
ये जो बात है ना, ये ये, ये पार्टी में आरएसएस वाले कहाँ थे जब क्रिमिनल एक्टिविटी होती थी? वो प्रचारक कहाँ थे, वो लोग कहाँ थे? ये प्रश्न है इनके बारे में। सब बिचाऊ माल हो गया।
18 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे इंदुलाल याग्निक की प्रतिमा के सामने आप खड़े हैं, एक नोटिस को फाड़ते हैं, नई पार्टी बनाने का ऐलान करते हैं।
जी। हाँ हाँ हाँ। देखिए, वो बीजेपी से निकल हमारी बिल्ली हमको म्याऊं करती है। वजुभाई Shah, वजुभाई वाड़ा अध्यक्ष थे, इन्होंने मेरे को नोटिस दिया आपको।
जी। क्यों भेजा था नोटिस आपको?
अरे ये ये देखिए, तो इनको तो कुछ नहीं करना था, किसी के कहने से नोटिस भेज दो, भेज दिया। नोटिस भेजी, बोले हमारी बिल्ली हमको म्याऊं करती।
किसके कहने से? नरेंद्र भाई दिल्ली चले गए, यहाँ तो केशु भाई थे।
नहीं होगा, चले कहीं भी, भी चले, क्या फर्क पड़ता है।
वजू भाई वाला किसके कहने पे काम कर रहे थे, केशु भाई या नरेंद्र भाई?
आरएसएस के कहने कोई काम करे, संघ पर संघ।
आरएसएस नहीं चाहता था कि शंकर सिंह वाघेला रहें।
अरे हम तो चाहते आरएसएस को कौन चाहता था कि वो ऐसा करे वो करा, वो किसके कंट्रोल में थे? हाँ, हम आरएसएस
वजू भाई वाला ने अपने मन से तो नहीं भेजा होगा।
कभी नहीं कहा गया होगा करो आप। वो ये कहने के बाद फिर हम क्या क्या what is this, तो हमने पब्लिकली कहा कि द वे आउट. और इंदुलाल याग्निक तो Gujarat का वो हमारा महागुजरात के प्रणेता रहे, Gujarat बना, इसमें इनका रोल बहुत रहा,
एक नैतिक शक्ति।
कभी रहा। अरे कि वो ये ये जो मामला है ना विद इन पार्टी, मैं जो मैच फिक्सिंग कहता हूँ ना कि मेहरबानी करके आप वो पार्टी में मत रहिए, जो पार्टी आपको पसंद न हो तो पार्टी छोड़ दीजिए, लेकिन पार्टी में रहते हैं और एंटी पार्टी एक्टिविटी करते हैं, आपको शर्म नहीं आती?
हम्म। हम्म।
आपको शोभा देता है क्या? ये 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 ये, ये, ये सब पार्टी में मैं ये देखता हूँ। अपनी दोस्ती पहले नहीं, दोस्ती नहीं होती इसमें। दोस्ती क्या हमारा परिवार नहीं था हमारा, दोस्ती करनी थी तो हमको पावर पसंद नहीं था, उस समय कांग्रेस में जाते हम। मैं तो सेवा दल में शुरू किया था लाइफ में, मैं तो नौ स्टैंडर्ड में था, सेवा दल में गया था मैं। ये तो ये ये ये, ये जो मामला है ना, पार्टी एक ही पार्टी में आपस आपस की गड़बड़ है, मेरा उल्लू ही सीधा हो बाकी सब निकम है, इसके लिए पूरा प्लानिंग, षड्यंत्र, कॉन्स्पिरसी, क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी।
भाजपा के लोगों ने कहा शंकर सिंह वाघेला को मुख्यमंत्री बनना था, ये इनके इन प्रकार वो मुख्यमंत्री बन गए। तेईस अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे, उन्हें पता था केंद्र में एच डी देवेगौड़ा की सरकार है, समर्थन कांग्रेस का है, नरसिम्हा राव के साथ इनके अच्छे ताल्लुक हैं, तो इन्हें वहाँ से सपोर्ट मिलेगा, गवर्नर हाउस में कोई दिक्कत नहीं आएगी। एक तिहाई विधायकों के साथ अलग हो गए और तमाम जिंदगी जिस कांग्रेस का विरोध किया उसी कांग्रेस की गोद में जाकर बैठ गए। वही अमर सिंह चौधरी, वही सब नेता, उन्हीं का सपोर्ट ले लिया और मुख्यमंत्री बन गए।
पब्लिक लाइफ में आने की वजह कांग्रेस का शासन।
कांग्रेस का शासन उस समय तेल के भाव बढ़ते थे तो तेलिया राजा मतलब जो सप्लाई मिनिस्टर होगा वो तेलिया राजा लोग कहते थे। मैं पाटन में नौकरी करता था और पाटन में एक फंक्शन था, एनुअल फंक्शन कॉलेज डे, उसमें विजय कुमार त्रिवेदी वो तेल के मंत्री थे, सप्लाई मिनिस्टर। कोई भाव बढ़े होंगे तो स्टूडेंट ने कहा कि तेलिया राजा को हम हाय हाय करेंगे और फंक्शन नहीं होने देंगे। वो प्रिंसिपल तलाटी साहब थे, इन्होंने कहा कि वाघेला जी आप थोड़ा संभालिए, स्टूडेंट आपकी बात मानेंगे। और मैं गया, बोला है क्या है तेलिया राजा है, हम नहीं होने देंगे। मैंने कहा कॉलेज का फंक्शन नहीं, विजय कुमार त्रिवेदी आएंगे तो हम हाय हाय करेंगे, अंडे फेंकेंगे, टमाटे फेंकेंगे, गड़बड़ करेंगे, फंक्शन नहीं होने देंगे। वजह वजह के तेलिया राजा है। तब मैंने कहा कि आपका काम मैं करूँगा, आप ये फंक्शन होने दीजिए, आप भूल जाइए तेलिया राजा के बाद, गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। स्टूडेंट मान गए भरोसा करके, वो फंक्शन अच्छा हुआ, चले गए। स्टूडेंट ने कभी हमको याद नहीं किया, लेकिन हमारे दिल में था कि उस स्टूडेंट को मैंने जो कमिट किया है कि कांग्रेस की सरकार है, उसका मंत्री निकम्मा है, उसने तेल के भाव बढ़ाए हैं, तो उस सरकार को हम निकालेंगे। उस सरकार को निकालने के लिए हम आरएसएस के माध्यम से जब जनसंघ ज्वाइंट किया, तब से तय किया था कि कांग्रेस सरकार यहाँ से निकालनी है। अभी कांग्रेस सरकार निकाली तो कोई कांग्रेस का सपोर्ट लेकर बीजेपी को तोड़ने का सवाल नहीं था, सरकार का तो सवाल ही नहीं था। लेकिन जब सरकार बनाने का कंपल्सन होता है कि सरकार बनाओ या रिजोल्यूशन हो, बात पूरी हो जाती है, तब जाकर एमएलए का प्रेशर रहा। कांग्रेस ने कहा कि हम आपको सपोर्ट देंगे, आप करिए। कोई एडवांस में बात नहीं हुई थी कांग्रेस सपोर्ट करेंगे और बीजेपी तोड़ो आप, नहीं, बिल्कुल नहीं। तो बाद में भी इन्होंने सामने से कहा कि आपको सरकार चलाइए और एक भी मंत्री हमारा इसमें नहीं रहेगा। और एक साल सरकार चलाई, इसमें कभी कांग्रेस का इंटरफियर नहीं रहा, कभी नहीं रहा। और सरकार ए वन, हिंदुस्तान के इतिहास में किसी को पीएचडी करनी है कि what you mean by of the government, by the government, for the government, democracy क्या होती है, उसका एग्जाम्पल, क्योंकि हम तो इसमें आए थे, इसके लिए ही आए थे, ऐसा होना चाहिए परिवर्तन, let people realise कि भाई हमारी सरकार है। तो आए और हमने लाल बत्ती निकाली, चू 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 नहीं, झंडी जो थी मंत्री अंदर ऐसा करे, बाहर झंडी बंद करो, गोल करो। तनख्वाह सीएम की क्या होती है, हमने नहीं लिया, टोकन नहीं लेना है, सिक्योरिटी नहीं चाहिए, विदाउट अपॉइंटमेंट मिलिए। और ये जो मामला होता है ना सरकार का, एक साल का एग्जाम्पल तो और कोई था नहीं, कंपलसरी हमको बनना पड़ा और हमने सरकार छोड़ दी। हम कॉम्प्रोमाइज़ करते तो सरकार रहती, हमने रिजाइन किया, गुजरात गवर्नमेंट ने रिजाइन किया कि इलेक्शन दो हमको, कैबिनेट ने भंग किया, we don't want to run this kind of सरकार जहाँ गड़बड़ हो। लेकिन ये बात ही गलत है कि भी हमको मुख्यमंत्री बनना था, ये बनना था।
आज इंटरव्यू में शंकर सिंह जी ये बात कह रहे हैं कि हमने सरकार भंग करी, हमने ये किया। दर्शक ये जानना चाहेंगे कि जब आपने बीजेपी से बगावत करके अपना गुट बनाया, फिर राष्ट्रीय जनता पार्टी बनाई, कांग्रेस के साथ आपका जो कम्युनिकेशन का चैनल खुला वो स्टेट के लेवल पर था या केंद्र में?
स्टेट लेवल पर हमारे अहमद भाई मेन थे और अहमद भाई काफ़ी डिस्टेंस रखते थे, मतलब वो इंटीमेसी इतनी नहीं थी हमारी, बाकी अच्छे दोस्त थे हम। मैं सतहत्तर में हम दोनों पार्लियामेंट में साथ में आए। पार्लियामेंट में आए तो मैं भरूच जाता था अहमद भाई के गांव के नज़दीक में, तो मैं खाना खाने जाता था अहमद भाई के घर और वहीं सोता था। इतने हमारे रिलेशन। इनके दो बच्चे जो अभी है ना, वो मेरी गोद में मैंने भाग दोनों को।
मुमताज और बेटा
तो ये अहमद भाई यहाँ, लेकिन सरकार में हो सके इतना इन्होंने ध्यान रखा, किसी को पार्टिसिपेट किया, एमएलए बनने का ना बोला कि आप चलाइए, सरकार चलाइए। और जब इनको लगा होगा कि ये, ये और ये सरकार भी लंबी चलेगी तो कांग्रेस को खा जाएंगे, ऐसे इनके दिमाग में डाला गया। हमारी सरकार चलेगी।
किसके दिमाग में? अमर सिंह चौधरी के दिमाग में, सी डी पाटिल के दिमाग में?
ये अहमद भाई के, अहमद भाई दिमाग में, अमर सिंह भाई का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, इनको तो वो कहते हैं ऐसा ही करते हैं। लेकिन ये जो था ना, इसमें प्रमोद रावल थे अध्यक्ष थे पार्टी के, इन्होंने काफ़ी सपोर्ट किया, पूरा सपोर्ट अहमद भाई के कहने से। लेकिन कांग्रेस की, हम कांग्रेस को खा जाएंगे, सरकार का इतना एडमिनिस्ट्रेशन जो 25 साल पहले आप कल्पना नहीं कर सकते। फिर पॉलिटिशियन हम है तो मैं सिविल इंजीनियर नहीं हूँ तो I can't bridge के बारे में मैं नसीहत नहीं दे सकता, मैं डॉक्टर नहीं हूँ तो मेडिकल नसीहत नहीं दे सकता, मैं भाषण नहीं करूँगा कहा ऐसा। तो हमने श्याम पित्रोड़ा की लीडरशिप में एक अस्मिता सभा बनाई थी। ये, ये अभी जो उर्जित पटेल और थे ना, वो जो रिजर्व बैंक का, इस सब इसमें थे ब्यूरोक्रेट्स, टैक्स पर तीन दिन का इनका, इनका चला सेशन चला।
अर्जित सभा।
हाँ, ये, ये श्याम पित्रोड़ा वाला। और पंद्रह ग्रुप बने, इरिगेशन कैसा होना चाहिए, एजुकेशन कैसा, लॉ एंड ऑर्डर कैसा, ये सब चीज़ जो शिक्षा, हेल्थ, इसके ग्रुप एक्सपर्ट लोगों के ओपिनियन, सरकार इस हिसाब से चलनी चाहिए, हमारे कहने से नहीं। ये Gujarat सरकार वहीं से चली, अभी तक चली वो। तो ये जो मामला है ना, उसमें बार बार कहा जाता है कि भी हमको मुख्यमंत्री बनना था, नहीं, हमने छोड़ दिया। बीजेपी भी उस समय छोड़ी कि अगर कॉम्प्रोमाइज़ करते तो कुछ ना कुछ मिलता। केशु भाई के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करते और इनको नमस्ते करते तो हमारा, हमारा, हमारा जो डी है ना, हमारा जो करोड़ जो रीढ़ है ना हमारी, वो हम सम्मान से कभी नहीं कह सकते, हम सेल्फ रिस्पेक्ट से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते कभी। इसलिए पावर हो नहीं, देखिए कांग्रेस में भी सत्रह में पावर था,
आप कह रहे हैं शंकर सिंह जी कि आपने सेल्फ रिस्पेक्ट से कंप्रोमाइज़ नहीं किया। एक साल आपका पूरा हुआ दस अक्टूबर को, आपको बता दिया गया कांग्रेस ने सपोर्ट वापस ले लिया, पर आपको था नहीं हम ही को पावर में रहना है। फिर दिलीप पारेख पहली बार के विधायक जिनको आपने टिकट दिलवाया था, आपने उनको सीएम बना दिया। कहने को दिलीप पारेख सीएम थे, पर सारी फैसले शंकर सिंह वाघेला करते थे।
हमने कभी नहीं पढ़ते। हमने तो कहा कि कांग्रेस का मुख्यमंत्री बनाओ। अगर हमको देखिए, हमको ना कहा कि आप मुख्यमंत्री रहने दीजिए, वाई क्या प्रॉब्लम था कांग्रेस को? मैंने कहा कि जो गाड़ी ड्राइविंग करना जानता है ना वही गाड़ी चलाएगा, वरना एक्सीडेंट करेगा। नहीं नहीं, आप किसी को जी चाहो उसको मुख्यमंत्री बनाओ, जी चाहे उसको बनाओ। मैंने कहा अभी कैसे होगा? तो आत्माराम पटेल और दिलीप परीख दो थे। आत्माराम भी का थोड़ा लैंग्वेज प्रॉब्लम था, इसलिए दिलीप परीख को हमने बनाए, वो भी कांग्रेस की अनुमति से। मैंने कहा कांग्रेस में तो सीएम बनाओ, नहीं आपका ही बनाओ। लेकिन जब दिलीप परीख का भी कंट्रोल ज़्यादा नहीं रहा एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर, तब हमने जानबूझकर फिर कैबिनेट में प्रस्ताव करके डिजोल्यूशन किया असेंबली का। हमने डिजोल्यूशन सामने से किया।
आपकी पार्टी की सरकार आप संचालित कर रहे हैं और आप कह रहे हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन पर पकड़ खत्म हो गई थी।
दिलीप भाई परीख के आने के बाद जो मेरा लॉजिक था ना, ड्राइविंग जो जानता है वही कर सकता है।
पर ड्राइव तो आप ही कर रहे थे पर्दे के पीछे से, ये इल्ज़ाम लगता है।
गलत बात हो कोई एक एक गलत है। देखिए, जब माधव सिंह भाई ने अमर सिंह भाई को मुख्यमंत्री बनाया तो इनको ऐसा होगा कि माधव सिंह भी कहते होंगे ऐसे भी करें, ये नॉट पॉसिबल. एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेशन होता है, ब्यूरोक्रेट्स तो सब जगह होते हैं, मंत्री मंत्री होता है। इसलिए उसमें कभी हमने दिलीप भाई को कभी डिस्टर्ब नहीं किया। लेकिन जब लगा कि कंट्रोल के बाहर है एडमिनिस्ट्रेशन, करप्शन हो रहा है, हमको निकालो ये पार्ट, नहीं चाहिए हमको। चाहते तो रह, रह सकते थे और एक साल, लेकिन अगर बदनामी आनी है तो नहीं चाहिए, पावर भी नहीं चाहिए। और पावर को हमने कहा सामने से पावर छोड़ा हमने। मैं खुद इलेक्शन कमीशन को मिला कि लोकसभा के साथ मैं राज्यसभा चाहता हूँ, मेरी असेंबली चाहता हूँ, प्लीज़ मेरा कैबिनेट का प्रस्ताव आता है तो आपको पास करिएगा।
1998
हाँ, वो उन्होंने मान लिया, लेकिन किसी को बताना नहीं, ऐसा बताया, किसी को मत बताना का मेरे को मिले थे ऐसा। मैं प्राइवेट,
ये आपसे इलेक्शन कमीशन ने कहा।
हाँ, इलेक्शन कमीशन का कौन थे मैं नहीं बताऊंगा, पता होगा, बता होगा। <laughs> वो थे हमारे अच्छे दोस्त थे,
सबको पता है,
वो अच्छे दोस्त थे।
गिल साहब थे, टी एन सेशन थे।
नहीं, गिल साहब थे।
हाँ नहीं, मैंने कहा ना कि सबको पता है उस दौर में।
देखिए, असेंबली के साथ जब कैबिनेट प्रस्ताव करती है तो वो ना कह सकते, ना कहते तो गवर्नर रूल आता, जो हमको पसंद नहीं था। इसलिए हमने आग्रह किया कि हमारी कैबिनेट प्रस्ताव करते आप मान लीजिए, तो नथिंग कॉन्स्टिट्यूशन के बाहर का नहीं, आउट ऑफ वे नहीं है वो। जी, इसलिए ये ये जो है ना, इसमें देखिए आए हमारे कांग्रेस को हम पसंद नहीं थे, होगा इनका रीज़न। ये ये जो इस हिसाब से इन्होंने विड्रॉ किया, दुनिया भर का एलिगेशन किया, हमने जवाब भी दिया कि एलिगेशन के लिए हम नहीं है। सीताराम केसरी प्रमुख थे, वो आए, वो अनाप शनाप भाषण करने लगे। अरे मतलब केसरी हो फेसरी हो, व्हाट इज़ दिस, क्या मतलब वो कर दिया।
ये कांकड़िया वाली सभा में हुआ था।
वही सभा में बोले, अनाप शनाप बोले।
क्या हुआ था बापू, जरा बहुत कहानियां चलती हैं उस सभा को लेके, थोड़ा बता ही दीजिए।
वो देखिए कांग्रेस की सभा ने इनको हमारा कैरेक्टर एसेसिनेशन करने का
आप स्टेज पर बैठे थे और आपकी चीचा इधर कर रहे थे।
नहीं था। मैं कांग्रेस की सभा थी वो, हमारी नहीं थी।
हाँ, क्या बोले उसमें सीताराम केसरी कांग्रेस अध्यक्ष?
वाघेला हो फागेला हो ऐसा कुछ, तो मैंने बोला केसरी हो ठेसरी हो, <laughs> ऐसा पूरा हो गया। तो ये बताया होगा कांग्रेस वालों ने, ऐसा इन्होंने भाषण किया। देखिए ये जो है ना, ये मैं जो बीजेपी की दोस्ती कहता हूँ ना, नंबर वन हमको रिप्लेस करने की वजह Number one, number two, assembly सीटों का एडजस्टमेंट हो गया था, वो तोड़ देने की वजह। नंबर थ्री, टोपनों को इधर से उधर करने की जगह। नंबर फोर, कुलदीप शर्मा को सीबीआई का डायरेक्टर न बनाने की वजह। नंबर फाइव, सीबीआई का डायरेक्टर राघवन था, टाटा का पेरोल ऊपर था, उसको एसआईटी की, सीबीआई की उसमें चेयरमैन बनाने का। ऐसे बहुत रीज़न है। तो दोस्ती का आभास होता है, कांग्रेस की मेहरबानी से साहब जिंदे रहे, मैं ऑफिशियली एलिस करता हूँ। ये सब क्यों नहीं हुआ? Who is responsible for it? किसको बचाने के लिए? और बाद में कहते हैं कि Modi जी ऐसा क्यों है, तो आपका क्रिएशन है, मेहरबानी करके don't blame anybody else, we should not. ये ऑन रिकॉर्ड है, इसमें इतना भी गलत नहीं है। हम, हम राजनीति में हमारा धंधा नहीं है, हम पॉलिटिक्स में उसूलों से आए, प्रैक्टिकल। और लाइफ में कभी भी कोई गड़बड़ नहीं किया, लाइफ में कभी नहीं, within party means party, nothing else.
हम्म।
तो होता रहता है।
तो ये सब बातें आपके सामने आई और फिर सीताराम केसरी के इशारे पर अमर सिंह चौधरी, प्रमोद रावल सबने सपोर्ट वापस ले लिया।
देखिए विड्रॉ, विड्रॉल पर कैसा किया, मैंने गवर्नर का फोन आया कि आप दो अक्टूबर को जिले विभाजन करने जा रहे हो।
हम्म।
हाँ
कृष्णपाल सिंह थे तब गवर्नर?
हाँ, देखिए एक साल में मेरे पास कोई काम नहीं था, मुख्यमंत्री का कोई काम नहीं था, आई वाज टोटल फ्री।
हम्म।
तो लोग करेंगे, आपको जरूरत नहीं कि आपको सब जगह फीता काटना। तो मैंने कहा कोई बहाना था, बहाना करके सेक्रेटरी था, वो अमर सिंह के साथ रहा, माधव, माधव सिंह के साथ रहा, मेरे साथ भी था। बोले एक फाइल पड़ी है जिला विभाजन की, निकालो। निकाली। बोला विभाजन का रिपोर्ट पड़ा है, करो विभाजन।
पोरबंदर, नर्मदा, दाहोद, ये सब जिले बने थे ना तब?
हमने जिले जो ऑफिशियली जिले जिसमें पुलिस डिपार्टमेंट अलग था, डीएसपी दो थे, कलेक्टर एक, जैसे पाटन मेहसाणा, गोधरा पंचमहाल, दाहोद पंचमहाल, फिर नवसारी और वलसाड़ और खेड़ा और नडियाद।
हाँ, पाटन भी एक था। हाँ।
नडियाद का हेडक्वार्टर खेड़ा था, खेड़ा तो इतना छोटा है डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर। हमने बोला हटाओ, लोग बोले नहीं नहीं नहीं, आज पूरी रात जलाया, बस जलाई, वो जलाई। मैंने कहा आपको चाहिए क्या, वहाँ आईटीआई लीजिए, कॉलेज लीजिए, और लीजिए, क्या है इसमें, लोग यहाँ कलेक्टर ऑफिस यहाँ क्या मतलब क्या है। फिर मान गए, तो कलेक्टर ऑफिस डीएसपी ऑफिस ले गए नडियाद में, और दो जिले अलग बनाए, एक गांधी जी के नाम से पोरबंदर जिला, जिसमें कोई जाने के लिए कोई तालुका के लोग तैयार, कोई तहसील वाले पोरबंदर जाने के लिए तैयार नहीं थे, हमको पोरबंदर में नहीं जाना है।
हम्म।
और नर्मदा प्रोजेक्ट के हिसाब से नर्मदा जिला बनाया, चार ए और दो ए, और वो जिले अलग न करे। दो अक्टूबर को हमने पब्लिकली बोल दिया, गवर्नर ने कहा कि मत करिए, क्यों, कांग्रेस वाले विड्रॉ कर लेंगे सपोर्ट। हमने बोल दिया है कर ले सपोर्ट, विड्रॉ करना है।
प्रणब मुखर्जी का फोन आया था आपको?
नहीं नहीं नहीं।
इंचार्ज थे आपके Gujarat राज्य के कांग्रेस के।
थे प्रणब मुखर्जी और असेंबली लोकसभा की सीटों में वो एडजस्टमेंट में हम बैठे दो तीन घंटे, पूरा एडजस्टमेंट हो गया। एक आध लोकसभा और एक आध लोक असेंबली की दो चार सीटें, बाकी सब सेट हो गया था।
उन्नीस के लोकसभा के लिए।
हाँ उसमें साथ में लड़ने का। और रिपोर्ट भी था, दिलीप परीख ने रिपोर्ट बनाया था, इसमें साथ में लड़ेंगे तो आपका बहुमत आ सकता है, नहीं लड़ेंगे तो दोनों हारेंगे, लेकिन नहीं होने दिया।
तो आपका समझौता नहीं हुआ, आपकी सरकार भी चली गई, दिलीप पारेख की सरकार चली गई, सब हो गया। फिर आपको लगा, लोगों ने कहा, शंकर सिंह को लगा कि वो तो पूरे प्रदेश के नेता हैं, आप आधी आधी सीटें मांग रहे थे कांग्रेस से, कांग्रेस राजी नहीं हुई, आप लड़े और डबल डिजिट में भी नहीं पहुँच पाए विधानसभा में।
देखिए, वो जब रिपोर्ट था कि अलग लड़ेंगे तो नुकसान होगा और साथ में लड़ेंगे तो 99 तक पहुंच सकते हैं, ऐसा रिपोर्ट था। मैं प्रणब मुखर्जी इनके घर तीन घंटे बैठे और असेंबली और चौबीस, पच्चीस, छब्बीस लोकसभा की सीटों का आठ हमारे कोटे में आठ आते थे, आठ लोकसभा के, ठीक है, सब हो गया। थोड़ा सा गड़बड़ तो पूरा हो जाता, कोई बड़ी बात नहीं थी। फिर भी एडजस्टमेंट न हो इसके लिए कांग्रेस को ओके करना था, हमको तो नहीं करना था, इनको नहीं किया।
कौन विरोध कर रहा था कांग्रेस में आपका?
जो भी हो, देखिए मैं
बापू नाम क्यों नहीं ले रहे हैं? पता तो आपको है ही।
देखिए पार्टी के मालिक जब एक ही पार्टी के मालिक अपनी पार्टी के खिलाफ मैच फिक्सिंग वाली बात होती है, हम गोधरा में लोकसभा में थे, बीजेपी के लोगों ने ही, आरएसएस के लोगों ने ही, वीएचपी बजरंग दल के लोगों ने ही हमको हराया।
उन्नीस सौ छियानवे में।
मतलब वो एंटी पार्टी लोग रहे, थर्ड क्लास बिलो स्टैंडर्ड लोग।
हम्म।
ऐसा ही हम जब 2009 में वही गोधरा में थे, तब वही कांग्रेस के लोग जो थे इन्होंने ही हाँ, तब कोई माइनॉरिटी कैंडिडेट दो तीन खड़े कर दिए, फाइनेंस भी किया और पूरा उसमें करके फिर वो सीट भी बहुत कम वोटों से हारी।
पंच महल में। आएँगे, उस पर भी आएँगे। हाँ। नहीं, मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि अच्छा 98 में आप बोल रहे हैं कि पार्टी कांग्रेस को ऊपर से इशारा था कि गठजोड़ नहीं करना है शंकर सिंह के साथ।
विद इन पार्टी है, हो सकता है, वरना होता तो सरकार होती। रिपोर्ट था, हमने कहा भाई एक दो सीटें देने में कोई बात नहीं, अगर मैंने कहा आठ लोकसभा में हम जीतते भी तो आपके ही काम में आएगी, मेरे को थोड़ा दिल्ली में काम है।
जब आपको कांग्रेस से इतनी समस्या थी तो फिर उसी पार्टी में शामिल क्यों हो गए?
देखिए ये जो है लार्जर इंटरेस्ट जो होता है ना, थिंकिंग हमारा है ना, वो सिर्फ पर्सनल इंटरेस्ट नहीं है। आरजेपी हमने बनाई, एक फ्रेज बनाया बीजेपी से टूटने के बाद, वो पार्टी रहती तो क्या थी पार्टी विथ कांग्रेस, क्या बेस था, same minority same Dalit same Kshatriya जो भी है, तो वो डिवीजन क्या होता, आरजेपी कांग्रेस। तो क्या होता फायदा बीजेपी को, बीजेपी क्यों छोड़ा हम गए, हम नहीं चाहिए तो बीजेपी को हराना है तो प्लीज़ सेक्रीफाइस योरसेल्फ। तो we sacrifice, अगर पार्टी चलती आज तो शायद यहाँ पावर में होती।
अहमद पटेल से क्या बातचीत हुई थी आपकी कांग्रेस में शामिल होने से पहले?
हाँ, उन्होंने कहा, मैंने कहा मेरे पास जो चालीस लोग हैं इनको टिकट देनी पड़ेगी, और टिकट के अलावा कुछ नहीं, टिकट मतलब जो आए साथ।
नहीं, उसमें तो आप लोग अलग अलग लड़े, हार गए। उसके बाद जब विलय की बात हुई
विलय की बात हुई तब हमने कहा मेरे साथ जो चालीस या पचास लोग हैं,
तब तक तो सोनिया जी बन चुकी थी राष्ट्रीय अध्यक्ष।
उस समय थे माधवराव सिंधिया इंचार्ज थे, वो आए और बात हुई कि इतने एमएलए हैं, इनको टिकट मिलनी चाहिए, अगर ठीक है।
हम्म।
फिर बोला मैडम के आगे कंफर्म करेंगे, ज़रूरत नहीं आप, बोला कल मैं नहीं रहूँगा। मैडम के मैडम के साथ हमने कहा 48 की बात हुई थी, एक दो कम भी मिली तो कोई बात नहीं, वो बड़ी बात नहीं थी। जो हमारे साथ आते इनको टिकट देने की असेंबली में इतनी बात हुई थी, बाकी कोई बात नहीं।
हम्म।
बार्गेनिंग करने वाले लोग हम है ही नहीं, कुछ लेने के लिए इसमें पड़े ही नहीं है। लेने के लिए पढ़ते तो जनसंघ में क्यों पढ़ते हैं? ये गलत मिस डेवलप होता है ना, जो डेवलप किया जाता है और लोग फॉर अ वाइल मान भी लेते हैं, जब तक इनको मालूम न हो तब तक मान कर चलेंगे, हम तो निकम्मे लोग हैं ऐसे ही।
फिर 1999 में आप लोकसभा पहुँचते हैं।
ठीक, कांग्रेस की टिकट से हम वहीं पहुँचे कपड़वंज से। उस समय हमको आडवाणी के खिलाफ गांधीनगर में कहा गया कि आप लड़िए लोकसभा, हार जाएंगे तो राज्यसभा में राजस्थान से राज्यसभा में भेजेंगे। मैंने हाँ भी बोला, मैंने मैं नहीं कहता हूँ लेकिन आपको कहता हूँ। फिर एक कार्यकर्ता का फ़ोन आया, बोला आप गांधीनगर में लड़ने वाले कांग्रेस? हाँ। बोला आपके खिलाफ मीटिंग हो गई कि कल आए और गांधीनगर में लोकसभा है, ठीक कर दो, हिसाब पूरा कर दो। मतलब कांग्रेस पार्टी पूरी लग गई कि इनको नहीं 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 करना है, टिकट तो वहीं से तय होनी है मैडम के सामने से, तो टिकट का तो सवाल ही था, आडवाणी के सामने कोई था ही नहीं। और ये एक ये ये प्लानिंग जो अंदर लोग थे मीटिंग में, इन्होंने कहा कि मेहरबानी करके आप गांधीनगर मत लड़िए।
कांग्रेसी लोगों ने।
हाँ, अगर लड़ना है तो बाद में राज्यसभा में जाना वो अलग बात है, लेकिन लोकसभा की दुनिया अलग होती है, तो आपको जो अच्छी सीट लगे वहाँ लोकसभा लड़िए। फिर मैंने अहमद भाई को, मैडम को ना बोला, इनको बुरा लगा होगा नेचुरली, मैं कमिटमेंट था मेरा, मैं लड़ूंगा भाई, इनका कमिटमेंट था राज्यसभा में, वो अलग बात थी, इन्होंने कहा था कि हम राज्यसभा में भेजेंगे, लेकिन कोई राज्यसभा में भेजेंगे इसलिए लड़ना ऐसा नहीं था, लेकिन लोकसभा लड़ने से अलग दुनिया होती है लोकसभा की। तब फिर हमने कपड़ों से लोकसभा कहा, इनको काफ़ी बुरा लगा कि किसको ढूंढेंगे क्या करेंगे, मतलब ठीक है, लेकिन मैं ठीक, इसलिए कमिटमेंट था, फिर भी मैंने ना कहा, मैं जरूर पब्लिकली स्वीकार करता हूँ कि मैंने ना कहा था। फिर कपड़न गया, जीते रहे, फिर, फिर जीते और फिर मंत्री बने, वो भी तो हमने किसी को नहीं कहा मंत्री बनाइए, मैडम का फ़ोन आया कि आपको कभी, ठीक है, thank you very much.
Shankarsinh Vaghela कह रहे हैं कि किसी को नहीं कहा कि मंत्री बनाइए, लेकिन ये राजनीति के अघोषित सत्य जैसा हो गया है कि बिहार की रेल मंत्री के पद में दिलचस्पी होती है, महाराष्ट्र की कृषि मंत्री के पद में दिलचस्पी होती है और Gujarat की टेक्सटाइल मिनिस्ट्री में दिलचस्पी होती है सूरत के हब की वजह से।
देखिए, ये टेक्सटाइल मंत्री तो काशीराम राणा थे, इसलिए हमको बनाए, हमने नहीं कहा था टेक्सटाइल मंत्री बनाओ।
टेक्सटाइल मंत्री हमारा चॉइस नहीं था, हमको मंत्री
आपकी चॉइस क्या थी?
मैं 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 मेरी खुद चॉइस डिफेंस मिनिस्टर होती, सेकंड फॉरेन एक्सचेंज मेरी खुद की चॉइस, फर्स्ट डिफेंस सेकंड ये वाली। और डिफेंस का लॉजिक भी ऐसा था कि मैं डिफेंस मंत्री बनूंगा, ऐसा राजनीति में आए तब सोचा। क्यों? मैं तो था एनसीसी में, ऐसे सलाम, आखिरी सलाम कहाँ जाती है? General of the staff chief. तो हमने कहा चीफ किसको सलाम मारेगा? कि डिफेंस मिनिस्टर को सलाम मारेगा, तो हमको डिफेंस मिनिस्टर होना है। ये साइकोलॉजी थी।
तो आपने अहमद भाई से बताया भी ये चीज़।
नहीं नहीं, हमने मंत्री का नहीं बनाया, हमने ये, ये गांधीनगर लड़ना हमने नहीं कहा था। इन्होंने कहा कि आप गांधीनगर कंटेस्ट करिए, सिर्फ कहा, हम, हमने आप भी बोला करेंगे। करने के बाद जो अंदर की बात आई कि आप, आपका जमानत जब्त होगी कोई,
नहीं नहीं, मैं 2004 की बात कर रहा हूँ, जब यूपीए पहली बार पावर में आई, आप मंत्री बने।
हाँ हाँ तब तब हाँ तब हमने नहीं कहा था मंत्री बनाओ। तब मतलब मैं तो कहता हूँ कि मैं लोकसभा कपड़ों में मैं था इसलिए रिपीट किया। उस समय भी हमने कहते हम टिकट दो, अपने आप रिपीट कर। रिपीट करने के बाद मैडम का फ़ोन आया कि आपको कैबिनेट में इंडक्ट करते हैं। हमने कभी नहीं कहा, न लॉबिंग किया, न कहा, किसी को नहीं कहा। लोग फैमिली को ले जाते हैं, एडवांस में पता होता तो हम तो कोई भी नहीं ले गए थे, रूटीन होता है।
हमसे Gujarat के दर्शकों ने कहा शंकर सिंह वाघेला से ज़रूर पूछिएगा, आज तक कोई भी आरएसएस की इतनी बड़ी, बीजेपी की इतनी बड़ी बैकग्राउंड के साथ कांग्रेस में इतना ऊपर नहीं पहुंचा है जैसे शंकर सिंह वाघेला पहुंचे। कभी सीएम फेस, कभी एलओपी, कभी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष, कैसे उन्होंने मैनेज किया? क्या दिल्ली में जाके घुट्टी पिलाते थे?
देखिए वही वही तकलीफ है ना, मैं जो है ना, मैं मैंने के खिलाफ हूँ। कोई भी कंसिडरेशन से कोई भी काम होगा, शंकर सिंह वाघेला ने कभी वो नहीं किया। ये मैं कहता हूँ ना, टेक्सटाइल मिनिस्टर भी गवर्नमेंट ने दिया और टेक्सटाइल मिनिस्टर को हम कॉमर्स के साथ ले गए। बिल्कुल हमने इतना टेक्सटाइल का काम किया बियॉन्ड इमेजिनेशन। पूरी टेक्सटाइल आज जहीं भी जाएंगे लोग खुश है, सूरत के लोग भी खुश है। कभी भी एक रुपया हम सूरत के एक रुपया पार्टी के लिए भी नहीं लिया। कांग्रेस पार्टी के लिए भी सूरत को हमने कभी नहीं कहा एक रुपया दीजिए। पब्लिक लाइफ में कोई नहीं कहा कि काम के सामने फाइल दो, नो, not possible. पता है कि कल कोई आएगा और निकालेगा तो अब मर जाएंगे, धंधा नहीं करना है, काम हो घर जाओ तुम्हारे। तो ये जो है ना उसमें,
वाघेला साहब कह रहे हैं कल कोई आएगा और निकालेगा।
हाँ
2015 में सीबीआई आपके खिलाफ नामजद एफआईआर दर्ज करती है। आप पर इल्ज़ाम है कि आपने औने पौने दामों पर मिल की ज़मीनों को बेचा, उसके ज़रिए लोगों को लाभ पहुंचाया।
ये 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 यही तो तकलीफ है ना।
और ये भी कहा जाता है कि जब 2017 में राज्यसभा चुनाव से पहले आपके गांधीनगर स्थित इसी घर में सीबीआई की टीम आई, उसके बाद अचानक से शंकर सिंह वाघेला को लड़ने लगने लगा लगने लगा कि कांग्रेस में उनकी पूछ नहीं है, जबकि उनके पास विपक्षी दल का पद था। और फिर उन्होंने बिना किसी पूर्व संकेत के इस दबाव में कि उनके साथ रहम किया जाए, कांग्रेस से रुखसती का रास्ता तय किया?
हमारी ज़िंदगी में किसी के प्रेशर में, पॉलिटिकल प्रेशर में आज तक नहीं आए, कोई गुंडे के प्रेशर में नहीं आए, कोई पैसे वाले के प्रेशर में नहीं, कभी नहीं आए। I am physically fit, mentally fit, no problem. और आप जो सीबीआई का कहते हैं ना, वो तो हमारा मंत्री था, उसने लिख कर दिया। जमीन है तो मैं तो Gujarat से रहा, मैं मिले बहुत थी और देखता था कि क्यों मिले हैं, निकाल दो, क्यों रखा है, वॉचमैन खाली है और नीचे से लोग।
बंद पड़ी हैं। हाँ,
हाँ, तब मैंने कहा तो बोला साहब ये तो ग्रुप होता है मंत्रियों का, पता नहीं क्या क्या होता है, जी जी होता है। उस ग्रुप में मैं, शरद पवार, प्रणब मुखर्जी, हमने कहा कि ये खाली पड़ी एक बार निकालो। निकालने के लिए मैंने मीटिंग बुलाई, मीटिंग में मैंने कहा कि मुंबई की मिले है, ख्याल करो, तीसरी आंख होगी, देखती होगी, बॉम्बे है, इतनी भी गड़बड़ हुई ना तो मैं शूट करूंगा आपको, एक भी अधिकारी बचेगा नहीं, पूरा ट्रांसपेरेंसी चाहिए और पूरी ट्रांसपेरेंसी आज भी है। हुआ क्या कि जब मिले बिकी तो भाव तो पब्लिकली होते हैं, कितने किसने लिया किसने नहीं पता नहीं, लेकिन एक मंत्री जो कांग्रेस का था आंध्र का, उसका लड़का हमारा सीसी चेयरमैन था, साउथ इंडियन केरला का था, नाम भूल गया मैं, उसके पास गए एक साहब आप तो अभी बहुत रुपये वाले हो गए, कुछ पैसा दो। बोला हमारे तो सरकार की ट्रेजरी में जाते हैं, हमारे पास नहीं होते। नहीं नहीं इतनी मिलें बेची आपने, तो बोला नहीं होते। सी वो मंत्री के बोला, मंत्री बोला साहब हमारे पास पैसे नहीं आते, ये तो गवर्नमेंट का होता है। तो मैं सीबीआई की मांगो मांगो। उसने सीबीआई मांगा, कांग्रेस के मिनिस्टर ने, और सीबीआई आई सुबह। किसी को कहते नहीं है, हम पब्लिकली, मैं जनसंघ में था तब मैं पब्लिकली कहता था, कांग्रेस में था तब भी मैं कहता था कि रात को, आधी रात को हमारी पथारी चेक करिए, हमारा घर पर रेड करिएगा, कोई भी गड़बड़ करते हमको शूट करिएगा। और वो तो किसी को कहते नहीं है। वो आए सुबह आकर देखा और हमको कहा गया कि हम सीबीआई के हैं। मैंने कहा कोई गलत कहकर यहाँ नहीं आएगा, आप सीबीआई के होंगे मैं मान लेता हूँ, कोई यहाँ लॉक नहीं मिलेगा, सब खुला होगा, जो देख रहा हो देख लीजिए। और पूरे घर में लॉक नहीं होता है। हम शराब नहीं पीते तो शराब की बोतल नहीं, जमीन के दस्तावेज नहीं, सोने चांदी के दागिने नहीं, कैश नहीं, दो सौ पाँच सौ रुपये हो या पंद्रह सौ हो गया पता नहीं, और कोई गड़बड़ नहीं। पूरा पाँच घंटे देखा, फिर चाय पिया इन्होंने, फिर दो तीन बार बोला दिल्ली मुंबई हमको, हमने कहा कि कोई गड़बड़ है, बोला आपका और Modi साहब का और अमित भाई का है तो आप कहिएगा, कोई फाइल क्लोज नहीं होती है। मैंने कहा तुम्हारी जितनी फाइल खोलनी है खोलो, मैं मरी जाऊंगा तब तक किसी को नहीं कहूँगा, जो करना है तुम करो। बोला हमारे हिसाब से ये फाइल क्लोज है अभी, कुछ नहीं है आपके पास, कुछ नहीं निकला।
ये ऑन रिकॉर्ड है। सीबीआई वालों ने कहा कि हमारे पास, आपके पास से कुछ नहीं निकला, ये फ़ाइल कभी बंद नहीं होती है, परमानेंट बंद करवाने तो आप दिल्ली बात करें, बोला मर जाएँगे फिर नहीं कहेंगे बात। जितनी फ़ाइल खोलनी है खोलो, पब्लिक लाइफ में कोई फ़ाइल बंद करवाने के
आपकी अमित Shah से बात नहीं हुई?
नहीं। जब सत्रह में
रामनाथ कोविंद के पक्ष में वोट डाला था आपने राष्ट्रपति के चुनाव में?
नहीं नहीं
आपके बयान छपे,
नहीं, नहीं बयान क्या छपे?
देश Gujarat में रिपोर्ट है। पहले आपने कहा कि मैंने रामनाथ कोविंद को वोट दिया, फिर कहा कि मीरा कुमार को दिया।
नहीं नहीं नहीं, मैंने कभी नहीं कहा, नहीं कभी नहीं, ये गलत बात, जिसने भी कहा बयान गलत होगा। हमने जब बीजेपी में सत्रह में जो हादसा हुआ, ये कई बातें ऐसी है तो पार्टी की हम कह भी नहीं सकते। हमने पार्टी
बापू कहेंगे नहीं तो आपके बारे में झूठ तैरते रहेंगे।
वो कल अरे एक पेपर था रामू भी करके थे, तो इनकम टैक्स चार रास्ता अहमदाबाद का मेन सेंटर है, डेली पेपर था, हमारे नाम से लोग बेचते, हमारे नाम से शंकर सिंह वगैरह। मैं खुद खड़ खड़ क्या बोला, कुछ नहीं। अभी मैं ज्वाइन करने वाला हूँ कांग्रेस को, आज छपा, कल मीडिया ने देखा मैं यहाँ हूँ, आप यहाँ हैं। ये जो बातें हैं ना चलती रहती है। लेकिन ये जब हुआ
2017
सत्रह, तो इसमें पार्टी अध्यक्ष के खिलाफ अगर स्टैंड लेना है ना, सब कहते हैं कि आप लीजिए, ठीक है। राहुल गांधी, मैं, अशोक गहलोत, ये तो है, ये, ये, ये है, इनको वेरीफाई हो सकता है, मतलब you may verify at any time anything. जो मैं अभी तक मैंने बोला ना, जो जिंदे हैं इनको कभी भी आप पूछ सकते हैं कि मैंने कभी गलत, इतना भी गलत बोला है तो वो न माने अलग बात है, लेकिन मैं जो भी बात कही सही कही है। तो हमारे भरत सिंह भाई सोलंकी थे, ये सबने कहा कि सरकार नहीं बनेगी, मेहसाणा में शायद वोट की कमी हो, पुराना एजिटेशन हुआ था, उसमें गड़बड़ हुई थी। तो मैं कहा ठीक है कहो, मैं राहुल गांधी को कहा कि भाई ये, ये करिए, ठीक है, चेंज करिए प्रेसिडेंट को, इलेक्शन में सत्रह में पार्टी प्रेसिडेंट चेंज करिए।
क्या करिए, हम्म।
राहुल गांधी ने हाँ बोला, चेंज हिम। बोलिए अशोक जी, अशोक जी ने कहा कि चेंज हिम, बदलिए, लेकिन ओबीसी से होना चाहिए। पर ठीक है ओबीसी से होगा, हमको तो नहीं बना, ओबीसी होगा। नाम दो, मैंने नाम भी दिए,
किसका नाम दिया था आपने?
मैंने दो नाम दिए थे, हरि भाई चौधरी थे, अमित चौधरी लड़का इनका कांग्रेस का एमएलए था, इनके पिताजी वो बख्शी पंच में आती कम्युनिटी, हरि भाई चौधरी जिनके घर एमएलए लखे गए थे चराड़ा में। और दूसरा राम सिंह परमार जो अमूल के चेयरमैन आज भी है, अभी बीजेपी में है, इनका दो का, बट जिला एक समाज एक, तो राम सिंह परमार अच्छा रहेगा पार्टी प्रेसिडेंट, तय हो गया। हम्म, अहमद भाई से बात हुई, बोला मैं कल परसों बताऊंगा क्या करना है। परसों की जगह एक दिन बाद फ़ोन आया कि भाई राहुल गांधी ना बोलते। तो जो राहुल गांधी ने कहा कि चेंज ही, और जो राहुल गांधी आप जो कहते कि ना बोलते हैं तो
तो फिर कौन बना रहा अध्यक्ष? फिर अध्यक्ष कौन बना रहा?
नहीं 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 हो सकता, इसमें फर्क नहीं पड़ेगा। अब जिस पार्टी के अध्यक्ष के खिलाफ आप आप रिप्रेजेंट करते हैं सबके कहने से और वर्कआउट नहीं होता,
सत्रह में कौन? शक्ति सिंह गोहिल थे ना अध्यक्ष? सत्रह में कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था?
भरत थे,
भरत सिंह सोलंकी। हाँ,
इनके खिलाफ आप रिप्रेजेंट करते हैं, फिर टिकट के लिए इनके पास जाना है। मेरे बोले मेरे बस की बात है, I am sorry, मैं अगर फाइनल होने के बाद अगर गड़बड़ होती है और तो फिर ये गेम में। और मैंने पब्लिकली अपने बर्थडे के ऊपर I withdraw myself, I withdraw my. उस समय अमित Shah राज्यसभा के हिसाब से मिलने के लिए एक मंत्री के यहाँ हम मिले थे गांधीनगर में, एक बार बस, इसके बाद कभी नहीं मिले।
क्या कहा अमित भाई ने आपसे?
कुछ नहीं, मतलब अहमद भाई कैसे हारे और बलवंत सिंह जो कैंडिडेट थे इनका कैसे जीते, इनका प्लानिंग करने का। पर ठीक है, आप पूछेंगे तो मैं बताऊंगा क्या करना क्या नहीं।
आपने हामी भरी प्लान में?
हाँ, उसमें इसलिए कि ये प्लानिंग था इनका हराने का। ठीक है, जब कांग्रेस छोड़ ही रहे थे हमने, मेरी कांग्रेस छोड़ने की बात की बात, मैंने 21 जुलाई को I offer my self कि मैं अपने आप को, और I appreciated madam Gandhi, Rahul Gandhi, Ahmad भाई, I appreciated BJP people, I appreciated party के लोग से वर्कर, कभी कभी कोई कंप्लेन वर्कर के बारे में अरस हमारा कभी नहीं रहा। इसके बाद नहीं मिला मैं, कभी नहीं मिला। पब्लिकली मिलते रहते हैं, अलग बात है, मेरे कोई जाहिर पब्लिक वो भी नहीं मिले, हम तो कभी नहीं मिले।
कई पॉलिटिकल कमेंटेटर कहते हैं कि अगर शंकर सिंह वाघेला तब कांग्रेस के साथ बने रहते तो जो एक मोमेंटम बिल्ड हुआ था 2017 में बीजेपी की स्टेट गवर्नमेंट के खिलाफ, वो शायद अपने मकाम तक पहुंच जाता।
सही बात, मैं इसमें सहमत हूँ। लेकिन अगर आपको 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 हम चाहिए ही नहीं, अगर हम मुख्यमंत्री बनते, देखिए एक कंपल्सन था कांग्रेस के लिए, हम होते तो विदाउट कंसल्टेशन तो वो करते नहीं। हमको मुख्यमंत्री बनना ऐसा नहीं है, लेकिन सीनियरिटी के हिसाब से हमको ही कहते। लीडर ऑपोजिशन हमने नहीं कहा था, इन्होंने कहा कि लीडर ऑपोजिशन शीला दीक्षित आई थी, इन्होंने कहा कि वाघेला जी को बनाइए, फिर मैडम का फोन आया कि आपको विपक्ष नेता बनना है। मैंने नहीं कहा, कोई एमएलए को भी नहीं कहा कि आप ऐसा करिए। ऐसा ही ये जो बात हुई ये सत्रह वाली, इसमें लिंक टूट गई, कहा थी बात।
नहीं, आप बता रहे तो सत्रह में फिर कहाँ पे अटका मामला?
बारह में आप बोले कि शीला जी आई तो उन्होंने बना दिया, सत्रह में आपने चुनाव के दो महीने तीन महीने पहले छोड़,
हाँ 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 फिर फिर हाँ फिर ये एमएलए एमएलए जो थे, हमने कहा एमएलए जाते हैं बीजेपी में, रोकिए नहीं रोकना, भगाओ। और सरकार बनती कांग्रेस की, हम फर्ज कीजिए मुख्यमंत्री होते, किसको तकलीफ होती? कांग्रेस को होती क्या?
यही तो आप शर्त रख रहे थे कांग्रेस के सामने कि हमको सीएम का फेस डिक्लेयर करो तो हम रहेंगे पार्टी में, वरना छोड़ देंगे।
देखिए हमने कहते हैं आप जिसका कहते हैं इसका नाम हम देंगे, मैं प्रपोज करूंगा किसको लगे, तब तक तो चलो साथ में, मेजोरिटी तक तो साथ में चलो। क्यों डिवीजन करते हो? मेरे को मुख्यमंत्री नहीं बनना है, जो कहेंगे इसका नाम मैं दूंगा, क्या आप, आप इसका कहें मैं कहूँगा इसका प्रपोज करूंगा, इसको मुख्यमंत्री बनाओ। एक गलत इंफॉर्मेशन होती है। हम जनसंघ से पढ़े हैं, मतलब कि पावर के लिए नहीं पढ़े, बेच बार बार मत भूलिए। हमने कभी भी ये किसी को गिड़ तो नहीं किया कि हमका हमारा पॉलिटिकल ध्यान, कभी नहीं। पॉलिटिकल ध्यान कोई रखना, माफ करो, नहीं रखना है, सॉरी। तो ये जो मामला है ना, उस समय तो तकलीफ बीजेपी को होती, तो बीजेपी को होती तो किसको होती? क्यों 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 सरकार नहीं बनने दी कांग्रेस की इतने साल तक? बारह में बन सकती थी, सत्रह में बन सकती थी।
क्यों नहीं बनी? दिल्ली में बैठ के सब हम लोग politics के किसके बीच मैच फिक्सिंग थी, नाम लीजिए।
That is the match fixing, that is match fixing. देखिए वो I कांट से, कई बातें होती है ना, ऐसा रहना है। माँ को पिताजी की पत्नी कभी नहीं कहते हम, माँ कहते हैं। इसलिए कई बातें पर्सनल नाम से न कहा जाए तो अच्छा रहता है, और सोचेंगे तो निकलेगा कि कैसे किसको क्या
शंकर सिंह जी, यही आरोप आप पर लगता है।
कि
कहा गया कि जैसे 2007 और 12 में मैच फिक्सिंग की थी कांग्रेस के कुछ नेताओं ने भाजपा के साथ, वही काम 2017 में शंकर सिंह वाघेला ने कर लिया। तो नाम तो बताना ही चाहिए आपको।
देखिए हम नहीं होते, हम देखिए सत्रह में तो रहे नहीं कांग्रेस में हम।
हाँ, वो तो आप इसीलिए अलग हो गए, कमजोर कर दिया लोगों ने कहा पार्टी।
इनको समझना चाहिए कि हमारे अलग।
12 में किसने की थी फिक्सिंग?
देखिए बारह में जो मैंने बताया ना आपको,
नाम तो बता नहीं रहे आप, तो Gujarat की जनता को फिर पता कैसे चलेगा?
देखिए जरूर अच्छा कई यही मैं कहता हूँ ना, कभी ऐसा रखा, सत्रह में भी कांग्रेस सरकार बनती, बारह में भी बनती, लेकिन जो नाम हम रेकमेंड करते मैडम के आगे में ये रखो अच्छा रहेगा, Modi साहब है Gujarat में तो एक कैंडिडेट नहीं ये अच्छा रहे, मेरा ये सगा नहीं है, पार्टी का वर्कर है।
हम्म।
हम जो नाम देते थे इसके खिलाफ सब इकट्ठे, हम जो नाम देते थे इसके खिलाफ सब इकट्ठे। फिर मैं ज़्यादा आर्ग्यूमेंट करता तो मैडम के ऊपर छोड़ दो, नेचुरली चेयर के ऊपर छोड़ना है तो नो आउट। पंद्रह सत्रह सीटें ऐसी मैडम के ऊपर छोड़ी जाती थी। फिर मैं मैडम को पत्र लिखता, ये जो मैं नाम देता हूँ ना Gujarat में जीतना है तो ये नाम का कंसिडर करिए, ये जीतेगा वो नहीं जीतेगा, सबके सब जो मैं एक भी नहीं, सब जो थे वही। और वो फर्क पंद्रह पर नहीं पड़ता है, बगल वाली सीट पर तीस सीटों पर पड़ता है, और तीस की कमी रही कांग्रेस में आज तक।
तो ये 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 हम कहते थे, मानते क्यों नहीं थे? और हमारी जो मास्टरी है Gujarat में, शायद कोई पॉलिटिशियन की नहीं है, कोई कहाँ से जीतेगा, कौन हारेगा, कौन जीतेगा। शक्ति सिंह गोहिल अबड़ासा में लड़ाए हमने असेंबली में। इसके पहले छबील पटेल था, सुरेश मेहता के सामने कच्छ में लड़ाया मुख्यमंत्री के खिलाफ। वो तुम जीतोगे, वो जीता। शक्ति सिंह ने कहा तुम जीतोगे, वो जीते। देखिए ये तो ये तो डॉक्टर की स्पेशलिटी होती है, ऐसे ऐसे हमारी पब्लिक की नब्ज हम जानते हैं कि जीतेगा या नहीं जीतेगा।
अहमद पटेल को आपकी ये स्पेशलिटी क्यों नहीं नजर आ रही थी?
नहीं, नहीं किया, क्योंकि आखिर जो, जो था इनके हिसाब से मैं और नरेंद्र भाई दोनों आरएसएस के थे, वो खुले और हम बस, that is the problem. अच्छा है खुले आरएसएस वाला शासन करे। अब हमको, हमको शासन क्या करना था, तो क्यों, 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 क्यों कांग्रेस की सरकार बनती तो कम से कम, लेकिन नहीं बननी थी, नहीं बनने देनी थी, नहीं बनने देनी थी।
2009 के लोकसभा चुनाव में क्या हुआ था? कांग्रेस में किसने आपका मामला सेट कर दिया था?
देखिए वो मैं नहीं पढ़ना चाहूँगी।
कितने कैंडिडेट चुनाव लड़े?
देखिए जो भी है माइनॉरिटी से,
आप पौने तीन हजार वोटों से चुनाव हारते हैं।
देखिए
तमाम निर्दलीय और छोटी पार्टियों के कैंडिडेट्स को बाईस हजार से लेकर आठ हजार, दस हजार तक वोट मिलते हैं। लोगों ने कहा कि आपको राजनीतिक रूप से खत्म करने के लिए पाँच साल से आप केंद्रीय मंत्री थे। इस बार भाजपा को इंतजाम नहीं करना पड़ा, कांग्रेस के लोगों ने ही इंतजाम कर दिया। एक पुराने एनकाउंटर का जिक्र किया गया, बताइए विस्तार से।
देखिए ये जो है ना, मैंने गोधरा मेरी लाइफ में एक अलग किस्म का, जैसे बीजेपी में गोधरा का मैं कैंडिडेट था, वो भी लोकसभा का, बीजेपी वालों ने ही गड़बड़ किया। मैं कांग्रेस में बाय the way वो सीट कपड़ वाली नहीं रही, पंचमाल हो गई, मतलब पंचमाल थी और साबरकांठा अलग थी हमारे मधुसूदन भाई, इसलिए हमने गोधरा पसंद किया।
पंचमहल हो गई थी।
और गोधरा पसंद करने के बाद जो लोकल लोग थे उन्होंने कहा यहाँ क्यों आते हैं, मैंने बोला आप जीते तो आप रहो, कोई बात नहीं। बोला दिल्ली से कहा गया कि हमको लड़ना है यहाँ, इसलिए मैं आया हूँ। तो शुरू से ही विद इन वर्कर टाइट करना कि इनको स्वीकार मत स्वीकारो कि आप आते हैं गोधरा से और हमारे लोकल जो लीडर हो कैंडिडेट, इनकी सीट आप ले जाते। और
ये गोधरा तो बापू आप 2014 लड़े ना, मैं 2009 जो आपने, जिसमें आप कोर्ट में गए,
2009 में, 2009 में मैं हारा 2009 में, और वो भी मुस्लिम कैंडिडेट तीन चार रहे,
किसने लड़वाए थे वो कैंडिडेट?
वो अलग बात है कि मैं I can't say something, तो कुछ बातें कह नहीं सकते हम, और इसलिए
पर Gujarat की जनता को जानने का हक है, जिस जनता ने अपने सपोर्ट से आपको नेता बनाया, इतने डेकेड्स का आपका पब्लिक।
हक है। मैं कहता जनता की कल्पना शक्ति होती है ना, वो बहुत अच्छी होती है। वो आप पूछेंगे तो वो कहेंगे कि इन्होंने करा,
कुछ बातें तो बापू खुल के बोलते हैं और कुछ बातों में सन्नाटा।
आ, आप, आप कहें, आप पूछेंगे तो वो कहेंगे कि ये है, आप मेरे को ज़रूरत नहीं, आप भी नहीं कहेंगे तो वो बता देंगे किसने किया होगा। अलग बात है। देखिए कई बातें अच्छी अच्छी रहती है, कवर अच्छा लगता है
ये कौन सा एनकाउंटर हुआ था आपके सीएम रहते और आपके बाद में दिलीप पारेख के टाइम में अहमदाबाद में, जिसका बार बार जिक्र होता है 2009 के चुनाव के कंटेक्स्ट में?
पॉलिटिकली।
आपने किसी अपराधी का एनकाउंटर करवाया था?
देखिए मैं नियति में मानता हूँ, डेस्टिनी बताया मैंने पहले।
ये हमारे यहाँ का बहुत बड़ा बूट लेकर था। कॉरपोरेशन में कैंडिडेट बनता तो छः सात जगह वो जीतता कॉरपोरेशन में, और एक में रहकर बाकी में नेक्स्ट होता, बीजेपी का काफ़ी फ़ायदा था। इसको Gujarat के पॉलिटिक्स में काफ़ी उसका इफेक्ट, लॉ एंड ऑर्डर में भी हिंदू मुस्लिम नाम है, नाम भूल गया था आप कहीं मैं कहूँगा है लतीफ़, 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 अब्दुल लतीफ़, अब्दुल लतीफ़, मैं कभी मिला नहीं, अब्दुल की बात है, लतीफ़, लतीफ़, लतीफ़ नाम है।
नाम नहीं ले रहे हैं आप उनका? लतीफ़, अब्दुल लतीफ़,
वो बीजेपी के लोग, मैं ऑन रिकॉर्ड कहता हूँ, वेरीफाई करिएगा, दिल्ली में उसको पकड़कर साबरमती Gujarat में जेल में लाकर विद इन कैमरा जेल में केस चलाकर इनोसेंट छोड़ देना, एक अंडरस्टैंडिंग लतीफ़ और बीजेपी के लोगों से। स्टॉन्च हिंदू वाले जो है वो क्या धंधा करते हैं इसकी मैं बात करता हूँ। लतीफ़ टेलीफोन बूथ पर आएगा फोन करने के लिए, वो भी दिल्ली में। टेलीफोन बूथ से उसको पकड़ा जाता है, पकड़कर यहाँ साबरमती ले आते हैं, ले आते हैं और वही समय हमारी गड़बड़ होती है और मैं वापस आता हूँ बीजेपी में। और केशु भाई से मेरी बात होती है तो केशु भाई ने कहा कि लतीफ़ पकड़ा गया है। तो अच्छा, और आप गांधीनगर में है, जरा एक वीडियोग्राफी करते जाइएगा, जो बंगलोज है मंत्रियों के सेक्टर आठ या उसमें एक बंगले की कंपाउंड वॉल ऑड है, दस फुट या बारह फुट की है, दूसरे बंगले की कंपाउंड वॉल चार पाँच फीट होगी, जिसमें केशु भाई रहते थे। ओवरनाइट वो बंगले की कंपाउंड वॉल बड़ी कर दी गई। अभी है, आप जाइएगा देखिएगा, जरा लोगों को दिखाइएगा, अभी भी है, अभी तोड़ा नहीं है। वो वो केशु भाई ने कहा कि भी, मैं कहा ठीक है, बाद में देखा जाएगा। लतीफ़ आया, केशु भाई चले गए, कुछ नहीं हुआ। हम्म? मैं आया, सॉरी सुरेश मेहता आए, सुरेश मेहता आए, वो भी चले गए, डेस्टिनी नियति। फिर मैं आया, मैं भी चला गया, फिर दिलीप भी आए। तो मेरा एक कार्यकर्ता था, वो मेरे को अत्तर बत्तर देता, अच्छा कार्यकर्ता, वहाँ जुहापुरा में रहता था, अच्छा सरखेज में वर्कर अच्छा था।
इत्र देने आता था बापू को।
हाँ, इतने देने को अभी भी उसका लड़का दे गया, दो शीशी पड़ी है मेरे पास, थोड़े दिन पहले उसका लड़का आया था देने के लिए, तो उसका मर्डर हो गया। अच्छा, मर्डर हो गया तो नेचुरली वर्कर के यहाँ तो मैं जाता हूँ बैठने के लिए, बीवी बच्चों को मिलकर क्या है क्या नहीं। मैं उसके घर गया, उसके घर गया तो सबको कभी सॉरी जो हुआ। फिर मैं गाड़ी में, कार में बैठता था, मेरा ड्राइवर मुसलमान है, तो जो छोकरे लाए मुस्लिम लड़के यंग, साले को टपका दो, साले को टपका दो, साले को टपका दो, टपका दो। फिर ठीक है, ऐसा करते करते मैं तो गाड़ी ले ली। अकेला था मैं, कोई नहीं था, नो सिक्योरिटी। सीएम थे तब भी हम नहीं रखते थे सिक्योरिटी। तो वो जो मामला आया उसमें मैंने ड्राइवर को पूछा कि क्या बोल रहे थे? बोला कि साहब को टपका दो, मतलब मार डालो, मतलब लतीफ़ को टपका दो आप। कहा अच्छा। तो मैं घर गया, सोचने लगा और एक ऑफिसर को मैंने बुलाया, अभी रिटायर हो गया। मैंने बोला ये करना है तो क्या करेंगे? <laughs> बोला कि हम किसी पर भरोसा नहीं करेंगे, ये, ये जो है ना, तो ये तो गवर्नमेंट को देखना है, पुलिस डिपार्टमेंट को देखना है, आपको जो ठीक लगे वो। तो दिलीप भाई मुख्यमंत्री थे। फिर दिलीप भाई का फ़ोन आया सुबह में कि मालूम है आपको कि लतीफ़ का ये हो गया? नहीं। तो ये जो ऑपरेशन किया पुलिस डिपार्टमेंट ने, ये जो मर्डर हुआ उसके बाद वो घर वालों ने जो डिपार्टमेंट को कंप्लेन किया कि इसने हमारा आदमी का फ़ोन, इसमें डिपार्टमेंट एक्टिव हो गया और इनको जेल में से निकाल कर रात को जो है एरिया एयरपोर्ट के पास वहाँ ले जाकर एनकाउंटर किया इनका, पुलिस ने किया, हमने नहीं करवाया। मैं
Shankarsinh Vaghela के संकेत पर किया गया।
नहीं, मैं तो जब गया तब लोगों ने कहा, और लोगों ने कहा वो डिपार्टमेंट के पास पहुंचा कि डिपार्टमेंट, तो डिपार्टमेंट ने किया और डिपार्टमेंट ने तो जानबूझकर करते हैं। और इसमें कोई मुसलमान दुखी नहीं हुआ, कोई मुसलमान दुखी नहीं हुआ। और प्रवीण तोगड़िया का भी हमने अरेस्ट किया, इनको होगा कि मेरा भी एनकाउंटर होगा तो वो तो जमानत पर छूट गए, लेकिन वो हिंदू हृदय सम्राट को भी हमने अरेस्ट किया था। ये पब्लिक लाइफ में डूज एंड डोंट्स आपको लगता है कि ये करना चाहिए, करना चाहिए, नो गवर्नमेंट में आएगी जाएगी, क्या फर्क पड़ता है। ये तो इसमें कोई, कोई क्रेडिट लेने की बात नहीं है, लेकिन ये, ये हुआ। दिलीप भाई मुख्यमंत्री जी को पता ही नहीं बेचारे, डिपार्टमेंट ने अपने आप जो करते डिपार्टमेंट, जैसे वंजारा थे यहाँ और सीएम के खिलाफ लोग आते थे और इनका, तो डिपार्टमेंट खुद करता था।
डीजी वंजारा,
डिपार्टमेंट बीस बाईस एनकाउंटर थी, बीस बाईस। देखिए ये, ये एक लोगों को मार डालना है आपकी पॉपुलैरिटी के लिए। इनोसेंट लोग, इनोसेंट, हमको ये होता है व्हाट इज दिस, और महिला, बच्चे, जो गोधरा इनोसेंट लोग, पुलवामा इनोसेंट लोग, ये जो सब अक्षरधाम मंदिर में इनोसेंट लोग, अपना उल्लू सीधा करने के लिए, लोगों का दिमाग एंटी माइनॉरिटी बनाने के लिए ये जो एक्ट, क्रिमिनल एक्ट, ये माफ न करने वाले काम कोई पॉलिटिशियन को ये नहीं करना चाहिए, इसको धक्का नहीं दे, पुश नहीं करना चाहिए, प्रोटेक्ट रोकना चाहिए, कोशिश करना ऐसे ऐसे वोट लेकर शासन भी आपके पास है ना तो आपको मुबारक। ऐसी ऐसी राजनीति, ऐसा पावर पॉलिटिक्स नहीं करना चाहिए जिसमें ह्यूमन लॉसेस नोइंगली।
पुलवामा में आप क्या कह रहे हैं? पुलवामा में तो आतंकवादी हमला हुआ था, अक्षरधाम में आतंकी
और आतंकवादी कहाँ का आतंकवादी?
देखिए, ये तो कई बातें होती है जो हम जो जानते हैं ना, ये आप आप आपको स्टाफ को जानते होंगे तो किसी की बात नहीं मानेंगे, ये मतलब इतना कॉन्फिडेंस होता है। तो मैं तो इनको जानता हूँ सबको, इनका एक्ट क्या होगा और एक्ट का रिजल्ट क्या होगा, एक्शन का रिएक्शन। ये जो स्ट्राइक, सर्जिकल स्ट्राइक आईएसआई की परमिशन लेकर करवाई गई, कौन मरे, कहाँ मरे, कितने मरे, क्या ये जनरल बिपिन रावत क्यों मारा गया हेलीकॉप्टर में? बिल्कुल बिल्कुल एकदम प्रोटेक्शन वाला हेलीकॉप्टर, कभी नहीं टूटता, गिरे या तोप लगाओ तो भी क्यों क्यों टूटा? ये कई बातें जो है ना पुलवामा में,
देश के पूर्व मुख्यमंत्री ये कह रहे हैं कि सीडीएस की मृत्यु के पीछे साजिश है।
मैं कह रहा हूँ अभी भी इंक्वायरी होनी चाहिए, निकाल लीजिए। क्यों आप हेलीकॉप्टर क्यों टूटा, अंदर कौन था भूल जाइए, क्यों कैसे टूटा? कोई प्राइवेट हेलीकॉप्टर था क्या? ऑल प्रूफ हेलीकॉप्टर क्यों टूटा, क्या हुआ?
आपने भारत सरकार को लिखा है इस बारे में?
मैं नहीं लिखता, नहीं लिखता, पब्लिकली कहता हूँ, ये मैंने कहा हुआ है, पुलवामा में कहा हुआ है, स्ट्राइक के बारे में कहा हुआ है। देखिए सर्जिकल स्ट्राइक में क्राउडिंग होता है, नजीक जाना है तो आज जम्मू तो पहाड़ी इलाका ऐसा ऐसा है, मैं तो पूरा घुमा हुआ हूँ, पूरी हिमालय रेंज जम्मू से कारगिल तक का पूरा, तो आप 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 क्राउडिंग करके जा सकते हैं, वो भी तो लेवल हो तब लेवल है ही नहीं। और सर्जिकल ट्रैप का मतलब कि ये कमरे में हम बैठे आपकी बॉटल उठा कर ले जाना है, that is surgical trap. आप सलामत रहे, बॉटल उठी जाएगी।
आपके आलोचक कहेंगे कि आप भारतीय सेना के शौर्य पर प्रश्न चिन्ह लगा रहे हैं।
देखिए प्रश्न चिन्ह में नहीं लगाता हूँ इनको, इनको क्यों वो रिस्पॉन्सिबल है? ये हेलीकॉप्टर का मेंटेनेंस कौन करता था? क्या चेक किया था? वो जनरल बैठने वाले थे तो परिवार के साथ, क्यों टूटा? वो टूटने वाला है ही नहीं तो क्यों टूटे? जो चीज सिवा की तोड़ना है, तोड़ना है, जो चीज ऑल प्रूफ है। अभी पीएम की सिक्योरिटी फर्ज कीजिए है, इंदिरा जी की सिक्योरिटी थी, क्यों क्यों इसके ऊपर हमला हुआ? विद इन तो पता है ना आपको 84 का तो इंदिरा जी का तो ये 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 जो चीज़ है ना, तो ये मैंने कहा कि मारुति फ्रंटी को था, समबडी टोल्ड मी कि मारुति फ्रंटी Gujarat का रजिस्ट्रेशन था, 200 आरडीएक्स था किलो, उसमें वो चली लगाई। आर्मी की मार्च पास होती है, कुत्ता भी आना नहीं आता, कुत्ता भी नहीं, फट शुट आउट। इनको तो बाय एयर ले जाने थे, हु ऑर्डर बाय रोड. और ठीक है बाकी बोलिए अभी। फिर यहाँ हुआ अक्षरधाम में कौन आया था, कहाँ गया? मैं सुबह सात बजे छः बजे वहाँ पहुँचा था। उसने बोला कि साहब ये तो पॉइंट ब्लैंक है, क्यों तो क्यों नहीं जिंदा पकड़ा उसको, क्यों पॉइंट ब्लैंक से मारा उसको?
कौन कहाँ से आए थे, क्यों मारे गए, बाद में क्या हुआ, ये बहुत बड़े प्रश्न। क्यों मैं इसलिए मैं कहता हूँ कि I know BJP very well, I know Congress very well. Public life में हम कोई ऐसे एरे गेरे नहीं है, पूरा पूरा देखते हैं आंखों से कि क्या हो रहा है, तब दिल उबलता है अंदर से। पब्लिकली नहीं कहना चाहिए तो भी कभी कभी कहा जाता है, फुट मगर टाइट होता है कि ये कहना पड़ेगा, तब क्या बना, कई चीज़ें नहीं कहनी चाहिए मेरे को, फिर भी आपको कहा मैंने।
And you know NCP very well.
हाँ, वो तो टाइम पास है।
Time pass के लिए गए थे शरद पवार की पार्टी में 2019 में?
नहीं, मैं अगेन I से कि एंटी बीजेपी कांग्रेस एनसीपी साथ में रहे तो काफ़ी जीतने की संभावना बढ़ जाती, लेकिन अगेन I से मैच फिक्सिंग,
हम्म।
मैच फिक्सिंग में तो गाड़ी नहीं चलेगी आपकी। अलग पार्टी बनाओ तो आप किसी को फायदे के लिए बनाते, अलग पार्टी के लिए पैसे चाहिए, अलग पार्टी के लिए मार्केटिंग चाहिए, अलग पार्टी के लिए मैन power.
पैसे का खूब जिक्र किया लोगों ने, कहा शंकर सिंह वाघेला बड़े कंजूस हैं, पैसा नहीं खर्च करते हैं, अपनी पार्टी चलाते हैं तो भी नहीं करते, एकदम पकड़ के रखते हैं पैसा,
Just for your information, मेरे पास दो बैंकों का नहीं कहना चाहिए, लेकिन पंजाब नेशनल बैंक का अभी कर्ज मेरे इंस्टीट्यूट पर, और
जो आपके नाम से है इंस्टीट्यूट।
हाँ उसके उसके ऊपर भी है, दूसरा चैरिटेबल ट्रस्ट उसके नाम पर। देखिए, पब्लिक लाइफ में आप कोई छुपा नहीं सकते, प्राइवेट कुछ नहीं कर सकते, वरना तो आपको पब्लिक लाइफ में नहीं रहना चाहिए। बिल्कुल मिरर के आगे आप खड़े हैं, जैसे हो गए ऐसे दिखाएंगे। तो ये जो चीज़ है ना, एक भी मुख्यमंत्री थे, एक भी धेला, एक नया पैसा किसी का नो। टेक्सटाइल मंत्री थे, एक भी पैसा नो। इलेक्शन आता है तो मैं कहता हूँ दो देना है, नहीं तो मत दो। और वो भी मैं अभी शर्म आती है मांगने में, अभी नहीं मांगता मैं, अभी खड़ा होना बंद कर दिया हमने, पैसे मांगने नहीं है मैंने, मैंने किसी से पैसे नहीं मांगे, इलेक्शन के लिए भी नहीं अभी।
हम्म।
लेकिन पर्सनल तो सवाल ही पैदा नहीं होता, वरना तो ऑन रिकॉर्ड होता ना, ये तो, ये तो, ये तो प्राइवेट तो रहता नहीं। और हमारा मामला इनके हाथ में आया, वो तो, वो तो कैसे नहीं ढूंढेंगे, इतना मिले बहुत बड़ी हो गई, हमारा मुंह बंद हो जाएगा। हम कभी ऐसा नहीं कहेंगे। अभी हम कहते हैं आओ कम वोट में, कम वोट कम, हमारा कॉन्शियस जो है, हमारा डीएनए टाइट कंपार्टमेंट है, हम टूटेंगे झुकेंगे नहीं, नहीं, नहीं चाहिए।
तो अभी जो आपकी पार्टी है प्रजा शक्ति डेमोक्रेटिक पार्टी,
पड़ी है, सिंबल नहीं दिया, उस समय भी सिंबल नहीं दिया था, दूसरी पार्टी का सिंबल लिया।
जब आपने पार्थेश के साथ मोर्चा बनाया था और फिर राजस्थान की पार्टी से लड़े थे,
भाई पार्टी का सिंबल नहीं दिया तो कोई पार्टी का सिंबल लिया, कॉमन सिंबल के लिए एक पार्टी लिया, हिंदुस्तान कांग्रेस पार्टी ऐसा कोई नाम था। तो टाइम पास था हमारे लिए, सीरियसली मामला नहीं था। इस इस छः एक छः महीने से ज़्यादा हम सिंबल के पीछे पड़े, इलेक्शन कमीशन से सिंबल नहीं दिया, तो मार्केटिंग तो सिंबल का करना है, इनको क्या पड़ी है पार्टी, कुछ नहीं
तो आप क्या करेंगे इस बार के विधानसभा चुनाव में? आपका कोई रोल नहीं है इस विधानसभा चुनाव में?
रोल है।
क्या रोल है?
अभी मैं एंटी बीजेपी, मैंने तीन सम्मेलन किए अभी तक पंद्रह दिन में, आखिरी पाँच साल में शायद सबसे ज़्यादा एक्टिवली कोरोना में उसमें वो Shankarsinh Vaghela रहा। कोरोना में भी हॉस्पिटल में जाना, कोरोना लैब में जाना, लोगों का ध्यान रखना, ये सप्लाई करना, इंजेक्शन दिलवाना वगैरह वगैरह। तो और ये भी अभी मैं, अभी कल मैं जा रहा हूँ एक और पाकिस्तान बॉर्डर पर, नड़ाबेट कच्छ बनासकांठा वाले में, और उसमें किसानों का जो भाषण होता है उसमें मैं पब्लिकली कहता हूँ कि भाई मैं कांग्रेस में हूँ न हूँ, प्लीज़ मेहरबानी करके वोट दीजिए कांग्रेस को। आप पोलराइज कर,
फिर खबर चलती है कि आप कांग्रेस में शामिल होने वाले हैं तो आप इनकार करते हैं।
वो अलग बात है, मैं हूँ ना,
अर्जुन मोढवाडिया आके कह जाते हैं आपके बगल में प्रेस कॉन्फ्रेंस में,
नहीं कोई बड़ी बात नहीं है मेरे कांग्रेस में मैं जाऊँ ना जाऊँ, for me is no problem, it's not issue,
तो जा रहे हैं
नहीं it's not issue at all. अभी एक जो मैं,
या वेट कर रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल फिर से आपको फोन करें?
उसने कभी फोन नहीं किया हमको,
संदेशा भिजवाया किसी से?
कभी नहीं,
कोई बातचीत नहीं हुई आम आदमी पार्टी से?
कहीं नहीं। मैं बहुत समय पहले मिला था इनको, जो था एक हमारा दोस्त था वो ले, बाकी मतलब अभी Gujarat में आने कभी नहीं बात,
जनता जानना चाह रही है आप और अरविंद केजरीवाल की मुलाकात हुई तो क्या बात हुई?
अरे कभी नहीं बात हुई। ये ये तकरीबन कितने समय हुआ जब मैं, नरेश पटेल और प्रशांत किशोर, तीन चार मीटिंगें हमारी हुई।
जी। हम्म।
उसमें कहा गया कि नरेश पटेल को केजरीवाल आकर सीएम डिक्लेयर करे, ये करे वो करे, कोई राज्यसभा की सीटें दे वो दे। ये बात केजरीवाल को कौन कहे? प्रशांत किशोर ने अपने हाथ से कुछ बातें कही, वो इनको बताया।
आपने आपसे कही
हाँ, मैं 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 मिला, मैं मिलकर दिल्ली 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 मुख्यमंत्री के बंगले में,
या दिल्ली मीटिंग हुई थी कि अहमदाबाद? अरविंद केजरीवाल के आप मौजूद थे वहां,
सीएम बंगले में मैं मैं था, मैं और वही और कोई नहीं था, नहीं नहीं, मैं अकेला और वो अकेला और कोई नहीं।
आप और नरेश पटेल।
तो वो मेरा एक दोस्त वही रहता है दिल्ली का एरिया में, मैं वहीं गया था। तो बोला मैं आज का मैं हूँ आओ, तो चाय पी कर, मैं चाय पीना पिया था बस। हमने कहा कि अगर नरेश पटेल को ये वो दो चार बातें वो थी वो आप ठीक लगे तो नरेश, वही बातें थी, मतलब नरेश पटेल को सीएम किया जाए, कोई किसी को राज्यसभा में भेजा जाए, किसी को ये किया जाए, किसी को वो किया जाए।
क्या दो चार बातें थी थोड़ा बता दीजिए। और आपका क्या रोल रहने वाला था उस गठबंधन में?
मेरा रोल कुछ नहीं था, मेरा रोल कन्वे करने का था। नरेश पटेल को सीएम डिक्लेयर करने के बाद मेरा रोल कांग्रेस या आप में बाद में था। ये डिक्लेयर होने के बाद फिर नरेश भाई का कंट्रोल कर,
नरेश पटेल ने आपसे कहा था आप मेरी पैरवी करिए?
हमने मिलकर कहा कि क्या कैसे कै, मिलने की बात तो होती, कौन मिलेगा, आप मिलिए। इसमें दो दो चार लोग होते, इंडिविजुअल को नहीं कहा आप मिलिए आप मिलिए, ऐसे जनरल बात होती है।
जब आपने ये कहा तो अरविंद केजरीवाल क्या बोले?
ऐसे कुछ नहीं, देखेंगे देखेंगे, ये तो बाद में इनको तय करना है कैसे क्या करना है।
कब की बात है ये? दो हज़ार
ये पता नहीं छः सात आठ दस महीने, अभी याद नहीं है मेरे को, एक साल भी हो गया होगा, I I do not know, अभी याद नहीं है मेरे को जी।
आठ दस महीने पहले।
कि कोई चीज़ें प्राइवेट रहती नहीं, हम प्राइवेट रखना भी नहीं चाहते, क्योंकि आप कहीं भी जाएंगे तो छः फुट के है तो मालूम तो पड़ेगा, और सब जगह वीडियोग्राफी होती है, कोई इसमें कहीं ऐसे थोड़ी जाना है, पट से जाना।
फिर नरेश पटेल ने क्या बोला आपसे?
देखिए Naresh Patel, I do not know, basically is Congress Congress man, पारिवारिक। सत्रह में वो कैंडिडेट बनने के लिए मेरे को हाँ बोला था, सत्रह में कांग्रेस का उम्मीदवार बनेगा आकर, फिर हमारा वो हो गया, फिर वो भी बंद हो गए। तो वो गाड़ी आगे चलती तो शायद वो डिक्लेयर भी होता, लेकिन फिर इनको भी तय करना था, इनकी टीम होती है, इनको भी तय करना था। बाकी भी प्रशांत किशोर के ऊपर ज़्यादा वो आधारित थे, पीके के ऊपर। नरेश पटेल ज़्यादा प्रशांत किशोर के ऊपर दार मदार रखते थे कि वो कहे अभी क्या बात हुई डिटेल में तो पता नहीं बाद में इनकी क्या बात हुई। ये हमको तो जब बात आगे चलती है तो हमारे ठीक है, नहीं हो तो अपने घर है, इसमें कोई बड़ी बात है नहीं, ये गवर्नर हाउस है पक्का।
ये गवर्नर हाउस है। क्या शंकर सिंह वाघेला का राजनीतिक करियर खत्म हो चुका है?
देखिए राजनीतिक कैरियर जिसको कैरियर समझता है इसके लिए ख़त्म होता है, शुरू होता है। हमारे लिए राजकीय कैरियर के लिए हम पढ़े नहीं इसमें। कौन सी कैरियर, जनसंघ में कौन सी कैरियर, हिंदू महासभा में कौन सी कैरियर, कैरियर कहाँ? कैरियर अपने आप बनती है काम करने से, रिजल्ट कैरियर होता है। और हमने मीडिया के सामने नहीं देखा, प्रेस के सामने नहीं देखा, खुद के सामने फोटो नहीं गिरवाए, ऐसे मिरर में अपनी अपना चेहरा नहीं देखा मैं कैसा लगता हूँ। हम पब्लिक में गए, लोगों के बीच गए, उसमें जो अपने आप लोगों ने, मीडिया ने नहीं बनाया।
और उससे आपका पॉलिटिकल करियर बना। और उससे आपका पॉलिटिकल करियर बना।
हाँ, मतलब अपने आप लोगों ने जब हुआ तब ये तो ये आपका कैरियर का है तो कैरियर
अब कभी चुनाव लड़ेंगे आप?
नहीं, मैंने I decided कि इलेक्शन नहीं लड़ना है,
अब आप विधानसभा, लोकसभा कोई चुनाव नहीं लड़ेंगे।
नहीं लड़ूंगा, लोकसभा विधानसभा नहीं।
कल को आपके पुराने शिष्य नरेंद्र Modi आपसे कहते हैं कि बापू फलानी जगह गवर्नर बन के चले जाइए या कहीं और समायोजित करते हैं, तो आप उस विकल्प के लिए खुले हैं?
बीजेपी कहेगी तो मैं नहीं जाऊंगा,
प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi कहेंगे तो?
बट बीजेपी की सरकार कहेंगी तो हम गवर्नर नहीं बनेंगे, हम राज्यसभा में नहीं जाएंगे। और कोई कहेगा तो आई मे मे नॉट, लेकिन बीजेपी कहेगी अगर गवर्नर बनो आप राज्यसभा में आओ तो नहीं।
आपकी आखिरी दफ़ा प्रधानमंत्री से कब बात हुई?
पता नहीं कब हुए, एक दो साल हुए होंगे, पता ही नहीं। इतने साल में 25 साल से हम अलग है।
सब बोलते हैं कि बापू एक चैनल खोले रहते हैं सब पार्टियों में बातचीत का।
देखिए तकलीफ यह है कि लोग आज भी मानते हैं कि हम हमारे हमारी दोस्ती है, दोस्ती है, लेकिन दोस्ती दोस्ती की जगह है। पॉलिटिकल दोस्ती कभी नहीं होती किसी की। पॉलिटिकल दोस्ती
पर्सनली शंकर सिंह वाघेला और नरेंद्र Modi अभी दोस्त हैं।
वो है और रहेंगे लाइफ टाइम, वो कोई दुश्मन नहीं है। इनके कोई तकलीफ है, माता जी का स्वास्थ्य होता है, मैं पूछता हूँ कैसे है, वो भी मेरे माता जी का मृत्यु हुआ तो इन्होंने पूछा कि भाई क्या हुआ, मेरा ऑपरेशन करवाया था तो उन्होंने पूछा how is the health.
Covid में आप बीमार रहे थे,
बीमार नहीं रहा लेकिन ऑपरेशन मैंने नी रिप्लेसमेंट करा, ऐसे फिजिकली कोई बीमारी नहीं होती, लेकिन वो मालूम पड़ता है तो पूछते हैं। अभी कई कार्यकर्ताओं को इन्हें पूछा था, अभी एक नारायण भी पड़े, इनको इनका फोन आया था, एक दूसरा था, ये तो ये, ये अलग बात है।
राजनीतिक शिष्टाचार।
तो हमारा तो आज का रिलेशन तो है नहीं, पॉलिटिक्स में कम में गो, पॉलिटिक्स में हमारी नहीं पति एक दूसरे की।
और Amit Shah,
अभिषेक नहीं होता, वो हमारा नहीं है, अमित Shah अमित Shah है। वो भी यहाँ मानसा इनका गांव है, यहाँ से जाएंगे तो मानसा आएगा, बीच में मेरा गांव आता है। उसमें एक शिव जी का टेम्पल है, बहुत पुराना, बहुत अद्भुत टेम्पल है, बहुत पुराना है, अच्छा है। ग्यारह नौ मार ऊपर है, दो मार नीचे है, और बारह बार शिवलिंग उसमें है। शिव भक्त है तो आप जाइएगा। तो इन्होंने मेरे गांव में, इनका कॉन्स्टिट्यूंसी में आती है मेरा गांव, कोई तालाब में कुछ पैसे देने थे, कोई तो करोड़ रुपए देने थे, तो वो जाने वाले थे। और पहले मैं चेयरमैन था, अभी महेंद्र सिंह चेयरमैन उस ट्रस्ट के हैं। तो इनके ऊपर फ़ोन गया कि अमित भाई आने वाला है तो दर्शन करके जाएंगे, तो बापू होंगे, तो महेंद्र भाई बापू नहीं होंगे, वो तो नहीं होते, तो कि मैं आऊँगा दर्शन करने के लिए। तो दर्शन करने वो गए थे। मैंने इन्हें कहा कि पूरे रिगार्ड से होम मिनिस्टर को लाल चादर बिछाकर पूजा करवाओ, और पब्लिकली, कोई प्राइवेट वही तो है नहीं। वो आए, दर्शन किए और बाद में चले गए।
अभी जो मौजूदा मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल, उनसे कभी बात होती है आपकी?
भूपेंद्र पटेल अच्छा वर्कर है। फोन पर मंत्री बनने के लिए मैंने बधाई दिया उसको, उसको पता नहीं था कि वो मंत्री बनेगा, लेकिन एज एम एल ए वो मेरे यहाँ आता था प्राइवेटली। हाँ, अच्छा आदमी मेरे यहाँ आता था। मतलब अभी भी ये फ़ोन करूँगा तो आएगा। मतलब आदमी बहुत इनोसेंट है, बाय the वे वो तो लक जिसको नियति कहती है, नियति वाला आदमी बाय the वे, उसको पता ही नहीं था वो सीएम बनेगा।
और सी आर पाटिल?
देखिए, वो बीजेपी में थे तो काफ़ी नज़दीक थे, और प्रैक्टिकल पुलिस खाता में रहे हुए हैं। इनके मेरी सरकार में प्राइवेटली आते थे। एक रेकमेंड किया था, एक पीआई था, पाटिल था, अच्छा मजबूत था, इसको एक्सटेंशन देना था नौकरी के बाद, मैं दे दूंगा, ये रेकमेंड इन्हें किया था। वो पाटिल कहाँ है मेरे को पता नहीं, लेकिन वो पीआई को मैंने छः महीने का एक्सटेंशन दिया था। और वो प्राइवेटली, पब्लिकली तो बीजेपी का कोई नहीं आएगा हमारे पास।
Shankarsinh Vaghela जी, लंबी बातचीत, आखिरी सवाल, दशकों का राजनीतिक सफ़र, कोई अफसोस, कोई मलाल, कोई फैसला ऐसा जो आपको लगा हो कि?
<laughs> ऐसे बहुत फैसले, बहुत फैसले ऐसे होते हैं जो बाद में मालूम होता है कि ये न होता तो अच्छा होता। I believe in destiny again, नियति में मैं मानता हूँ, मैं नसीब में नहीं मानता, हस्तरेखा में नहीं मानता, नियति में मानता हूँ। और नियति ही आपको करवाती है। इमरजेंसी लाना तो मैंने तय नहीं किया था। हम्म? इमरजेंसी में काम करते करते पकड़े गए, जेल में गए, वो मैंने तय नहीं किया था। इसके बाद लोकसभा में खड़े रहना मैंने तय नहीं किया, जीतना मैंने तय नहीं किया था। ये जो है ना, इसमें कई फैसले ऐसे होते हैं जो नियति के आधार से आपको नहीं करने चाहिए, फिर भी आप कर लेते हैं, हो जाता है।
तो उसका फिर अफसोस करें, हो जाने के बाद को मतलब नहीं है, रिपीट ना हो, कम से कम रिपीट ना हो। तो ये कई बातें ऐसी होती है और इमेच्योरिटी नहीं होती है। हम तो मैच्योर पॉलिटिशियन है, मालूम नहीं था ऐसा नहीं है, सब मालूम है, क्या होगा वो भी मालूम है, और मेन स्ट्रीम में से दूर नहीं जाना चाहिए वो भी मैं जानता हूँ। दीवार की ईंट बनना है, रोड़ा नहीं बनना है। मैं वर्कर को कहता हूँ पार्टी मत छोड़ो, दीवार की ईंट बनो, रोड़ा मत बनो, कोई नहीं पूछेगा, मेन स्ट्रीम में रहो। ये जो है ना फिर हम हमारे से हो जाता है मेन स्ट्रीम में छोड़, हम भी छोड़ देते हैं मेन स्ट्रीम। दूसरों को हम कहते हैं कि मेन स्ट्रीम में रहो, फिर हम भी छोड़ देते हैं, बनता रहता है। लेकिन ये नियति चीज़ होती है वो आपको कहीं ना कहीं इधर उधर करती रहती है। इसलिए मैं आपका बहुत धन्यवाद हूँ, आपने काफ़ी समय निकाला, हमारे मेहमान बने, अच्छी बात है। और
Jamghat के इस एपिसोड में इतना ही। लंबा राजनीतिक जीवन, लंबे सवाल जवाब उनके लिए जिनकी सियासत में दिलचस्पी है, उत्सुकता है, जो सब पक्षों को जानना चाहते हैं। सिलसिला चलता रहेगा, आप बने रहिए Lallantop के साथ। शंकर सिंह जी, आपका स्वास्थ्य ठीक रहे, इसकी मेरी शुभकामनाएं हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्य धन्यवाद।